हाय, सो आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Mechanical Properties of fluids। ये बोलने को तो एक चैप्टर है बट इसके अंदर तीन चैप्टर समाते हैं। पहला पहला पार्ट हो जाता है हमारे Pressure का, दूसरा पार्ट हो जाता है Surface Tension का, तीसरा पार्ट हो जाता है Fluids in Motion का। बट अगर हम इसे एक ही टेक में समझने की कोशिश करें तो हमको थोड़ा-थोड़ा लिंक तीनों के बीच में नजर आता है। सो चलिए करते हैं बिना देरी के आज के सेशन को हम start. One shot lecture of mechanical properties of fluids. Okay, चलिए। सो अगर हम बात करें पहले पहले स्टेट्स ऑफ मैटर के बारे में, क्योंकि ये चैप्टर एक पर्टिकुलर स्टेट पे है, हमारा Mechanical of Properties of fluids इस बारे में बात करता है, kinetic theory of gases gases के बारे में बात करता है, बट ये किसके अंदर लाई करते हैं तो हमें वो समझने के लिए तो हम जाना पड़ेगा थोड़ा सा बेसिक्स में। सो यहाँ पर तीन प्रकार के मैटर होते हैं, थ्री स्टेट्स ऑफ मैटर जिसको कहा जाता है। पहला होता है सॉलिड्स। सॉलिड्स की पहचान क्या है? सॉलिड्स की पहचान होती है इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस। सॉलिड्स के अंदर अगर आप मॉलिक्यूल्स देखो बहुत ज्यादा नजदीक हैं, एज वेल एज जो इनकी कोवेलेंट बॉन्डिंग है, जो इनकी इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस हैं बहुत ज्यादा स्ट्रांग है, इस वजह से सॉलिड्स हमारे हो जाते हैं रिजिड, ओके, कठोर हो जाते हैं। बात करते हैं लिक्विड्स के बीच में, आप देख सकते हो जैसे ही लिक्विड्स यहाँ पर आए हैं सो बीच में काफी ज्यादा स्पेसेस आपको देखने को मिलेंगी, राइट। यहाँ पर काफी ज्यादा आप देख सकते हो स्पेस है, यहाँ स्पेस है, यहाँ स्पेस है, इधर जगह है, इधर जगह है। सो अगर आप किसी लोकल ट्रेन में हैं और स्टेशन पे सब लोग उतर गए, आपको फाइनली जगह मिली, तो ऑब्वियस सी बात है ट्रेन के अंदर आप वॉक करोगे, कभी दरवाजे पे जाके रुकोगे, कभी दरवाजे से थोड़ा अंदर रुकोगे, कभी अंदर आके बैठ जाओगे। सो बेसिकली यहाँ पर जगह है, सो थोड़ा सा फ्लो हो रहा है। क्या हो रहा है? थोड़ा सा फ्लो हो रहा है। उसी प्रकार से बात करें गैसेस की तो आप देख सकते हो जगह यहाँ पर बढ़ चुकी है। ओके, सो यहाँ पर भी जगह है, यहाँ पर भी जगह है, इस वजह से लिक्विड्स और गैसेस के मॉलिक्यूल्स फ्लो करते हैं और दुनिया में जो चीज फ्लो करती है उसको हम कहते हैं फ्लूइड। ओके, क्या कहते हैं उसको? हम कहते हैं fluid. A fluid means a substance that can flow. Okay, ऐसा सब्सटेंस जो फ्लो करता है। पर हमारे कंटेक्स्ट में हम स्टेट्स ऑफ मैटर की ही बात करते हैं, इस वजह से हम क्या कहते हैं, हम इन दोनों को ही यहाँ पर हम, अ, फ्लूइड कहते हैं। ऐसे नहीं कोई कहे बतख भी फ्लूइड है, ऐसा नहीं कह सकते हो, बतख देखो डूब गई <laughs> सो फ्लो नहीं कर रही है वो। कहने का मतलब स्टेट्स ऑफ मैटर में इसे हम फ्लूइड्स कहते हैं, लिक्विड्स और गैसेस को। सो लिक्विड हमारी फ्लूइड के अंदर आती है, गैसेस हमारी फ्लूइड के अंदर आती है। पर हम लोगों का ना थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है, हम लोग हमेशा फ्लूइड्स जब भी कहते हैं तो फील एक लिक्विड वाला ही दिमाग में रहता है। कभी भी आपने नहीं सुना होगा गैसेस को हम फ्लूइड कहें, बट टेक्निकली हमारी लिक्विड्स गैसेस दोनों फ्लूइड्स होती हैं, एज वेल एज जो फोर्थ स्टेट ऑफ मैटर होती है जो स्कूल में नहीं पढ़ाया जाता है प्लाज्मा, वो भी फ्लूइड के अंदर ही काउंट होती है। ओके, वो भी टेक्निकली स्पीकिंग हमारी फ्लूइड के अंदर ही काउंट होती है। सो जिस, जिसने प्लाज्मा के बारे में नहीं देखा है सो यहाँ पर देख सकते हो। सो बेसिकली प्लाज्मा ग्लोब कॉलेजेस में यूजुअली दिखाया जाता है। सो अगर आपको नहीं पता है सो फोर्थ स्टेट होती है प्लाज्मा, एमसीक्यू में पूछ सकते हैं। प्लाज्मा बनी होती है आयन से। ओके, सो यहाँ पर जो हम एयर के मॉलिक्यूल्स होते हैं सबको आयोनाइज कर देते हैं, तो यहाँ पर कोई भी अक्खा एटम एज सच नहीं पाया जाता है, आसान भाषा में कहूँ तो, बट सारी चीजें यहाँ पर आयोनाइज फॉर्म में पाई जाती हैं। सो आप देख सकते हो चीजें यहाँ पर फ्लो हो रही थी। ओके, चलिए उसी प्रकार से जब भी हम फिजिक्स पढ़ते हैं तो हमें पता है प्रैक्टिकल चीजें थोड़ी सी हार्ड होती हैं समझना, इस वजह से हम आइडियल चीजों को अजम्पशन करते हैं। तो कॉन्सेप्ट आ जाता है यहाँ पर कि आइडियल फ्लूइड क्या होती है। सो बेसिक बेसिक चार पॉइंट है। पहला पहला पॉइंट हो जाता है आइडियल फ्लूइड हमारी हो जाती है इनकम्प्रेसिबल। क्या हो जाती है? हो जाती है इनकम्प्रेसिबल। अब रियलिटी में ये पॉसिबल नहीं है, गैसेस को कंप्रेस किया जा सकता है। थर्मोडायनामिक्स में हम वही करते हैं, गैसेस का वॉल्यूम कम करते हैं, एक्सपांड कर, कंप्रेस करते हैं, एक्सपांड करते हैं, कंप्रेस करते हैं, एक्सपांड करते हैं। बट यहाँ पर इस वजह से शब्द का इस्तेमाल किया गया है आइडियल। ओके, सो बेसिकली यहाँ पर पहला पॉइंट हो जाता है ideal fluid is incompressible. Liquids के लिए ये बात कहीं ना कहीं सही है। अगर मेरे पास एक पानी की बॉटल है और पानी की बॉटल को मैं बीच से प्रेस करूं तो पानी आगे से निकल जाता है। ओके, सो जो मास पर यूनिट वॉल्यूम है उसको प्रिजर्व रखता है। सेकंड हो जाता है फ्लूइड्स हमारी इररोटेशनल होती हैं। इररोटेशनल का मतलब हम आगे चल के पढ़ने वाले हैं। नॉन विस्कस होती है, ये भी हम आगे पढ़ने वाले हैं। सो इररोटेशनल का मतलब क्या होता है कि लिक्विड के मॉलिक्यूल्स एकदम पैरेलल लाइंस में निकलेंगे। कैसे निकलेंगे? पैरेलल लाइंस में निकलेंगे, ऐसे नहीं निकलेंगे। ओके, ये क्या है? ये पूरा टर्बुलेंट फ्लो है, किधर भी कोई भी जा रहा है, कुछ अता पता भरोसा नहीं है, कुछ पैरेलल लेयर का कॉन्सेप्ट नहीं है। बट यहाँ पर आप देख सकते हो पैरेलल लेयर्स में पानी आ रहा है, सो उसको हम कहते हैं इररोटेशनल, के रोटेशन नहीं है। ओके, उसी प्रकार से नॉन विस्कस, विस्कस का मतलब होता है viscosity. Viscosity is a type of force. Okay, so viscous force एक इंटरनल फ्रिक्शन फोर्स होता है। क्या होता है? इंटरनल फ्रिक्शन होता है फोर्स। आगे वापस से ये सब चीजें हैं, पूरा पूरा डेरिवेशन है इसके ऊपर, बाद में देखेंगे। उसी प्रकार से इट इज स्टेडी। सो ये वाला पानी आप देख सकते हो स्टेडी ही है, आराम से बह रहा है। ये वाला पानी किसी भी एंगल से स्टेडी नहीं है। सो ये पूरा का पूरा फ्लूइड्स इन मोशन में हम आगे करने वाले हैं, सो उस वजह से मैं एक ही वर्ड में यहाँ पर आपको बता रहा हूं। उसके बाद यहाँ पर कॉन्सेप्ट आ जाता है हमारा शीयर मॉड्यूलस का कॉन्सेप्ट। तो शीयर वर्ड का मतलब होता है शेप चेंज करना। ओके, सो 11th स्टैंडर्ड में ये सब है। शीयर वर्ड का मतलब होता है शेप चेंज करना। मॉड्यूलस वर्ड का मतलब होता है, मॉड्यूलस का एक्चुअल फुल फॉर्म है मॉड्यूलस ऑफ रिजिडिटी, या फिर दूसरे भाषा में कहा जाता है modulus of elasticity. Okay, so basically ये किसकी प्रॉपर्टी की बात हो रही है, यहाँ पर शेप चेंज और इलास्टिक प्रॉपर्टी की बात हो रही है जो सॉलिड्स में एग्जिस्ट करती है।
अगर यहाँ पर मेरे पास एक स्पॉन्ज बॉल है, स्पॉन्ज बॉल का ओरिजिनल शेप इतना बड़ा है, ओरिजिनल साइज इतना बड़ा है, मैं क्या करता हूं, मैं उसको प्रेस कर देता हूं। मैं जैसे ही प्रेस करूंगा इसका शेप चेंज हो जाएगा, इसकी साइज चेंज हो जाएगी। यानी अगर मैं फिजिक्स के टर्म्स में कहूं इसका वॉल्यूम भी चेंज हो जाएगा। पहले बड़ा वॉल्यूम था, अब छोटा वॉल्यूम हो गया। बट मुझे एक बात बताइए, जैसे ही मैं हाथों को छोड़ता हूं बॉल क्या हो जाता है, बॉल वापस अपने ओरिजिनल पोजीशन में आ जाता है। सो ये थी इनिशियल पोजीशन, ये हो जाती है यहाँ पर फाइनल पोजीशन। इससे हमें क्या समझ में आ रहा है, इससे हमको समझ में आ रहा है कि सॉलिड्स अपने शेप को रीगेन कर सकते हैं। सॉलिड्स क्या कर सकते हैं, जो डिफॉर्मेशन उनके ऊपर हुआ है उसको वापस से रीगेन कर सकते हैं, because उनके अंदर में इंटरनल रिस्टोरिंग फोर्सेस प्रेजेंट होते हैं। ये 11th standard का पार्ट है, सिर्फ इंट्रोडक्शन है, यहाँ पर ज्यादा टेंशन मत लो। तो ये प्रॉपर्टी सॉलिड्स में होती है कि वो अगर कोई डिफॉर्म कर रहा है, लड़ेंगे उसके हिसाब से। अब ये रिमोट है, रिमोट को मैं जोर से दबाऊं नहीं दबेगा, वो लड़ रहा है, फ्रिक्शन है उसके अंदर। इधर ही पानी हो, पानी के ऊपर मैं करूं शेप चेंज हो जाएगा कुछ भी। Okay, so shear modulus solids में एग्जिस्ट करता है, बट शियर मॉड्यूलस हमारा लिक्विड्स और गैसेस में जीरो होता है। क्या होता है, सीधा का सीधा जीरो होता है। इसका रीजन आपके सामने है, क्योंकि liquids do not oppose deformation. आप लिक्विड्स को एक कंटेनर से दूसरे कंटेनर में डालो, उधर के उधर बदल जाएंगे गिरगिट की तरह। <laughs> कैसे हम बोलते हैं ना कि इसके तो रंग ही नहीं है, इतने सारे रंग हैं या फिर इसके, ऐसा कुछ हम कहते हैं। तो उसी प्रकार से लिक्विड एक ही नहीं होती है, जिसके साथ रहेगी उसको लगेगा उसकी है। ओके, सो उस वजह से इसका जहां भी कंटेनर में डालोगे उसका साइज एंड शेप उस हिसाब से चेंज हो जाएगा। फ्लूइड्स के पास एबिलिटी होती है फ्लो की, वो मैंने आपको पहले ही स्पेसेस में दिखा दिया कि यहाँ पर स्पेसिंग है, इस वजह से ये लोग फ्लो हो पा रहे हैं। और तीसरा तो हम बचपन से पढ़ते आए हैं कि they take the shape of the container. Okay, so काफी बेसिक बेसिक सा पार्ट था अब तक। अब फाइनली स्टार्ट होता है द मेन कॉन्सेप्ट, जिसको हम कहते हैं कॉन्सेप्ट ऑफ यहाँ पे pressure. Let's start. सो जब हम बात करते हैं प्रेशर की, स्टूडेंट्स को मोस्टली लगता है कि उनको प्रेशर का कॉन्सेप्ट अच्छे से आता है, क्लैरिटी से आता है, बट उसमें काफी ज्यादा चीजें उनको सच में नहीं पता होती हैं। एग्जाम्पल तौर पे जैसे ही मैं प्रेशर कहूंगा, बोलो प्रेशर का फॉर्मूला क्या है, सो मेजोरिटी स्टूडेंट्स बोलेंगे प्रेशर is equal to होता है फोर्स पर यूनिट एरिया के बराबर, जो कि फॉर श्योर गलत फॉर्मूला है। ओके, रॉन्ग है, प्रेशर फोर्स अपॉन एरिया नहीं होता है। आप कोई भी सम सॉल्व करो आपका आंसर रॉन्ग आएगा, पहले ही बता दे रहा हूं। भले One Shot Lecture है बट कुछ कठोर चीजें तो ऑब्वियसली यहां पर भी मैं बताऊंगा। Pressure is not equals to the force upon area. Pressure हमेशा होता है परपेंडिकुलर फोर्स अपॉन एरिया। क्या होता है? प्रेशर हमेशा होता है परपेंडिकुलर फोर्स अपॉन एरिया के बराबर। ओके, फोर्स का आप कोई भी कंपोनेंट नहीं ले सकते हो प्रेशर में, हमेशा हमें परपेंडिकुलर कंपोनेंट लेना पड़ता है। आइए एग्जाम्पल तौर पे समझाने का प्रयास करता हूं। यहां पर मेरे पास एक टेबल है, ठीक है। सो टेबल के ऊपर मैं फोर्स एग्जर्ट कर रहा हूं कुछ इस डायरेक्शन में। कौन से डायरेक्शन में फोर्स एग्जर्ट कर रहा हूं? कुछ मैं ऐसे एंगल के डायरेक्शन में फोर्स एग्जर्ट कर रहा हूं। ऑब्वियस सी बात है, एंगल को हम एक्स और वाई एक्सिस में रिजोल्व करते हैं। सो एक कंपोनेंट आ जाएगा कुछ ऐसा, दूसरा कंपोनेंट आ जाएगा यहाँ से कुछ नीचे के डायरेक्शन में। मुझे एक बात तो बताना, पैरेलल कंपोनेंट के वजह से अगर इस कंपोनेंट को मैं ड्रैग करूं कुछ ऐसा, पैरेलल कंपोनेंट के वजह से कभी प्रेशर फील हो सकता है क्या? कम ऑन, पैरेलल कंपोनेंट देख के समझ रहा है कि सर नॉर्मल वाले कंपोनेंट से प्रेशर आता है, जब ऊपर से दबाव आता है उसको हम प्रेशर कहते हैं, है ना। सो बेसिकली प्रेशर किसके वजह से होता है? हमेशा जो फोर्स एग्जर्ट हो रहा है उसका जो नॉर्मल कंपोनेंट है उसके वजह से। ये टेक्स्ट बुक में क्लियरली मेंशन्ड है, टेक्स्ट बुक का ही वर्ड लिखा है यहाँ पर मैंने, द नॉर्मल फोर्स, है ना, the normal force exerted by the fluid at rest per unit surface area. Per unit का मतलब होता है divide, so pressure is equal to होता है फोर्स पर यूनिट एरिया के बराबर। अब ये छोटी छोटी बातें हैं, इसमें कुछ मैंने ऐसे बड़ा एज सच नहीं बताई, बेसिक सा एग्जांपल मैंने आपको दिया कि अगर आप पैरेलल फोर्स देखोगे तो पैरेलल फोर्स तो घसीटता है चीजों को, है ना, वो तो आगे लेके जा रहा है, मोशन की कंसीडर, मोशन के तरफ जा रहा है। बट प्रेशर कब फील, फील होता है? जब दबाव हो। दबाव कब होता है? जब नॉर्मल फोर्स हो। थियोरी में मैटर ही नहीं करता ये सब, थियोरी में सब लोग लिखते हैं pressure is equal to force per unit area, क्या नॉर्मल क्या नहीं, सम्स नहीं होते हैं। फिर स्टूडेंट्स बोलते हैं सर फिजिक्स का सम सम से जमता नहीं है। यही छोटी छोटी बातें हैं, सो उसको नोट डाउन करके आप यहाँ पे रख सकते हो। फर्दरमोर ये इक्वेशन का थोड़ा सा सिग्निफिकेंस हो जाता है, आइए वो भी समझने का प्रयास करते हैं। एग्जाम्पल तौर पे स्कूल में हम आपस में मारामारी करते थे, सारे स्कूल स्टूडेंट्स ने मारामारी की ही है, चाहे आप हो चाहे मैं रहूं, फर्क वो है कोई मारता था और कोई मार खाता था। सो एग्जाम्पल तौर पे यहाँ पर आप किसी को धक्का दे रहे हो, सो जब हम धक्का देते हैं सो क्या होता है, धक्का देते हैं तो यहाँ पर एरिया ज्यादा होती है। क्या होता है, जो एरिया ऑफ कॉन्टेक्ट है, एरिया ऑफ कॉन्टेक्ट यहाँ पर ज्यादा होता है, because area of contact यहाँ पर ज्यादा है, सो बोलो प्रेशर और एरिया यहाँ पे इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। सो अगर एरिया ऑफ कॉन्टेक्ट ज्यादा है सो प्रेशर यहाँ पे क्या होता है, प्रेशर यहाँ पे कम फील होता है। सो जब आपको कोई धक्का देगा आपको कुछ लगेगा नहीं, लाइक ठीक है धक्का दिया, एक मिनट फील होगा बैक पे और सब खत्म, ज्यादा कुछ फील नहीं होगा। पर अगर कोई आपको चिमटी काटे, है ना, जब हम किसी को ऐसे पिंच करते हैं, सब पिंच करते हैं तो क्या होता है, पिंच करते हैं तो एरिया बहुत ज्यादा कम होती है। एरिया ऑफ कॉन्टेक्ट क्या होता है, एरिया ऑफ कॉन्टेक्ट कम होता है, because area of contact कम होता है तो प्रेशर क्या हो जाता है, प्रेशर ज्यादा होता है। इस वजह से कोई चिमटी काटे ना तो चमड़ी एक दो मिनट तो लाल ही रहती है। <laughs> उसी प्रकार से नेल लग जाए, कीला लग जाए, पाँव में चल रहे हो कीला पड़ा है, लग गया जोर से, है ना, चल रहे हैं किधर हाथ ऐसे दब गया, राइट, या छोटी उंगली लग गई कबर्ड से, जोर जोर से लगता है, because छोटी उंगली का एरिया ऑफ कॉन्टेक्ट भी छोटा है, नेल खुद ब खुद छोटा है, उसकी पॉइंट और भी छोटी है। सो ये सब एग्जांपल्स हो जाते हैं आपके बेसिक प्रेशर के। Pressure is equal to the normal component of force per unit यहाँ पर हो जाता है एरिया के बराबर। बात करें यूनिट्स ऑफ प्रेशर के बारे में, मैं हॉनेस्टली बता रहा हूं करीबन करीबन सात यूनिट हैं प्रेशर के, और सातों अलग हैं, सातों का एक दूसरे से कोई वास्ता नहीं है। बट वो मैं कराता हूं MHTCET के टाइम पे, पूरा का पूरा टेबल बनवा के देता हूं, पूरा ऐसा चार्ट बनता है हमारे यहाँ पर। सो अभी वो शेयर करने की कोई नीड नहीं है because board exam है। सो एज ऑफ now हम दो यूनिट्स पे ही ध्यान देंगे। इवन ये वाला भी टेक्स्ट बुक में लिखा है बट इसमें कुछ खास एज सच है नहीं। चलिए एज वेल एज मैं आपको बता दूं प्रेशर के डायमेंशंस दो बार एग्जाम्स में आ चुके हैं। कितनी बार? दो बार एग्जाम्स में आ चुके हैं, बोर्ड एग्जाम की बात बता रहा हूं। हाँ, सो प्रेशर होता है force per unit area. Force क्या होता है? फोर्स मेजर होता है न्यूटन्स में। एरिया किसमें मेजर होती है? एरिया मेजर होती है मीटर स्क्वायर में। तो प्रेशर का जो बेसिक यूनिट होता है वो होता है newton per metre square. Okay, पर अभी ये पास्कल स्टडी कर रहा था, पास्कल ने प्रेशर के ऊपर बहुत स्टडी किया है, तो उसने कहा न्यूटन मीटर स्क्वायर को आज से हम बुलाएंगे one pascal. Okay, so basically ये दोनों यूनिट्स इंटर रिलेटेड हैं। आप प्रेशर को ऐसा भी बोल सकते हो कि pressure is equal to one pascal, या फिर आप ऐसा भी कह सकते हो pressure is equal to one newton per metre square के यहाँ पे बराबर। ये सबसे ज्यादा यूज्ड यूनिट होता है। क्या होता है? ये सबसे ज्यादा यूज्ड यूनिट होता है। पर अगर आपको मैं संसार की बात करूं, एटमॉस्फेयर की बात करूं, अर्थ की बात करूं, अर्थ बहुत बड़ा है। सो प्रेशर ऐसा मेजर होता है, प्रेशर होता है दस लाख पास्कल, प्रेशर होता है पांच लाख पास्कल किसी जगह पे, कहीं का प्रेशर होगा एक लाख पास्कल। तो अभी घड़ी घड़ी एक लाख मतलब ऐसे समझो कि सौ रुपए की नोट है, सौ रुपए की नोट ही है बस, ऐसे समझो। ओके, तो सौ रुपए की नोट है तो दस हजार रुपया भी बहुत बड़ा अमाउंट लगता है। नो डाउट दस हजार रुपया काफी बड़ा अमाउंट है, बट अगर दो हजार की नोट हो तो सिर्फ पांच नोट लगती हैं, राइट। बट अगर आप सौ रुपए की नोट ही एग्जिस्ट करो तो दस हजार रुपए में तो मतलब पूरा ऐसा लगेगा कि कोई कुछ मेजर है। ओके, सो बेसिकली उस वजह से पास्कल नो डाउट अच्छा यूनिट है, बट नया यूनिट हम बना देते हैं वन बार। वन बार क्या होता है? वन बार बराबर होता है एक लाख पास्कल के। वन बार किसके बराबर हो जाता है? वन बार बराबर हो जाता है एक लाख पास्कल के बराबर। सो ये दो चीजें बोर्ड एग्जाम्स के लिए अच्छा खासा सफिशिएंट है। बाकी और यूनिट्स थोड़े से हम आगे करेंगे जब हम बैरोमीटर में पहुंचेंगे। अभी के लिए ये दो यूनिट्स ही ध्यान में रखो। एज वेल एज डायमेंशंस आते हैं प्रेशर के, कि प्रेशर के डायमेंशंस क्या हैं। जिनको डायमेंशंस निकालना नहीं आता है यूट्यूब पे सर्च करो डायमेंशंस RG LECTURES, मेरी दो तीन वीडियोस आ जाएंगी, कोई भी देखो, एक वीडियो कोई भी सफिशिएंट होगी।
निकालते हैं। सो फोर्स का डायमेंशन क्या होता है? सो फोर्स बेसिकली होता है मास इनटू एक्सेलरेशन, बरोबर। मास का यूनिट क्या होता है? मास का यूनिट होता है केजी। एक्सेलरेशन का यूनिट क्या होता है? एक्सेलरेशन का यूनिट होता है मीटर पर सेकंड स्क्वायर के बराबर। सो बेसिकली मैंने फोर्स के यूनिट्स लिखे। क्या किया मैंने यहाँ पे? फोर्स के यूनिट्स लिखे। एरिया का यूनिट क्या होता है? एरिया का यूनिट होता है मीटर स्क्वायर। तो यहाँ पर मैं क्या करूंगा? मीटर स्क्वायर लिखूंगा। ओके, सो बेसिकली जिनको शॉर्ट में मैं बता दूं, सो डायमेंशन निकालने का मतलब होता है आप यूनिट्स देखोगे कि फॉर्मूला में यूनिट्स कौन से लग रहे हैं और उसको लिंक करोगे बेस क्वांटिटी से। सो मीटर मीटर यहां पर हो जाएगा कैंसिल, आंसर आ जाएगा केजी पर मीटर पर सेकेंड स्क्वायर के बराबर। और इसको हम बोलेंगे केजी का मतलब होता है मास का यूनिट है, मीटर का मतलब होता है लेंथ का यूनिट है, बट वो नीचे है, नीचे से ऊपर आ जाएगा तो हो जाएगा एल से माइनस वन, और सेकंड्स का मतलब होता है समय, समय ऊपर आ जाएगा हो जाएगा टी माइनस टू। ये हो जाते हैं प्रेशर के डायमेंशंस। जिन लोगों को डायमेंशंस नहीं आते हैं कोई टेंशन की बात नहीं है, इतना घाई में किसी को भी नहीं समझता है। सोलह मिनट की मेरी वीडियो है, देख सकते हो, बट इतना ज्यादा नीडेड नहीं है। ओके, इतना ज्यादा नीडेड नहीं है। कभी-कभी एक क्वेश्चन डायमेंशन का ट्वेल्थ स्टैंडर्ड बोर्ड एग्जाम में आता है, सो जब समय मिले आप उसको देख सकते हो। चलिए फाइनली स्टार्ट करते हैं हमारे डेरिवेशंस का पार्ट, जिसका नाम है pressure due to liquid column. यहां से अब फिजिक्स थोड़ी थोड़ी इंटरेस्टिंग होती जाएगी, because यहां से जो डेरिवेशंस हैं, जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर का कॉन्सेप्ट है, जो हमारे गॉज प्रेशर का कॉन्सेप्ट है, ये ना टेक्स्ट बुक में उतना क्लियरली दिया है, ना स्टूडेंट्स के अंदर क्यूरोसिटी आता है। टेक्निकली स्पीकिंग गॉज प्रेशर बहुत डिटेल होता है। गॉज प्रेशर में पॉजिटिव गॉज प्रेशर होता है, नेगेटिव गॉज प्रेशर होता है, तो वो जब डिटेल में होता है तो समझता है। टेक्स्ट बुक में आप नोटिस करो गॉज प्रेशर टॉपिक में लिखा है, बट कुछ डेफिनेशन नहीं, कुछ भी नहीं दिया है। Atmospheric pressure, absolute pressure, vacuum pressure, बहुत सारी चीजें यहाँ पर एग्जिस्ट करती है। तो अभी हम लाइन बाय लाइन सबको समझते जाएंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं यहाँ पर हम हमारे topic pressure due to liquid column से। चलिए सो समझते हैं यहाँ पर pressure due to liquid column का मतलब क्या होता है। सो बेसिकली यहाँ पर अगर आप कभी, अ, लिक्विड कॉलम का मतलब अगर समझना है तो उसके लिए आपको पानी के डेप्थ में जाना पड़ेगा। सो अगर आपने स्विमिंग, आपने स्कूबा डाइविंग अगर की है अच्छे से तो आपको पता होगा जैसे जैसे आप दो दो सेंटीमीटर पानी के गहराई में जाते जाते हो, आपके कान में एक अलग प्रकार सा प्रेशर फील होता है। अब ये चीज एक्सपीरियंस से समझती है, इस वजह से आप एरोप्लेन में भी अगर जाओगे, एरोप्लेन में भी प्रेशर फील होता है, बट एरोप्लेन में प्रेशर कम होता है। और ऐसे स्कूबा डाइविंग के सिचुएशंस में जैसे जैसे आपका डेप्थ बढ़ते जाता है, जैसे जैसे आप अंदर के तरफ चलते जाते हो, आपका प्रेशर एक्सपोनेंशियल लेवल पे बढ़ते जाता है। ओके, सो ये बेसिक सा फंडा होता है। इस वजह से स्कूबा डाइवर्स जो होते हैं उनको सजेशन दिया जाता है कि जब आप स्कूबा डाइविंग कर रहे हो तो आप अपने नाक को बंद करो मुंह से अपने सांस अंदर लो तो क्या होगा, कान में से आपके पॉप आउट साउंड होगा, उससे क्या होगा, अंदर का प्रेशर और बाहर का प्रेशर सेम हो जाएगा। अब ये किसी दिन विस्तार में मैं आपको सिखाऊंगा, बट मैंने एक्स्ट्रा नॉलेज के लिए आपको बता दिया ताकि आपको चीजों को समझ में आए। सो प्रेशर, जब हम लिक्विड के अंदर जाते हैं प्रेशर हमारा बढ़ते जाता है। प्रेशर क्या होता है, प्रेशर हमारा बढ़ते जाता है। ओके, तो सवाल मेरा वही है, प्रेशर कैसे बढ़ रहा है? तो ऑब्जर्वेशन क्या कहती है, ऑब्जर्वेशन कहती है अगर मैं यहां तैर रहा हूं मुझे कुछ फील नहीं होगा, अगर मैं यहां तैरूंगा मुझे फील होना स्टार्ट होगा, मैं अगर यहां तैर रहा हूं तो मुझे बहुत ज्यादा फील होगा। सो बेसिकली जैसे जैसे हमारी हाइट नीचे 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 होती जाती है प्रेशर बढ़ते जाता है। प्रेशर क्या हो जाता है, प्रेशर बढ़ते जाता है। अब अगर मुझे ये फिश कंसीडर करनी है और मुझे देखना है कि इस फिश के ऊपर कितना प्रेशर लग रहा है because of water, तो सबसे बेस्ट तरीका यही होता है, हम क्या करते हैं, इसके ऊपर की हाइट कंसीडर करते हैं। क्या करते हैं, इसके ऊपर की हाइट कंसीडर करते हैं और उसके ऊपर हम क्या करते हैं, उसके ऊपर हम फिजिक्स लगाना स्टार्ट कर देते हैं। क्या करते हैं, फिजिक्स लगाना स्टार्ट कर देते हैं। अब ये सब मैं क्यों बता रहा हूँ, क्या पर्पस है ये सब बताने के पीछे? इसका एक ही मकसद है, स्टूडेंट्स को समझता ही नहीं है हम ये सिलेंडर विलेंडर क्या ले रहे हैं। ओके, लेते हैं सिलेंडर, डेरिवेशंस भी करते हैं, सिलेंडर कभी नीचे लेते हैं, कभी सिलेंडर सरफेस से लेते हैं, कभी सिलेंडर ऊपर लेते हैं, पता नहीं होता है क्यों ले रहे हैं, बस लिए जा रहे हैं। ओके, तो उस वजह से मैंने आपको बताया कि हमें देखना है कि इस इंसान तो नहीं है, इस फिश के ऊपर अगर कितना प्रेशर एक्ट हो रहा है, तो उसके वजह से हमको हाइट देखना है कि कितना ज्यादा पानी के ये अंदर है। ओके, तो उस वजह से हम उस प्रकार से शेप कंसीडर करते हैं। और ध्यान से देखो, हमारे जो भी बीकर्स होते हैं, हमारा बीकर्स हमेशा सिलेंड्रिकल शेप के होते हैं। कौन से शेप के होते हैं? सिलेंड्रिकल शेप के होते हैं। Because ये सिलेंड्रिकल शेप के होते हैं, इस वजह से हम इनको, इनके अंदर हम एक सिलेंडर इमेजिन करते हैं। अगर आपने गॉस लॉ पढ़ा है तो आपने देखा होगा, हमारा अगर स्फेरिकल सरफेस है तो हम गॉसियन स्फीयर लेते हैं, है ना। सो स्फीयर है तो इमेजिनरी सरफेस भी स्फीयर लेते हैं, ये सिलेंडर है तो इस वजह से यहाँ पर हम इमेजिनरी सरफेस भी सिलेंडर ले रहे हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं इस चैप्टर का पहला पहला डेरिवेशन। तो क्या कंसीडर किया है, कंसीडर किया है हमने यहाँ पर हमारे पास एक बीकर है, बीकर में मेरे पास यहाँ पर पानी है। पानी का मुझे क्या करना है, मुझे किसी पर्टिकुलर पॉइंट पे प्रेशर जानना है। तो अभी मुझे समझो ये पॉइंट पे प्रेशर जानना है, तो मैं क्या कर दूंगा, इसके ऊपर बना दूंगा एक इमेजिनरी सिलेंडर। क्या बना दूंगा, इसके ऊपर बना दूंगा एक इमेजिनरी सिलेंडर। कंसीडर करते हैं सिलेंडर की हाइट क्या है, कंसीडर करते हैं इस सिलेंडर की हाइट है यहाँ पे एच के बराबर। क्या है सिलेंडर की हाइट, सिलेंडर की हाइट है एच के बराबर। मुझे क्या कैलकुलेट करना है, मुझे कैलकुलेट करना है pressure. Pressure is equals to the होता है फोर्स अपॉन में एरिया के यहाँ पर बराबर।
सिलेंडर किससे भरा हुआ है? सो सिलेंडर भरा हुआ है पानी से। पानी का कुछ ना कुछ वेट होगा, वेट दुनिया में हर चीज का होता है। सो बेसिकली यहाँ पर क्या हो जाएगा, फोर्स होगा। वेट क्या है? Weight is the gravitational force, weight is a gravitational force. अगर आपको डेफिनेशन पता हो तो। सो फोर्स हमेशा वही होता है, घिसा पिटा हमारा एम जी के बराबर। क्या हो जाता है, फोर्स हमारा हो जाता है यहाँ से एम जी के बराबर। अपॉन में क्या है, अपॉन में यहाँ पर है मेरे पास एरिया का टर्म, साथ में क्या है, साथ में है मेरे पास यहाँ पर एरिया का टर्म। मैं आपको पहले से ही बता चुका हूं, अगर मेरा लास्ट वन शॉट आपने देखा हो, फिजिक्स में हम मास को इतना भाव नहीं देते हैं। पूरे सर्कुलर मोशन में मास हमने कैंसिल किया था, अगर आपने देखा हो तो। सो डेंसिटी किसके बराबर होती है, डेंसिटी बराबर होती है मास अपॉन वॉल्यूम के, बरोबर। सो मास किसके बराबर हो जाएगा, मास यहाँ से बराबर हो जाएगा मेरा डेंसिटी इंटू वॉल्यूम के बराबर। कितना हो जाएगा, डेंसिटी इंटू वॉल्यूम के बराबर। मुझे एक बात तो बताना, what is volume of a cylinder? Come on, volume of a cylinder क्या होता है? तो वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर आपका हो जाता है जितना आपका एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन है, बरोबर, जितना आपका ये एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन है मल्टीप्लाइड बाय हाइट, है ना, जितना भी आपका क्या है, जितना भी आपका एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन है, बरोबर, ये जितना एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन है मल्टीप्लाइड बाय आपकी जितनी भी यहाँ पर हाइट है। सो बेसिकली क्या हो जाता है, वॉल्यूम is equal to आप कहते थे पाई आर स्क्वायर एच। बोलो याद है क्या? जो लोग स्कूल में रट्टा मारते थे फॉर्मूला रिगरसली, तो ऐसे pi r square h, pi r square दिमाग में याद हो जाता है। सो बेसिकली ये होती है एरिया मल्टीप्लाई बाय हो जाएगा यहाँ पर हाइट के बराबर। सो वॉल्यूम के जगह क्या लिखूंगा, वॉल्यूम के जगह मैं यहाँ पर लिखूंगा एरिया इंटू हाइट के बराबर। बोलो ये मास की वैल्यू पुट कर दें क्या ऊपर, कम ऑन। सो यही इक्वेशन हम यहाँ पर पुट कर देंगे। सो मिलेगा pressure is equal to मिलेगा मास के जगह आ जाएगा density into area into height times of gravity upon में एरिया। सो एरिया एरिया क्या हो जाएगा, यहाँ से हो जाएगा cancel. Pressure is equal to हमें मिलता है यहाँ से एच रो जी के बराबर, और ये हो जाती है हमारी यहाँ पर बेसिक सी इक्वेशन। क्या हो जाती है, हो जाती है हमारी बेसिक सी इक्वेशन। सर्कुलर मोशन में हमारी एक सिमिलर प्रकार की इक्वेशन आई थी जिसका हमारा नाम था v is equal to the root of mu r g के बराबर। वो इक्वेशन में प्रॉब्लम थी, है ना, म्यू के वजह से, फ्रिक्शन के वजह से एक्सीडेंट्स को मैं कंट्रोल नहीं कर सकता हूं, because friction की वैल्यू सब लोगों के लिए अलग है, तो एक्सीडेंट्स नहीं कंट्रोल हो सकते हैं। इस वजह से हमने रोड को बैंक किया, रोड को बैंक करके हमने फॉर्मूला बनाई R G tan of theta के बराबर। उसी प्रकार से ये फॉर्मूला में प्रॉब्लम है, नो डाउट ये आपको स्कूल में पढ़ाई गई है, एच रो जी स्कूल में आपने पढ़ी है, नो डाउट हमारा पहला पहला डेरिवेशन है, बट स्टिल ये इक्वेशन में प्रॉब्लम तो है। ओके, प्रॉब्लम ये है कि हम लोगों ने, अगर आप ध्यान से नोटिस करो, सिर्फ बस ये एक सिलेंड्रिकल कॉलम जो इमेजिनरी है उसके लिए ही सब चीजें कंसीडर की, बरोबर है ना, उसके लिए ही सब चीजें कंसीडर की, राइट। हमने कुछ ऊपर का एटमॉस्फेरिक प्रेशर देखा ही नहीं कि ऊपर का एटमॉस्फेरिक प्रेशर कैसा है, क्या है, बरोबर। तो हमने वो चीज नहीं कंसीडर की है। इधर भी तो कुछ प्रेशर होगा एयर के वजह से, बरोबर। तो हमें वो भी एक्चुअल में कंसीडर करना है जो एक्चुअली हमने कंसीडर अब तक नहीं किया है। So this is the problem number one. ये क्या है? ये प्रॉब्लम नंबर यहाँ पर वन है। दूसरी चीज, टेक्स्ट बुक में जो ये डायग्राम है, टेक्निकली स्पीकिंग डायग्राम गलत है ये, ओके, डायग्राम गलत है, टेक्निकली स्पीकिंग डायग्राम गलत है। अगर मैं पहले ही वो बनाता ना, फिर स्टूडेंट्स बोलते हैं टेक्स्ट बुक में अलग करा है, आपने अलग करा है, ओके। तो मैं मतलब पहले ये करा लेता हूँ, फिर आपको रीजन बताता हूँ, तो आपका ट्रस्ट डेवलप होगा। सो मुझे एक बात बताना, ये पॉइंट पे प्रेशर किसके वजह से होगा? कम ऑन, ये पॉइंट पे प्रेशर जितनी भी लिक्विड है ऊपर से पूरे के वजह से होगा, राइट, है ना। यहाँ पर जो लिक्विड है उसके वजह से होगा, यहाँ पर जो लिक्विड है उसके वजह से होगा। सो आइडियली स्पीकिंग ये सिलेंडर पूरा बनना चाहिए। बोलो एग्री करते हो क्या? आइडियली स्पीकिंग आपका कहाँ से बनना चाहिए सिलेंडर? आपका सिलेंडर यहाँ से बनना चाहिए। सो मेरे हिसाब से तो डायग्राम आपका यहाँ से बनना चाहिए पूरा। आपका डायग्राम सरफेस से बनना चाहिए। कहाँ से बनना चाहिए? आपका डायग्राम यहाँ पर सरफेस से बनना चाहिए, तो फिजिक्स तब सही होगी, राइट। यहाँ पर तो हमने इमेजिनरी सिलेंडर कंसीडर किया, बट ऊपर का पानी वेस्ट क्यों करें भाई, ऊपर का पानी वेस्ट क्यों करें? सो टेक्स्ट बुक में थोड़ा सा करेक्शंस की जरूरत है। सो Board Exam में अगर आप बनाना चाहो तो ऐसा भी बना सकते हो जो कि टेक्निकली रॉन्ग है, बट ऐसा बनाओगे तो फॉर श्योर सही होगा। सो ये हो जाता है हमारा एक करेक्शन। चलिए तो ठीक है, यहाँ तक फॉर्मूला समाप्त हुई। सो प्रेशर is equal to क्या होता है? होता है एच रो जी के बराबर। पहले हम समझते हैं कि ये इक्वेशन हमको क्या-क्या समझा सकती है, ओके, वो समझ लें, फिर हम इसको जो करेक्शन था वो भी हम अच्छे से करेंगे। तो आइए समझने का प्रयास करते हैं इसका सिग्निफिकेंस क्या है। So pressure is equal to H rho g का यहाँ पर बेसिक सा सिग्निफिकेंस क्या हो जाता है? बेसिक सा सिग्निफिकेंस यहाँ पर हो जाता है कि यहाँ पर एरिया का टर्म तो आया ही नहीं है ना, एरिया का टर्म यहाँ पर प्रेजेंट ही नहीं है, कुछ भी नहीं है एरिया का टर्म यहाँ पर, मतलब प्रेशर एरिया पे डिपेंड ही नहीं करता है। ये क्या फिजिक्स है? इसका मतलब अगर मैं कुछ बीकर में प्रेशर मेजर करना चाहूं तो भी मुझे हाइट लगेगी, अगर मैं एक ओशन में प्रेशर मेजर करना चाहूं तो भी मुझे हाइट लगेगी। एरिया मैटर ही नहीं करती, ओके, एरिया डजंट मैटर। हो सकता है मैं एक लीटर बॉटल पानी लूं, हो सकता है मैं आधा लीटर बॉटल पानी लूं, area doesn't matter, only the height matters. क्या मैटर करती है? सिर्फ और सिर्फ यहां पर हाइट मेजर करती है।
अब एरिया का टर्म अगर नहीं आया तो इसका मतलब शेप भी मैटर नहीं करता है, बरोबर है ना, because area of a circle pi r square होती है, area of a cylinder pi r square h होती है, area of a rectangle length into breadth होता है। एरिया आया ही नहीं है इक्वेशन में, सो इसका मतलब शेप भी मैटर नहीं करता है। ओके, सो मतलब जब हम प्रेशर कैलकुलेट करते हैं ना साइज मैटर करता है कंटेनर का, ना एरिया मैटर करता है कंटेनर का, ना शेप मैटर करता है कंटेनर का। और ये फॉर्मूला ट्रू है इवन फॉर गैसेस, because ये हमने फ्लूइड्स के बेसिस पे निकाली है और गैस भी एक फ्लूइड ही होती है। ओके, सो ये हो जाते हैं हमारे यहाँ पर बेसिक से कुछ रियलाइजेशंस, ओके, जो कि जरूरी हैं। बट मैंने आपको बताया ये फॉर्मूला में, अ, दो मिस्टेक्स हैं। पहला मिस्टेक टेक्स्ट बुक का मिस्टेक है कि उन्होंने सिलेंड्रिकल कॉलम आधे से शुरू किया है, सिलेंड्रिकल कॉलम सरफेस से स्टार्ट होना चाहिए, तो वो मिस्टेक को मैं इग्नोर करता हूं। दूसरा मिस्टेक यहाँ पर यह हो जाता है कि हमने ऊपर वाले प्रेशर को कुछ कंसीडर ही नहीं किया है, कुछ भाव ही नहीं दिए कि ऊपर भी कुछ प्रेशर है, जो कि फिजिक्स के लिए गलत है। अगर आपको आंसर चाहिए तो आंसर आपको टोटल आंसर आना चाहिए। ये कुछ ऐसे बात हो गई कि कार को दो जने धक्का दे रहे हैं, पर मैं क्या कर रहा हूं, एक ही जने को देख रहा हूं कि एक जना 50 न्यूटन के फोर्स से धक्का दे रहा है, अरे दूसरे साइड भी तो देखो कोई और भी धक्का दे रहा है क्या। ओके, चलिए फाइनली आ जाते हैं यहाँ पर जो एक्चुअल फिजिक्स का गहराई वाला टॉपिक है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर। Because एक बार अगर आपने एटमॉस्फेरिक प्रेशर समझ लिया, सबको पता है, इधर जितने भी लोग हैं वन शॉट देखते हैं सबको पता है, पर एटमॉस्फेरिक प्रेशर और गॉज प्रेशर में क्या फर्क है वो नहीं पता है, और एटमॉस्फेरिक प्रेशर और एब्सोल्यूट प्रेशर में क्या फर्क है वो नहीं पता है। सो तीनों चीजों के बीच में फर्क पता होना भी जरूरी होना चाहिए। चलिए करते हैं इस टॉपिक को हम स्टार्ट। चलिए सो बात करते हैं यहाँ पर एटमॉस्फेरिक प्रेशर के बारे में। सो बहुत सा बेसिक सा टॉपिक हो जाता है। एग्जाम्पल तौर पे यहाँ पर मैं खड़ा हूँ, सो अगर मैं खड़ा हूं, मुझे पता है यहाँ पर मैं सांस ले रहा हूं, मैं जिंदा हूं। अगर मैं जिंदा भी हूं, मैं सांस भी ले रहा हूं, इसका मतलब हो सकता है कि, हो सकता है नहीं, इसका मतलब है कि मेरे आजू-बाजू में ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल्स हैं। क्या है मेरे आजू-बाजू में? ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल्स हैं। तो जैसे यहाँ पर मैंने बनाए हैं, अब ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल्स तो हैं, बट हम लोगों को ये बात भी पता होती है कि ऑक्सीजन के साथ-साथ और भी बहुत सारी चीजें हैं, नाइट्रोजन भी है, गैसेस भी हैं, डस्ट भी होगी, थोड़े मॉलिक्यूल्स ऐसे भी होंगे जो उड़ के कहीं से आ गए होंगे। इसका मतलब जो हमारा एटमॉस्फेयर होता है उसमें बहुत सारे मॉलिक्यूल्स होते हैं। ओके, बहुत सारे बल्क में मॉलिक्यूल्स होते हैं जो लेयर बाय लेयर आपने पढ़े भी हैं। स्ट्रेटोस्फीयर में ये होता है, मीजोस्फीयर में ये होता है, आयोनोस्फीयर में ये पड़ा होगा, तो अलग, मतलब हर लेयर में अलग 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 प्रकार के हमने मॉलिक्यूल्स पढ़े हैं। तो अब इतने सारे मॉलिक्यूल्स अगर एग्जिस्ट कर रहे हैं तो 100% श्योर बात है कि वो प्रेशर भी लगाएँगे, है ना। इतने सारे मॉलिक्यूल्स अगर एग्जिस्ट कर रहे हैं तो 100% बात है कि वो प्रेशर भी लगाएँगे, और वही प्रेशर जो वो लगाते हैं उसको हम कहते हैं एटमॉस्फेरिक प्रेशर। क्या कहते हैं उसको? हम कहते हैं एटमॉस्फेरिक प्रेशर। तो टेक्स्ट बुक में आपने देखा होगा हम कुछ इस प्रकार से लिखते हैं P A T M. So P A T M का मतलब क्या होता है? P A T M का मतलब होता है एटमॉस्फेरिक प्रेशर। अब एटमॉस्फेरिक प्रेशर की खास बात यह है कि एटमॉस्फेरिक प्रेशर 24 आवर्स लग रहा है। सबसे खास बात क्या है एटमॉस्फेरिक प्रेशर की? एटमॉस्फेरिक प्रेशर की खास बात है 24 घंटे लग रहा है, सातों के सातों दिन लग रहा है, 24/7 एटमॉस्फेरिक प्रेशर लग रहा है। अच्छा, अच्छी बात है ये तो। बट उसी के साथ साथ एटमॉस्फेरिक प्रेशर कंप्लीटली बैलेंस्ड भी है। ओके, उसी के साथ साथ क्या है, 24 से तो लग रहा है, 24 आवर्स 7 डेज अ वीक लग रहा है, बट साथ ही साथ क्या है यहाँ पर बैलेंस्ड भी है। अगर मैं यहाँ पे खड़ा हूं तो मेरे ऊपर भी एटमॉस्फेरिक प्रेशर लग रहा है, आप यहाँ पे खड़े हो तो आपके ऊपर भी एटमॉस्फेरिक प्रेशर लग रहा है, पड़ोस में मेरी यहाँ पर कोई टेबल पड़ी है सो टेबल के ऊपर भी एटमॉस्फेरिक प्रेशर लग रहा है, यहाँ पर एक बुक पड़ी है सो बुक के ऊपर भी एटमॉस्फेरिक प्रेशर लग रहा है। तो बेसिकली हर चीज के ऊपर एटमॉस्फेरिक प्रेशर ऑलरेडी लग रहा है और बैलेंस्ड वे में लग रहा है। कैसे हम कहते हैं नॉर्मल फोर्स ऊपर एमजी फोर्स नीचे, तो दोनों बैलेंस हो गए। तो उसी प्रकार से यहाँ पे बैलेंस्ड है एटमॉस्फेरिक प्रेशर। तो because वो बैलेंस्ड है तो हमको फील नहीं होता है। ओके, अनबैलेंस होता ना फील होता। जैसे हम एरोप्लेन में जाते हैं प्रेशर कम हो जाता है, अनबैलेंस सा लगता है तो फील होता है। पानी के अंदर जाते हैं बढ़ जाता है तो फील होता है। बट अभी क्या है, हमारा टेक it for granted हो गया, हम लोगों को यहाँ पर फील नहीं होता है। तो बेसिकली जो ये pressure because of the atmosphere हमारे ऊपर एक्ट हो रहा है उसको हम कहते हैं एटमॉस्फेरिक प्रेशर। क्या कहते हैं उसको? हम कहते हैं एटमॉस्फेरिक प्रेशर। अब ये एटमॉस्फेरिक प्रेशर जैसे जैसे मैं ये मैक्सिमम होता है on the surface of earth, okay, ये मैक्सिमम कहां पर होता है? मैक्सिमम होता है on the surface of earth. कैसे on the surface of earth maximum होता है उसको समझने का प्रयास करो। अर्थ की अलग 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 लेयर्स लेयर्स हैं। एक है एटमॉस्फेयर, ट्रोपोस्फियर, मेसोस्फीयर, आयोनोस्फीयर, ट्रैक्टो, जो भी जो भी लेयर्स हैं ऑर्डर में याद करने की भी जरूरत नहीं है। एग्जाम्पल तौर पे मैं यहाँ पे खड़ा हूँ, कहाँ पे खड़ा हूँ मैं? यहाँ पे खड़ा हूँ। तो बेसिकली मैंने आपको क्या बताया था, प्रेशर कैलकुलेट करने के लिए क्या देखते हैं? प्रेशर कैलकुलेट करने के लिए अपन हाइट देखते हैं। क्या देखते हैं? हाइट देखते हैं। Area, size of the container, shape of the container कुछ नहीं देखते हैं। तो बेसिकली मेरे ऊपर जो प्रेशर आ रहा है कहां से आ रहा है? ऊपर तो वैक्यूम होता है तो मैं उसको कंसिडर नहीं करता हूं। मेरे ऊपर जो प्रेशर आ रहा है वो कुछ यहां से आ रहा है। कहां से आ रहा है भाई? मेरे ऊपर कुछ प्रेशर जो आ रहा है वो यहां से आ रहा है। ओके, सो मेरी हाइट बेसिकली कुछ भी नहीं है। मेरी हाइट भले इस संसार में ज्यादा है। मेरे से लोग यूजुअली छोटे ही होते हैं, छह फुट दो इंच के आसपास मेरी हाइट है, बट ये इसके अकॉर्डिंग कुछ भी हाइट नहीं है। तो बेसिकली मैं क्या करता हूँ, मैं यहाँ पर, अ, मुझे तो मैं बनाता ही नहीं हूँ, मैं पूरा का पूरा यहाँ पर क्या कर देता हूँ, एक एयर कॉलम सा बना देता हूँ। क्या कर देता हूँ यहाँ पर, मैं एक बड़ा सा एयर कॉलम सा यहाँ पर बना देता हूँ। ओके, सो ये हो जाता है हमारा एटमॉस्फेरिक प्रेशर। क्या हो जाता है ये जो, because ये जो इतनी हाइट है इसके वजह से जो प्रेशर आ जाता है ये हो जाता है हमारा एटमॉस्फेरिक प्रेशर, जिसको अपन कहते हैं PATM। क्या कहते हैं इसको, हम कहते हैं PATM। अब मेरा मन हुआ चलो कहीं होकर आता हूँ, बट इस साल तो नहीं जा सकता हूँ because MHTCET बहुत जल्दी है, नहीं जा सकते भाई, घर के बाहर निकलने में भी सोचना पड़ता है। सो बट अगले साल समझो मैं कहीं जाने का प्लान बनाता हूँ, तो मैं अगर एरोप्लेन में हूँ, बोलो एरोप्लेन कहाँ घूमता है, एरोप्लेन घूमता है इस हाइट में। ध्यान से देखो, अगर मैं इस हाइट पे आया सो मेरी हाइट घट जाएगी। मेरी हाइट क्या हो जाएगी, मेरी हाइट यहाँ से घट जाएगी। अगर मेरी हाइट यहाँ से घट गई सो प्रेशर भी क्या होगा, सो प्रेशर भी मेरा यहाँ से कम हो जाएगा। सो बेसिकली टेक्निकली स्पीकिंग मेरी अर्थ से हाइट बढ़ गई है। टेक्निकली स्पीकिंग क्या है, टेक्निकली स्पीकिंग अर्थ से मेरी हाइट बढ़ गई है, अगर बढ़ अगर आप ये सिलेंड्रिकल कॉलम की हाइट देखोगे वो कम हो गई है, because वो शुरू होता है सिलेंड्रिकल कॉलम बाहर एटमॉस्फेयर से। ओके, कहाँ से शुरू होता है, बाहर एटमॉस्फेयर से शुरू होता है। इस वजह से जब हम ऊपर जाते हैं, अभी माउंट एवरेस्ट है समझो, यहाँ पर मैं माउंट एवरेस्ट बनाने की कोशिश करता हूँ, सो माउंट एवरेस्ट समझो ये हाइट तक होगा। ओके, एग्जाम्पल तौर पे, सो अगर माउंट एवरेस्ट ये हाइट तक हो जाता है सो बेसिकली क्या हो जाएगा, यहाँ पे मेरा सिलेंड्रिकल कॉलम और छोटा हो जाएगा, सो वहां पर प्रेशर और कम होता है। और अगर मैं पानी में जाता हूं, सो पानी के अंदर जा रहा हूं, सो क्या हो जाता है, पानी के अंदर ये जो हमारी डेप्थ होती है, पानी के अंदर ये हाइट हमारी बढ़ जाती है। पानी के अंदर क्या हो जाती है, हाइट हमारी बढ़ जाती है। इस वजह से पानी के अंदर हमें प्रेशर ज्यादा फील होता है। पानी के अंदर प्रेशर क्या फील होता है, हमें ज्यादा फील होता है। ठीक है, सो ये हो जाता है हमारा बेसिक सा फंडा। अब हम डिस्कस करते हैं यहाँ पर एब्सोल्यूट प्रेशर और हमारा गॉज प्रेशर यहाँ पर क्या होता है, because ये दोनों चीजें आपने समझ ली ना तो आपको चैप्टर में कॉन्फिडेंस आता है, सम्स आपके सही जाते हैं, नहीं तो सम्स में कुछ भी कुछ भी स्टूडेंट्स करते हैं, देखता हूं मैं पेपर चेक करते वक्त। तो चलिए डिस्कस करते हैं कॉन्सेप्ट ऑफ एब्सोल्यूट प्रेशर। उससे पहले मैं आपको बता देता हूं एटमॉस्फेरिक प्रेशर की वैल्यू क्या होती है। सो एटमॉस्फेरिक प्रेशर की वैल्यू होती है वन बार के बराबर। कितनी होती है एटमॉस्फेरिक प्रेशर की वैल्यू हो जाती है यहाँ पर वन बार के बराबर, जिसको अभी मैं एग्जांपल तौर पे लिखूंगा रेफरेंस के लिए, जो कि हो जाता है एक लाख पास्कल के आसपास। अगर मैं ऑर्डर ऑफ मैग्नीट्यूड लिखूं तो हो जाता है ten raise to five pascal के आसपास। मैं एग्जाम्पल दे रहा हूं, पता चला आप इसको वो मान लो, मतलब वन, मतलब इसका वैल्यू कुछ वन जीरो वन थ्री टू फाइव ऐसा होता है, मतलब एक लाख एक हजार कुछ ऐसा, बट अभी एग्जाम्पल तौर पे हम इतना कंसीडर करते हैं। अच्छा, अभी ये टेबल है, ये टेबल के ऊपर बुक पड़ा है। सो बेसिकली मैं आपसे पूछता हूं कि चलो मुझे बताओ ये टेबल के ऊपर कितना प्रेशर एग्जिस्ट हो रहा है। मैं क्या पूछता हूं, मैं आपसे पूछता हूं ये टेबल के ऊपर कितना प्रेशर एग्जिस्ट हो रहा है। सो एक स्टूडेंट मुझे कहता है सर प्रेशर एग्जिस्ट हो रहा है यहाँ पर 2000 का। कितना प्रेशर एग्जिस्ट हो रहा है यहाँ पर? प्रेशर एग्जिस्ट हो रहा है 2000 पास्कल का। और एक स्टूडेंट मुझे कह रहा है सर प्रेशर यहाँ पर एग्जिस्ट हो रहा है एक लाख दो हजार पास्कल। ओके, क्या कह रहा है एक स्टूडेंट मुझे कह रहा है कि यहाँ पर प्रेशर लग रहा है 2000 पास्कल। ओके, और एक स्टूडेंट मुझे कह रहा है यहाँ पर प्रेशर लग रहा है एक लाख दो हजार पास्कल। बोलो कौन सही कौन गलत? कम ऑन। सो कौन यहाँ पर सही है कौन यहाँ पर गलत है? सो यहाँ पर टेक्निकली स्पीकिंग दोनों सही हैं। टेक्निकली स्पीकिंग यहाँ पर क्या है, हमारे दोनों के दोनों सही हैं। जो बंदा 2000 पास्कल मुझे कह रहा है वो बोल रहा है एटमॉस्फेरिक प्रेशर तो सर को कॉमन सेंस है, सर को कॉमन सेंस है कि एटमॉस्फेरिक प्रेशर तो होगा ही ना। तो मैं बुक के वजह से बताऊं ना, क्योंकि सर ने तो मुझे ये डायग्राम देख के बोला है प्रेशर बताने को, वो बोलेगा 2000 पास्कल यहां पर लग रहा है। दूसरा स्टूडेंट क्या बोलेगा, दूसरा स्टूडेंट बोलेगा बाबा ये फिजिक्स का लेक्चर है, इधर कुछ भी करो ना मार्क्स कट जाता है। तो सर बोलेगा कि तुमको कॉमन सेंस नहीं है क्या, हवा का प्रेशर कहाँ गया? तो एक लाख पास्कल हमारा यहाँ पर लग रहा है हवा के वजह से, जो कि रियल वैल्यू है, बरोबर। और 2000 पास्कल यहाँ पर बुक के वजह से, अच्छा मैंने 10,000 2000 यहाँ पे 10,200 लिख दिया गया, यहाँ पर एक जीरो और आ जाएगा बेसिकली, राइट है ना, थोड़ा जीरोस में फर्क हो गया क्योंकि आम आदमी है, होता है। सो बेसिकली वो स्टूडेंट बोलेगा 2000 पास्कल मेरे बुक का, बरोबर, प्लस यहाँ से एक लाख पास्कल हो जाएगा मेरा एटमॉस्फेरिक प्रेशर। सो वो मुझे यहाँ पर टोटल बताएगा, क्या बताएगा, टोटल बताएगा। सो ये अपनी जगह पे सही है, ये अपने जगह पे सही है। तो यही कॉन्सेप्ट हो जाता है हमारे गॉज प्रेशर का। गॉज प्रेशर का मतलब क्या होता है? गॉज प्रेशर का मतलब होता है जो एक्चुअल प्रेशर है। ओके, गॉज प्रेशर का क्या मतलब होता है? गॉज प्रेशर का मतलब होता है जो एक्चुअल प्रेशर है। क्या हो जाता है? जो एक्चुअल प्रेशर है। तो बोलो गॉज प्रेशर में एटमॉस्फेरिक प्रेशर कंसीडर करते हैं क्या? कम ऑन, फर्स्ट टाइम सीख रहे हो, मैं गारंटी देता हूं Maharashtra Board के स्टूडेंट्स gauge pressure text book में है बट नहीं समझता है उनको, पढ़ते भी हैं फिर भी नहीं समझता है। तो समझो यहां से गॉज प्रेशर में हम एटमॉस्फेरिक प्रेशर कंसीडर करते हैं क्या? सो गॉज प्रेशर में एटमॉस्फेरिक प्रेशर हम कंसीडर नहीं करते हैं। क्या करते हैं हम? गॉज प्रेशर में एटमॉस्फेरिक प्रेशर कंसीडर नहीं करते हैं, हम वही बताते हैं जो एग्जिस्ट कर रहा है। एग्जाम्पल तौर पे तुम बाइक में हवा भराने गए और बाइक वाला तुमको बोले तुम्हारे बाइक का प्रेशर डेढ़ लाख आया है, तो तुम बोलोगे भाई बाइक है जीप है क्या है आखिर। ओके, सो बेसिकली बाइक का जब हम प्रेशर चेक करते हैं वो गॉज प्रेशर होता है।
ओके, गॉज प्रेशर अपने को क्या मतलब इधर एटीएम एटीएम कितना है, अपने को टायर भराने को हवा भराने आए हैं तो सिर्फ टायर का प्रेशर देखना है। तो ऐसे सिचुएशंस में अपन कैलकुलेट करते हैं गॉज प्रेशर। ओके, बट उसी प्रकार से मैं माउंट एवरेस्ट जाना चाहता हूं तो मैं गॉज प्रेशर नहीं देख सकता हूं, मुझे पूरे संसार का देखना पड़ेगा। सो एब्सोल्यूट प्रेशर क्या होता है? एब्सोल्यूट प्रेशर हमारा हो जाता है total pressure. Okay, absolute pressure हमारा क्या हो जाता है? हो जाता है यहाँ से टोटल प्रेशर। टोटल प्रेशर से मेरा मतलब है गॉज प्रेशर जो कि एक्चुअल प्रेशर है प्लस एटमॉस्फेरिक प्रेशर। ओके, जो गॉज प्रेशर प्लस यहाँ पे एटमॉस्फेरिक प्रेशर, दोनों प्रेशर को मिला के हमारा बन जाता है एब्सोल्यूट प्रेशर। मैं उम्मीद करता हूं यहाँ पर सब लोगों का कंफ्यूजन दूर हो चुका होगा। क्या करता हूं मैं यहाँ पर उम्मीद करता हूं सब लोगों का कंफ्यूजन यहाँ पर दूर हो गया होगा। सो गॉज प्रेशर क्या होता है? एक्चुअल प्रेशर, मैंने तुमको धक्का दिया तो धक्का दिया तब जो प्रेशर था वो प्रेशर। एब्सोल्यूट प्रेशर मतलब क्या होता है? संसार का जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर है वो भी प्लस जो मैंने धक्का दिया वो भी। So this is the basic difference between the absolute pressure and यहाँ पर हो जाता है गॉज प्रेशर। अब यहाँ पर करेंगे दो डेरिवेशंस जो आपको अच्छे से अब समझेंगी because आपको मीनिंग यहाँ पर अब पता है। चलिए सो स्टार्ट करते हैं डेरिवेशन। मैंने यहाँ पर सब कुछ लिख लिया है ताकि मैं लिखने से ज्यादा समझाने पे ध्यान दे सकूं। Let's start. So basically यहाँ पर कंसीडर करते हैं हम एक बड़ा सा बीकर। अगेन टेक्स्ट बुक में मिस्टेक है, सारे के सारे सिलेंड्रिकल कॉलम उन्होंने नीचे तक बनाए हैं, हमें सरफेस तक बनाने हैं because height जहां से पानी शुरू हो रहा है वहां से लेते हैं। एटमॉस्फेरिक सरफेस के केसेस में भी आपने देखा जहां से एटमॉस्फेयर शुरू था पूरा वहां से लेके सिलेंडर को हम नीचे तक लाए थे। तो अपर डिस्प्लेसमेंट को कंसीडर करते हैं एक्स वन, लोअर डिस्प्लेसमेंट को कंसीडर करते हैं एक्स टू। यहाँ पर तीन प्रकार के फोर्स एग्जर्ट हो रहे हैं। पहला तो टॉप सरफेस पे फोर्स एग्जर्ट होगा एफ वन, बरोबर, because यहाँ पर टॉप सरफेस पे दूसरे मॉलिक्यूल्स और सब कुछ एग्जर्ट करते हैं एफ वन। नीचे से बुयांट फोर्स आपने पढ़ा होगा, आपको पता है कोई भी फिश की जब डेथ हो जाती है फिश खुद ब खुद ऊपर आ जाती है, राइट, because नीचे से बुयांट फोर्स कंटिन्यूअसली आ रहा है, सो ऊपर के डायरेक्शन में फोर्स एग्जर्ट होगा एफ टू। और because पानी के पास कुछ ना कुछ वेट होता है, right, water has weight, so उस वजह से यहाँ पर नीचे के तरफ हमारा एम जी का फोर्स लगेगा। वेक्टर्स को ही ध्यान से देखो, एक अपवर्ड फोर्स एफ वन, दूसरा यहाँ से एम जी नीचे के तरफ और एक ऊपर के तरफ। सो यहाँ पर आंखों से दिख रहा है कि जितना इन दोनों का मैग्नीट्यूड होगा F downward is equals to हो जाएगा एफ अपवर्ड के बराबर। सो वहां पर मैंने वही लिखा है F two is equals to F one plus M G के बराबर। प्रेशर क्या होता है? प्रेशर होता है force upon area. So force क्या हो जाएगा? फोर्स हो जाएगा प्रेशर इनटू एरिया के बराबर, और एरिया यहाँ पर भी सेम है, ए एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन अगर यहाँ का भी होगा so area of cross section A यहाँ का भी होगा। सो यहाँ पर जितना वैल्यू एफ वन का होगा उस हिसाब से मैं एफ टू भी यहाँ से निकाल सकता हूँ कि एफ टू मेरा हो जाएगा यहाँ से पी टू टाइम्स ऑफ यहाँ पे एरिया के बराबर। यही डेटा हमने यहाँ पर सब्सटीट्यूट कर लिया।
मास का आप समझ गए हो, अंदर से आपको आवाज आ रहा होगा कि मास है तो उसको निकालना पड़ेगा यहाँ से। सो मास इज इक्वल्स टू होता है density into volume, because density होता है मास अपॉन वॉल्यूम के बराबर। सो हमने मास को साइड कर दिया। वॉल्यूम क्या है? सो वॉल्यूम होता है area of cross section into में हाइट के बराबर। अब एक्चुअल में मुझे क्या करना है, मुझे डेरिवेशन नहीं करना है, मुझे एक जनरल इक्वेशन बनानी है। क्या करनी है, मुझे एक जनरल इक्वेशन बनानी है जिससे मेरे दो तीन डेरिवेशन हो जाएं। तो इस वजह से यहां पर मैं चाहूं तो वॉल्यूम ले सकता हूं एरिया इनटू हाइट, पर मैं नहीं लूंगा। ओके, मैं नहीं लूंगा। मैं यहाँ पर क्या लूंगा, मैं यहाँ पर हाइट के जगह क्या ले लूंगा, हाइट के जगह ले लूंगा यहाँ से मेरे डिफरेंसेस, राइट। यहाँ पर x1 मैंने थोड़ा नीचे, डायग्राम मैंने बड़ा किया तो इस वजह से x1 हमारा नीचे दिख रहा है, बट x1 यहाँ पर है। सो बेसिकली यहाँ पर हाइट क्या हो जाएगी, हाइट हो जाएगी दोनों का difference, x1 minus x2। सो मैंने हाइट के जगह क्या डाल दिया, हाइट के जगह डाला है x1 minus x2 के बराबर। यहाँ से क्या हो जाएगा, एरिया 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 यहाँ से हो जाएगा कैंसिल। तो ये जो एक्सप्रेशन है ये हो जाता है मेरा यहाँ से बेस एक्सप्रेशन। क्या हो जाता है, ये वाला एक्सप्रेशन हो जाता है यहाँ से मेरा बेस एक्सप्रेशन। ओके, इसके मदद से मैं दो तीन डेरिवेशन सच में साथ में कर सकता हूँ। ओके, अब ये इक्वेशन मेरी आ गई, तो अब मुझे क्या करना है, अब वैल्यू सब्स्टिट्यूट करना है, काम खत्म। तो जो अगला डेरिवेशन है वो हमारा इसी इक्वेशन से स्टार्ट होता है, जो यहाँ पर मैंने लिखी थी इसी इक्वेशन से हमारा स्टार्ट होता है। तो ये हमारी यहाँ पर जनरल इक्वेशन है, यहाँ तक आपको कैसे भी करके पहुंचना है। चलिए, फिर एरिया कट हो गई, P2 आ जाएगा नीचे, एरिया कट हो गई, P1 आ जाएगा यहाँ पे नीचे। हाइट यहाँ पे क्या है, हाइट यहाँ पे मैं अज्यूम करता हूँ, यहाँ पे मेरी हाइट है h के बराबर। कितनी अज्यूम करता हूँ हाइट, यहाँ पे मैं अज्यूम कर लेता हूँ मेरी यहाँ पर है h के बराबर। आप ऐसे भी कर सकते हो h अज्यूम, नहीं तो आप ऐसा रूल्स लेके भी कर सकते हो कि इसका वैल्यू जीरो, इसका वैल्यू ये, ऐसा करते करते भी कर सकते हो। टेक्स्ट बुक में क्या बोला है, टेक्स्ट बुक में बोला है because ये फ्री सरफेस है, सो फ्री सरफेस पे x1 हो जाएगा मेरा जीरो के बराबर। फ्री सरफेस पे x1 कितना हो जाएगा, x1 हो जाएगा मेरा जीरो के बराबर। x2 कितना होगा, आप नीचे की तरफ जा रहे हो, इसको ओरिजिन माना है टेक्स्ट बुक में, फ्री सरफेस को ओरिजिन माना है, आप नीचे जा रहे हो सो हाइट हो जाएगी माइनस एच के बराबर, so minus of minus h कितना हो जाएगा, प्लस एच के बराबर। सो ये हो जाती है हमारी यहाँ से फाइनल इक्वेशन। Pressure P2 क्या है, प्रेशर P2 है जो मुझे रिक्वायर्ड प्रेशर था नीचे की तरफ P। प्रेशर P1 क्या है, मैंने आपको पहले ही बताया था, ऊपर एग्जर्ट होता है हमेशा एटमॉस्फेरिक प्रेशर, तो ये हो जाएगा हमारा atmospheric pressure P1 and that's it. यही हो जाती है हमारी फाइनल फॉर्मूला प्रेशर की, ये हो जाती है हमारी फाइनल फॉर्मूला। कभी भी किसी हाइट पे अगर हमें प्रेशर कैलकुलेट करना है, और इसी को हम कहते हैं एब्सोल्यूट प्रेशर। क्या कहते हैं इसको, हम कहते हैं absolute pressure, because absolute pressure में क्या था, जो हमारा गॉज प्रेशर होता है नॉर्मल वाला, वो भी प्लस एटमॉस्फेरिक प्रेशर दोनों आना चाहिए। क्या आना चाहिए यहां पर, हमारा दोनों आना चाहिए, और यहां पर दोनों आ भी रहा है। ये जो हमने पहले निकाला H rho g gauge pressure, atmosphere को इग्नोर करके, और ये हमारा यहाँ पर एटमॉस्फेरिक प्रेशर के साथ वैल्यू की। सो ये दो, ये हो जाता है हमारा एब्सोल्यूट प्रेशर का यहाँ पर एक्सप्रेशन।
और अगर आपको गॉज प्रेशर निकालना है तो दोनों को क्या कर दो, दोनों को आप माइनस कर दो। गॉज प्रेशर कुछ नहीं, एच रो जी के बराबर ही होता है। सो यहाँ पर अगर मैं इसको यहाँ भेज दूंगा so P minus P zero को हम कहते हैं gauge pressure. P minus P zero को हम क्या कहते हैं, कहते हैं gauge pressure, because P minus P zero बराबर होगा एच रो जी के, और वो मुझे दे देगा गॉज प्रेशर का वैल्यू, यानी एटमॉस्फेरिक प्रेशर को मैंने माइनस कर दिया। ओके, यहाँ से भी आप देख सकते हो, राइट, है ना। गॉज प्रेशर प्रिजर्व रखना है तो क्या करना पड़ेगा, टोटल प्रेशर में से माइनस करना पड़ेगा यहाँ पर एटमॉस्फेरिक प्रेशर। ओके, सो अभी एग्जाम में कभी कभी क्या आता है, एग्जाम में कभी कभी आता है derive the expression for absolute pressure. Students बोलते हो अरे ये क्या है, <laughs> हमको तो सिखाया ही किसी ने नहीं, बट यही है आपका वैल्यू ऑफ एब्सोल्यूट प्रेशर। चलिए, उसी प्रकार से जरूरी नहीं है कि हमेशा हम नीचे ही रहें, हो सकता है कभी कभी हम ऊपर के सरफेस पे भी जाएं तो डेरिवेशन सेम रहेगी। लोअर वाली पॉइंट को नाम देंगे पी एक्स टू, जैसे यहां पर दिया था यहां पर भी देंगे एक्स टू। अपर पॉइंट को नाम देंगे एक्स वन। लोअर पॉइंट पे जो प्रेशर है यहाँ पर नाम दिया था हमने P2, यहाँ पर नाम देंगे अगेन P2 और यहाँ पर नाम देंगे P1, अपर पॉइंट को P1। So basically वही जनरल इक्वेशन मैंने यहाँ पर लिख के रखी है, सिर्फ और सिर्फ क्या होगा, डेटा में यहाँ पर थोड़ा सा हम खिलवाड़ करेंगे, nothing else. So free surface पे हमारा ओरिजिन लाई करता है, सो because free surface पे ओरिजिन लाई कर रहा है, सो x2 का वैल्यू हो जाएगा यहाँ से जीरो के बराबर। X1 का वैल्यू हम d ले रहे हैं because h वापस लूंगा तो कंफ्यूजन हो जाएगा। सो x1 का वैल्यू यहां पर हम ले रहे हैं d के बराबर, सो ओरिजिन से ये वैल्यू है d और ओरिजिन से ऊपर के तरफ है, सो यहाँ पर पॉजिटिव साइन हो जाएगी। सो बेसिकली यहाँ पर हमारा x1 हो जाएगा d के बराबर। सो d minus zero क्या देगा, d minus zero आपको d देगा। एरिया के टर्म्स यहाँ से वैसे भी होने वाले हैं कैंसिल। वापस से देखो सिमिलर एक्सप्रेशन पे हम आ जाते हैं, पर इस बार फर्क क्या है, यहाँ पर जो फ्री सरफेस पे प्रेशर है वो हो जाता है मेरा एटमॉस्फेरिक प्रेशर, because यहाँ पर एयर के मॉलिक्यूल सब सरफेस के ऊपर जमा होते हैं। सो P2 हो जाता है यहाँ पर हमारा P0 के बराबर। और ये क्या है, ये कोई भी हाइट है, हो सकता है ये एरोप्लेन की हाइट हो, हो सकता है ये माउंट एवरेस्ट पे मैं कैलकुलेट करना चाहूं। सो P1 है हमारा यहाँ पर रिक्वायर्ड प्रेशर। P1 क्या है, P1 है हमारा यहाँ पर रिक्वायर्ड प्रेशर, तो उसकी वजह से P1 को हम P करके सब्सटीट्यूट कर देते हैं और ये बन जाता है हमारा यहाँ से final expression for some upper surface, यानी फ्री सरफेस के अगर ऊपर जाना है तो। ओके, सो ये हो जाती है हमारी दो डेरिवेशंस यहाँ पर समाप्त। काफी ज्यादा बेसिक डेरिवेशंस हैं, बट वो गॉज प्रेशर, एब्सोल्यूट प्रेशर, ये सब चीजों में स्टूडेंट्स कंफ्यूज रहते हैं। एक और टर्म होता है vacuum pressure. So vacuum pressure zero के बराबर होता है ऑब्वियसली, because vacuum में there is no pressure, because there are no molecules ideally. Okay, और गॉज प्रेशर आपका हो जाता है। ये एक्सप्रेशन जस्ट आप याद रखो, सब चीजें खुद ब खुद आपकी कवर अप हो जाएंगी।
फाइनली आते हैं द नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर जिसका नाम है हाइड्रोस्टेटिक पैराडॉक्स। मैं आपको बता रहा हूं, आप लोगों को लगता है कि आप लोगों को आता है, बट हाइड्रोस्टेटिक पैराडॉक्स नहीं आता है लोगों को। हाइड्रोस्टेटिक पैराडॉक्स जैसे ही कोई पूछता है बस उनका एक ही आंसर आता है कि वाटर लेवल सेम होगा, है ना। हाइड्रोस्टेटिक पैराडॉक्स में किसी से भी पूछूं, ओके, कोई भी, कोई भी स्टूडेंट हो, मैं आपकी गलती नहीं निकाल रहा हूं, मैं सिर्फ एक बता रहा हूं कि ऐसा होता है, मैं गलती नहीं निकाल रहा हूं। गलतियां निकालना मैं भी शुरू कर दूं तो फिर दूसरों और मुझ में फर्क कैसा। मैं आपको उस वजह से सिखाते जा रहा हूं कि पहले जो गलतियां हो गई उसको छोड़ दो, अब समझोगे रियलिटी क्या है। So hydrostatic paradox, paradox word का मतलब क्या होता है? पैराडॉक्स वर्ड का मतलब होता है पहेली। ओके, पैराडॉक्स वर्ड का क्या मतलब होता है? सो पैराडॉक्स वर्ड का मतलब होता है हमारा पहेली, राइट। पहेली, कैसे ये पहेलियां हैं वैसा पहेली होता है हमारे पैराडॉक्स वर्ड का मतलब। उसी प्रकार से पैराडॉक्स वर्ड का दूसरा मतलब भी होता है, दूसरा मतलब होता है यहाँ पर कॉन्ट्राडिक्शन। क्या मतलब होता है? दूसरा मतलब हो जाता है यहाँ पर हमारा कॉन्ट्राडिक्शन। ओके, सो क्या है ये मतलब, किस चीज का कॉन्ट्राडिक्शन? अगर मैंने अभी आपको मीनिंग बता दी, मैंने आपको बोल रहा हूं कि हाइड्रोस्टेटिक मतलब कुछ ना कुछ पानी से रिलेटेड है, और यहां पर कॉन्ट्राडिक्शन, सो किस चीज का कॉन्ट्राडिक्शन मुझे वो बताओ, बोलो। अभी सब लोगों का आंसर वही होता है कि हाइट सेम है, हाइट सेम है तो उसमें कॉन्ट्राडिक्शन क्या है? <laughs> कम ऑन, हाइट सेम है तो उसमें कॉन्ट्राडिक्शन क्या है? ठीक बात है ना वो तो। सो, नहीं आता है आंसर, आप लोगों का गलती नहीं है, बट यूजुअली नहीं बता पाते हैं स्टूडेंट्स। तो आइए थोड़ा सा समझने का प्रयास करते हैं यहाँ पर हाइड्रोस्टेटिक पैराडॉक्स में कॉन्ट्राडिक्शन क्या है, व्हाट इज द कॉन्ट्राडिक्शन. आइए यहाँ पर हम थोड़ा सा समझने का प्रयास करते हैं। सो, यहाँ पर लॉजिक कुछ इस प्रकार का होता है कि जब हम अलग-अलग प्रकार के शेप्स को यहाँ पर कंसीडर करते हैं ना, अलग-अलग प्रकार के यहाँ पर शेप्स को हम कंसीडर करते हैं, सो बेसिकली यहाँ पर क्या होता है, सब लोगों का हाइट यहाँ पर सेम हो जाता है। क्या हो जाता है, सब लोगों का यहाँ पर हाइट सेम है। ओके, सो हाइट सब लोगों का सेम है तो इसका मतलब क्या होगा, इसका मतलब होगा प्रेशर भी सेम होगा, बिकॉज प्रेशर किसके बराबर होता है, प्रेशर होता है एच रो जी के बराबर, है ना। सो बिकॉज एच रो जी के बराबर है, सो अगर ये वाला टर्म सेम है, सो ये वाले टर्म को सेम होना पड़ेगा, बिकॉज हाइट सेम है, एक ही लिक्विड है हर जगह पे, राइट। सो इतना तो सबको पता है, ओके, बट प्रॉब्लम क्या है, प्रॉब्लम यहाँ पर कुछ और है। ओके, प्रॉब्लम क्या है, प्रॉब्लम यहाँ पर कुछ और है जो कि हम इन तीन शेप को कंसीडर करके समझेंगे। ओके, क्या करेंगे हम, ये तीन शेप को कंसीडर करेंगे और उस हिसाब से अपनी प्रॉब्लम को हम समझेंगे। कंसीडर करता हूं, ये है मेरा area of cross section A, ये सेम एरिया जितनी यहाँ पर है सेम एरिया मैंने कंसीडर की है यहाँ पे, इसका भी बेस का एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन है यहाँ पर ए के बराबर, एंड उसी प्रकार से इसका भी एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन है यहाँ पर ए के बराबर, ठीक है। सो तीनों का एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन क्या है, तीनों का एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन है ए के बराबर। कंसीडर करते हैं सेम हाइट ऑफ फ्लूइड यहाँ पर भरा हुआ है, क्या कंसीडर करते हैं, हाइट ऑफ फ्लूइड भी यहाँ पर मेरा सेम ही भरा हुआ है, okay. So because height of the fluid यहाँ पर भी एच है, हाइट ऑफ द फ्लूइड यहाँ पर भी एच है, हाइट ऑफ द फ्लूइड यहाँ पर भी एच है। सो क्या हो जाएगा, जितना प्रेशर P1 का रहेगा उतना ही प्रेशर P2 का रहेगा, उतना ही प्रेशर P3 का रहेगा। सो ये हो जाती है मेरी यहाँ से इक्वेशन नंबर वन के तीनों के प्रेशर्स क्या हैं, तीनों के प्रेशर्स यहाँ पर हैं सेम, तीनों के प्रेशर्स क्या हैं, तीनों के प्रेशर्स यहाँ पर हैं सेम। ये है इक्वेशन नंबर मेरी यहाँ पर वन के बराबर। प्रेशर होता क्या है, सो प्रेशर होता है फोर्स अपॉन में एरिया के बराबर। सो फोर्स क्या होता है, फोर्स होता है प्रेशर इनटू एरिया के बराबर। सो बेसिकली यहाँ पर फोर्स किसके बराबर है, फोर्स मेरा बराबर है प्रेशर इनटू एरिया, बरोबर। फोर्स किसके बराबर है, प्रेशर इनटू एरिया के बराबर है। अब एरिया तो तीनों की सेम है, बरोबर। एरिया क्या है, एरिया यहाँ पर तीनों की सेम है। प्रेशर क्या है, प्रेशर भी तीनों का सेम है। इसका मतलब बोलो तीनों के अंदर जो फोर्सेस होंगे वो भी क्या होंगे, कम ऑन, तीनों के अंदर जो फोर्सेस होंगे वो भी क्या होंगे, तीनों के अंदर जो फोर्सेस होंगे वो भी यहाँ पर होंगे सेम। सो F1 बराबर होगा F2 के, F2 बराबर होगा F3 के। ये हो जाती है मेरी यहाँ से दूसरी इक्वेशन। क्या हो जाती है, ये हो जाती है यहाँ से मेरी दूसरी इक्वेशन। यहाँ तक सब कुछ सॉर्टेड है, कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। प्रॉब्लम कब शुरू होता है, प्रॉब्लम शुरू होता है जब मैं यहाँ पर वेट कैलकुलेट करने चाहूं। क्या कैलकुलेट करने चाहूं, जब मैं यहां से वेट निकालने जाता हूं तब यहां पे प्रॉब्लम शुरू होता है। सो, जब हम वेट कैलकुलेट करते हैं सो वेट किसके बराबर होता है, वेट होता है mg के बराबर। आपको भी पता है, मुझे भी पता है। Weight is equals to the gravitational force, जिससे अर्थ हमें अट्रैक्ट करता है। सो, पहले डायग्राम में क्या होता है, पहला डायग्राम साफ सरल सुंदर है। सो W1 किसके बराबर आता है, W1 बराबर आता है F1 के, कोई प्रॉब्लम नहीं होता है। बट सेकंड और थर्ड सिचुएशन में वेट ही अलग आता है, बिकॉज आपको पता है जो भी मॉलिक्यूल्स होते हैं सब नॉर्मल फोर्स एग्जर्ट करते हैं। तो यहाँ पर लिक्विड क्या कर रही है, लिक्विड कंटेनर के ऊपर इस प्रकार से नॉर्मल फोर्सेस एग्जर्ट कर रही है, बरोबर। अब ये नॉर्मल फोर्स को क्या करते हैं, नॉर्मल फोर्स को हम दो कंपोनेंट में रिजॉल्व करते हैं। एक कंपोनेंट जाएगा यहाँ, एक कंपोनेंट आएगा नीचे की तरफ, है ना। ऐसे करके यहाँ पे भी जो कंपोनेंट्स हैं इनके जगह क्या करता हूँ, इनके जगह मैं इनके वेक्टर कंपोनेंट्स बनाता हूँ। तो क्या हो जाएगा, एक कंपोनेंट आएगा यहाँ के तरफ, एक कंपोनेंट आएगा नीचे की तरफ।
यहां से कोई एक कंपोनेंट होगा, एक कंपोनेंट आएगा सीधा, एक कंपोनेंट आएगा नीचे। इस प्रकार से आप ध्यान से देखो, जो भी हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट्स हैं सारे कंपोनेंट्स एक दूसरे को कैंसिल करेंगे। यहां वाला इसको करेगा, यहां वाला इसको करेगा, पर आप नोटिस करो सारे वर्टिकल कंपोनेंट्स यहां पर एड ऑन होते जाते हैं, जिसके वजह से जो वेट हमें मिलता है वो ज्यादा मिलता है compare to the force. Okay, जो कि फिजिक्स में पहली बार है। यूजुअली वेट फोर्स के बराबर ही होता है, weight is equals to the mg के बराबर, बट ऐसे स्थितियों में यहां पर वेट हमें ज्यादा मिलता है। और इस डायग्राम की बात करूं, इस डायग्राम में क्या होगा, इस डायग्राम में हमारे वेक्टर्स इस प्रकार से बाहर आएंगे, तो एक वेक्टर यहां बनेगा, एक वेक्टर यहां बनेगा। यहां से फोर्सेस को रिजोल्व करूं तो एक वेक्टर ऊपर बनेगा, एक वेक्टर यहां से नीचे बनेगा। सो यहां पर क्या होता है, यहां पर हमारा एक्चुअल वेट उल्टा कम आता है। ओके, सो ये दोनों कैंसिल करेंगे एक दूसरे को, सो ऊपर ऊपर वेक्टर सारे मिल रहे हैं। सो because ऊपर के तरफ मिलते हैं तो यहाँ पर जो हमारा एक्चुअल वेट आता है वो कम आता है। ओके, because mg का डायरेक्शन आइडियली नीचे होना चाहिए, इधर तो ऊपर के तरफ फोर्सेस आ रहे हैं तो mg में से कुछ माइनस हो जाता है। बहुत फास्ट बताया मैंने आपको, ऐसा लग रहा होगा, इसका रीजन है, टेक्स्ट बुक में तो कुछ भी नहीं दिया है, फिर भी मैंने आपको समझा दिया तो थोड़ा बहुत तो आप एग्जाम में लिख पाओगे। और ये वन शॉट है। सो ये है पैराडॉक्स। ओके, कि वेट अलग है और फोर्सेस अलग है, this is the actual paradox. Hydrostatic paradox इसको बोलते हैं कि प्रेशर सेम है, फोर्स सेम है, तो वेट सेम होना चाहिए, है ना। फोर्सेस सेम है तो वेट सेम होना चाहिए ना, बट वेट सेम नहीं होता है। इसका वेट ज्यादा है, इसका वेट कम है, सिर्फ इसका वेट फोर्सेस के बराबर आता है। This is the actual concept of the hydrostatic paradox. I hope अब आपको समझा होगा कि अच्छा ये था क्या, हम लोग तो खाली बोलते थे हाइट सेम है, हाइट सेम है, ऐसा करके बस टॉपिक को स्विच कर देते थे। सो वही फिजिक्स की गहराई होती है। चलिए कंसीडर करते हैं यहाँ पर the concept of Pascal's law. क्या कंसीडर करते हैं? कंसीडर करते हैं concept of Pascal's law. So Pascal's law काफी छोटा सा लॉ है, पर इसके applications दुनिया भर में इतने ज्यादा यूजफुल हैं, क्या ही बताऊं। मतलब इतना ज्यादा यूज है पास्कल लॉ का, आप इमेजिन भी नहीं कर सकते। लाइक एक सब्जेक्ट होता है, जो लोग मैकेनिक्स लेते हैं इंजीनियरिंग में, मैकेनिकल इंजीनियरिंग, ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग में जाते हैं, ऐसे छह छह यूनिट्स होते हैं बेसिकली सिर्फ पास्कल्स लॉ के ऊपर। आइए समझने का प्रयास करते हैं। सो पास्कल्स लॉ कहता है pressure applied on one point of liquid. Okay, अगर आप किसी एक पॉइंट पे लिक्विड के प्रेशर अप्लाई कर रहे हो, हर जगह पहुंच जाएगा। ओके, प्रेशर क्या हो जाएगा? प्रेशर हर जगह पहुंच जाएगा। That is the basic fundamental of the Pascal law. Okay, क्या प्रेशर सिर्फ एक जगह अप्लाई करो, पर प्रेशर होगा क्या? प्रेशर आपका यहाँ पर हर जगह पे पहुंच जाएगा। तो आइए थोड़ा सा यहाँ पर समझने का प्रयास करते हैं। सो एग्जाम्पल तौर पे यहाँ पर मैं थोड़ी सी फ्लूइड भर देता हूँ। ओके, सो यहाँ पर हम थोड़ा सा अलग सिनेरियो कंसीडर करते हैं। मैं यहाँ पर फ्लूइड, चलो भरी हुई फ्लूइड ले लेता हूँ यहाँ पर, और दो जगहों पे हम प्रेशर चेक करने का यहाँ पे प्रयास करते हैं। ओके, सो एक मैं कंसीडर करता हूँ, समझो इस हाइट पे, जहां पर ये मेरा बॉक्स एंड हो रहा है और साइमल्टेनियसली यहाँ पर भी मैं वही हाइट पे प्रेशर कंसीडर करने की कोशिश करता हूँ। तो अप्रोक्सीमेटली आप देख सकते हो प्रेशर यहाँ पर सेम है, राइट। मैं वहां पर ज्यादा नीचे गया हूँ क्या? हाँ, ओके, सो ठीक है, अप्रोक्स अप्रोक्स आप देख सकते हो मैं सिमिलर हाइट पे ही हूँ। ओके, सो यहाँ पर प्रेशर एग्जैक्टली यहाँ पर ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट सेम है। सो अब हम क्या करते हैं, अब हम इस पूरी लिक्विड से छेड़खानी करते हैं, बट हमें फील क्या होता है कि अगर मैं यहाँ पर थोड़ा कुछ पुट कर देता हूँ, यहाँ पर समझो मैं मास पुट कर देता हूँ, तो हमको क्या लगता है इधर ही मूवमेंट होगा, यहाँ तक कुछ पहुंचेगा ही नहीं, बरोबर। अब यहाँ से मैं कुछ ऐसा कैसा अपन रिवर में कुछ पत्थर वत्थर फेंकते हैं तो हमको कैसा फ्लो होता है कि यहाँ पर ही सब कुछ होगा जो चेंज होगा, यहाँ पर कुछ भी चेंज नहीं होगा, बट यही हमारी गलती है। पास्कल लॉ क्या कहता है, एक पॉइंट पे भी आप कुछ चीज चेंज करोगे ओवरऑल लिक्विड में चेंज होगा। तो यहाँ पर हम 250 केजी का मास डालते हैं, आप प्रेशर देखना दोनों जगह साइमल्टेनियसली यहाँ पर चेंज होगा। आप देख सकते हो प्रेशर यहाँ पर साइमल्टेनियसली चेंज हुआ। ओके, सो पहले मैंने अप्रॉक्स वैल्यूज दिए थे, अगर आपको चाहिए तो मैं फिक्स वैल्यूज लेके आपको दिखाता हूँ तो आपको एग्जैक्ट फील होगा। तो यहाँ पर 117.970 है, सो यहाँ पर हम इसको कंसीडर करते हैं 117.9798, राइट। सो मेरे हाथ स्टेबल नहीं है, सो 117.798, कम ऑन, ठीक है। सो सेम हाइट है एग्जैक्टली, सेंटीमीटर का भी फर्क नहीं है। अब देखो 250 के लिए केजी का यहाँ पर वेट डालते हैं, सो देखो साइमल्टेनियसली प्रेशर दोनों जगह पे चेंज हुआ। यहाँ पर हमें फील भी नहीं होता है, हमें क्या लगता है वो तो उधर है, आम कॉमन कॉमन मैन के लैंग्वेज में वही लगता है, बट अगर आप देखो मैं कितना भी वेट डालूं दोनों जगह साइमल्टेनियसली प्रेशर चेंज होगा। यानी यही कहता है पास्कल्स लॉ कि एक पॉइंट से तुम कुछ भी करो प्रेशर पूरे के पूरे लिक्विड में यहाँ पे ट्रांसफॉर्म होता है। प्रेशर क्या होता है, प्रेशर पूरे के पूरे लिक्विड में यहाँ पे ट्रांसफॉर्म होता है। उसी प्रकार से आप हाइट का भी अगर देखना चाहो तो देख सकते हो, यहाँ पर मैंने पूरा पानी भर दिया है, दोनों जगह पे सेम हाइट पे सेम प्रेशर होता है। पानी निकालूंगा तो भी क्या होगा, साइमल्टेनियसली प्रेशर यहाँ पर डिक्रीज होगा। सो ये तो वो है P is equals to the H rho G के यहाँ पे बराबर। और अगर पास्कल्स लॉ का आपको देखना है तो आपने ऐसा कुछ सिस्टम देखा होगा, अगर आप कार सर्विस कराने जाते हो, अगर आप बाइक सर्विस कराने जाते हो, तो बेसिकली एक जगह पे हमारी वहां पर खड़ी होती है, देन यहाँ पर कोई मैकेनिक ऐसा कुछ गोल घुमाता है यूजुअली, यहाँ कुछ ऐसा किक लगाता है एंड हमारी कार ऊपर चलती जाती है। तो ये एग्जैक्टली वही सिस्टम है। ऐसे सिस्टम्स को कहते हैं हाइड्रोलिक सिस्टम्स। क्या कहते हैं ऐसे सिस्टम्स को हम कहते हैं यहाँ पर हाइड्रोलिक सिस्टम्स। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि पूरा का पूरा प्रोसेस यहाँ पर आप यहाँ से पुश हो रहा है पिस्टन हमारा। पिस्टन का एरिया आप देख सकते हो यहाँ पर बहुत छोटा है, ये वाले पिस्टन का आप एरिया देख सकते हो यहाँ पर बहुत बड़ा है। यहाँ पर ऑयल के मदद से, जो हमारे गाड़ियों में ऑयल इस्तेमाल होते हैं, ये भी सिमिलर प्रकार का ही लुब्रिकेंट होता है, उसी के मदद से यहाँ पर हम प्रेशर को ट्रांसफर कर रहे हैं। बट पास्कल्स लॉ में फर्क ये होता है, एक जगह का एरिया हम छोटा लेते हैं, जो हम अफोर्ड कर सकें यूज करना, और दूसरे जगह का एरिया हम बढ़ा लेते हैं। सो आप इवेंचुअली देख सकते हो यहाँ पर हमारी पूरी की पूरी कार उसी प्रकार से यहाँ पर अपलिफ्ट हो जाती है। वापस से स्क्रू निकाल दें तो वो खुद ब खुद वहां से फॉल हो जाएगी। ओके, सो ये बेसिक सा यहाँ पर हमारा फंडा होता है। आइए समझने का हम प्रयास करते हैं पास्कल्स लॉ का थोड़ा सा और गहराई में। सो ये है हमारा हाइड्रोलिक लिफ्ट जो आपने अभी अभी देखा। सो कुछ भी नहीं है, एक कनेक्टेड सिस्टम है। क्या है? एक कनेक्टेड सिस्टम है। यहां पर एरिया छोटी है, A1 की एरिया छोटी होती है बहुत ज्यादा, A2 की एरिया बहुत ज्यादा बड़ी होती है। सो यहाँ पर मैं लिखूंगा A2 मेरा बहुत ज्यादा बड़ा होता है एज कंपेयर टू A1, ठीक है। यहाँ पर इनिशियली प्रेशर होगा P1, यहाँ पर इनिशियली प्रेशर होगा P2, okay, because ये अलग जगह पे, ये अलग जगह पे, बट अगर सेम हाइट पे देखें तो प्रेशर हमारा सेम ही होता है। एंड इवेंचुअली हम थोड़ा सा भी यहाँ पे जर्क मारते हैं तो पूरा का पूरा पास्कल लॉ के हिसाब से प्रेशर ट्रांसमिट होता है। सो यहाँ पर एक्सप्रेशन कैसा होता है कि P2 is equals to होगा मेरा फोर्स टू अपॉन में हो जाएगा यहाँ से एरिया टू, बरोबर है ना। F2 is equals to क्या हो जाएगा, F2 is equals to हो जाएगा, प्रेशर तो सेम है दोनों जगह because connected system है। कनेक्टेड सिस्टम में प्रेशर सेम होता है। कनेक्टेड सिस्टम में अगर प्रेशर अलग भी हो तो हाई प्रेशर से लो प्रेशर लिक्विड बह के प्रेशर सेम कर देती है। सो F2 is equals to हो जाएगा यहाँ पे P times of मेरा यहाँ पे A2 के बराबर। पर मुझे बताइए पहले वाले केस में फॉर्मूला क्या होगा? So P1 is equals to यहाँ पर होगा F1 upon में यहाँ पर A1 के बराबर। सो यही प्रेशर का एक्सप्रेशन मैं यहाँ पर पुट कर दूंगा। सो मुझे क्या मिलेगा? सो यहाँ से मुझे मिल जाएगा F1, यहाँ से मुझे मिल जाएगा A2 upon में यहाँ से A1 के बराबर। सो ये हो जाता है पास्कल्स लॉ का मेरा एक्सप्रेशन। ध्यान से देखो A2 छोटा है कि A2 बड़ा है? कम ऑन, ये जो A2 है छोटा है कि बड़ा है? सो ये A2 बहुत ज्यादा बड़ा है। A2 क्या है? A2 यहाँ पर बहुत ज्यादा बड़ा है, because यहाँ पे A2 बहुत ज्यादा बड़ा है, सो फोर्स टू मेरा खुद ब खुद बड़ा हो जाता है। सो F1 क्या है? F1 है छोटा फोर्स जो मैं ऐसे लगाऊंगा, किक लगा के या किसी चीज को गोल घुमा के। F1 है मेरा छोटा फोर्स, बट because F1 छोटा नंबर है पर मल्टीप्लाई A2 से हो रहा है जो कि बड़ा है बहुत ज्यादा, सो मेरा ऑटोमेटिकली F2 जो सेकंड ऑब्जेक्ट पे फोर्स है वो काफी ज्यादा यहाँ पे बड़ा हो जाता है। क्या हो जाता है? काफी ज्यादा यहाँ पे बड़ा हो जाता है। उसी प्रकार से सेम सिस्टम सेम एनालॉजी हमारी यहाँ पर भी फॉलो होती है। यही फॉर्मूला मैं लिख दूंगा, F2 is equals to क्या होता है? होता है यहाँ से F1 times of A2 divided by यहाँ से A1 के बराबर। सेम एनालॉजी हमारी यहाँ पर होगी। जो हम कार में ब्रेक लगाते हैं, कार की ब्रेक की एरिया इतनी ही होती है, छोटी सी, राइट। एरिया वहां पर बहुत छोटा होता है। इवन जो उसका पिस्टन होता है, पिस्टन का एरिया भी बहुत ज्यादा छोटा होता है, बट वही जब आगे जाके इंजन में जाता है तो वहां पर सिस्टम हमारा बहुत बड़ा हो जाता है। सो F1 क्या है? F1 मेरा वो फोर्स है मेरे पांव का जिससे मैंने ब्रेक लगाया था।
ए टू क्या है? मेरे स्लेव सिलेंडर, जो कि इंजन के अंदर सिलेंडर होते हैं बेसिकली, उनका एरिया जो कि ज्यादा होता है, सो इतना ज्यादा होता है कि मेरी पूरी की पूरी कार रुकने में मदद हो जाती है। एफ टू इतना बड़ा हो जाता है कि कार को, चलती हुई गाड़ी को ब्रेक लग जाती है मेरे छोटे से पांव के प्रेस करने पे। ओके, सो इसको हम कहते हैं हाइड्रोलिक ब्रेक का कॉन्सेप्ट। क्या कहते हैं इस कॉन्सेप्ट को? हम कहते हैं हाइड्रोलिक ब्रेक का कॉन्सेप्ट। फाइनली यहाँ पर हमारे प्रेशर का डिस्कस करते हैं, last part, measurement of pressure. So measurement of pressure, pressure हम अलग-अलग प्रकार से मेजर करते हैं। कभी हम ब्लड प्रेशर मेजर करते हैं, कभी हम गाड़ी के टायर का प्रेशर मेजर करते हैं, कभी हम क्या मेजर करते हैं। ऐसा करते करते प्रेशर अलग-अलग वेज से मेजर होता है, अलग-अलग यूनिट से मेजर होता है। बट यहाँ पर हम किस प्रेशर मेजरमेंट की बात कर रहे हैं? यहाँ पर हम बात कर रहे हैं एटमॉस्फेरिक प्रेशर मेजर कर रहे हैं। क्या मेजर करने की बात कर रहे हैं? एटमॉस्फेरिक प्रेशर मेजर करने की। यूट्यूब पे जब से शॉर्ट्स लॉन्च हुए हैं, जो भी फिजिक्स के चैनल्स हैं, जो भी साइंस के चैनल्स हैं, मैं गारंटी दे सकता हूं अगर सौ शॉर्ट्स डलते हैं तो पचास शॉर्ट्स बस यही रहते हैं, वैक्यूम क्रिएट करना, प्रेशर क्रिएट करना, एयर सक करना, बलून उड़ाना, ग्लास चिपकाना। तो आपने ऑलरेडी मेरे हिसाब से सौ चीजें तो देख ली होंगी। सो यहाँ पर भी हम कुछ ऐसा ही इस्तेमाल करेंगे जो कि होता है concept of mercury barometer. Okay, so mercury barometer में हम क्या करते हैं? मर्क्यूरी बैरोमीटर का दूसरा नाम होता है टॉरिसिली। क्या नाम होता है? यहाँ पर दूसरा नाम हो जाता है टॉरिसिली। सो उसको टॉरिसिली इस एक्सपेरिमेंट करके भी कहा जाता है। सो ध्यान देना इस वर्ड के ऊपर भी। ओके, सो बेसिकली हम क्या करते हैं, हम लोग एक टेस्ट ट्यूब लेते हैं। ओके, टेस्ट ट्यूब में पूरा मर्क्यूरी भरते हैं और उसको ऊपर से सील रखते हैं। क्या करते हैं, टेस्ट ट्यूब लेते हैं, उसमें पूरा मर्क्यूरी रहेगा, पूरा ऐसा एक सेंटीमीटर, आधा सेंटीमीटर, एक मिलीमीटर का भी जगह खाली नहीं होगा, पूरा ऐसा मर्क्यूरी रहेगा हमारा। ओके, टेस्ट ट्यूब में। और क्या करते हैं, फिर दूसरे बीकर में हम उसको ऐसा जाके ड्रॉप कर देते हैं। ओके, सो बेसिकली हम ऐसे ड्रॉप करते हैं कि अंदर एयर कुछ भी नहीं घुसे। सो पहले मेरे पास क्या था, पहले मेरे पास यहाँ पर पूरा का पूरा बीकर है, पूरा का पूरा टेस्ट ट्यूब है जिसके अंदर पूरा का पूरा मर्क्यूरी यहाँ पर लोडेड है, राइट, पूरा का पूरा मर्क्यूरी यहाँ पर लोडेड है। ये मैंने उसको मेरे थंब से पकड़ा था। कहाँ से पकड़ा था? मैंने उसको ऐसे थंब से पकड़ा था। फिर हम क्या करते हैं, इसको यहाँ से उल्टा करके छोड़ देते हैं ताकि मर्क्यूरी पहले से ही कुछ पड़ी है और मेरे टेस्ट ट्यूब की मर्क्यूरी भी यहाँ पर आ जाए। सो बेसिकली हम क्या ऑब्जर्व करते हैं कि इतना सब केयरफुली करने के बाद भी यहाँ पर हाइट में ड्रॉप हो जाता है। क्या हो जाता है यहाँ पर? हाइट में ड्रॉप हो जाता है। ओके, सो ये हाइट में जो ड्रॉप हुआ, मैंने एयर तो घुसने नहीं दी, सील पैक रखा था, यहाँ पर भी सील पैक रखा था और इधर भी मर्क्यूरी के अंदर जाके अपना हाथ रिलीज किया। सो एयर नहीं घुसी है तो ये क्या है, ये है वैक्यूम। और ये अपरेटस because टॉरिसिली ने ऑब्जर्व किया था तो उसको हम कहते हैं टॉरिसिलीस वैक्यूम। क्या कहते हैं? टॉरिसिलीस यहाँ पर वैक्यूम। ओके, सो ये हो जाता है टॉरिसिलीस का हमारा वैक्यूम। अब लगाते हैं इसमें इक्वेशन। ये जो एक्चुअल एक्सपेरिमेंट हुआ था, एक्चुअल एक्सपेरिमेंट बहुत लंबा अपरेटस होता था। ओके, बहुत लंबा अपरेटस, लाइक ये मैं एंशिएंट इस वजह से दिखा रहा हूं ताकि आपको हाइट याद हो। क्या लगता है इसका हाइट कितना होगा? इतना होगा टेस्ट ट्यूब, इतना होगा, इतना होगा। सो टेस्ट ट्यूब असल में था एक मीटर का। कितना था टेस्ट ट्यूब असल में था? एक मीटर का। एक मीटर का मतलब होता है सौ सेंटीमीटर का टेस्ट ट्यूब था। ओके, हंड्रेड सेंटीमीटर का टेस्ट ट्यूब था। इस वजह से मैं आपको पुराने इतने बड़े बड़े इमेजेस यहाँ पर दिखा रहा हूँ। और ये ठीक है, चलो बस इतना ही बताता हूँ। सो आते हैं बेसिकली यहाँ पर अब इक्वेशंस पे, है ना। सो बेसिकली सी यहाँ पर जो है और यहाँ पर भी सी ही नाम दिया है, तो ये तो एटमॉस्फेयर के साथ कांटेक्ट में है, तो पीसी किसके बराबर होगा? पीसी यहाँ पर बराबर हो जाएगा मेरे एटमॉस्फेरिक प्रेशर P0 के बराबर। किसके बराबर हो जाएगा? पीसी बराबर हो जाएगा मेरे एटमॉस्फेरिक प्रेशर P0 के बराबर। बी और सी सेम हाइट पे हैं, तो सेम हाइट पे प्रेशर क्या होता है? सेम हाइट पे प्रेशर सेम होता है। सो जो पीबी पे प्रेशर होगा वही प्रेशर हो जाएगा यहाँ से मेरा पीसी के बराबर। हमने अभी अभी इतने प्रेशर के डेरिवेशंस किए जहां से मुझे पता है लोअर पॉइंट का प्रेशर is equal to होता है अपर पॉइंट का प्रेशर प्लस एच रो जी के बराबर। मुझे बताइए वैक्यूम में प्रेशर क्या होता है? सो वैक्यूम का प्रेशर होता है जीरो के बराबर। सो ये क्या हो जाएगा? ये यहाँ से हो जाएगा जीरो के बराबर। और पीबी कितना है? सो पीबी यहाँ पर बराबर है पीसी के। पीसी किसके बराबर है? बराबर है पी जीरो के। सो यहाँ पर हो जाएगा P zero is equal to H rho g के बराबर। क्या मैं हाइट मेजर कर सकता हूँ? वैक्यूम जो मर्क्यूरी मेरा पेंडिंग है, यस कर सकते हैं। क्या डेंसिटी मेजर कर सकता हूं मर्क्यूरी की? यस कर सकते हैं। क्या ग्रेविटी मेजर कर सकता हूं? यस कर सकते हैं। तो बेसिकली इस प्रकार से एटमॉस्फेरिक प्रेशर मुझे यहां से मिल जाता है। उसी प्रकार से दूसरा सेटअप हो जाता है ओपन ट्यूब मेमो, मैनोमीटर का, जिसमें अगेन हम सेम यूज करते हैं lower pressure is equal to the upper pressure plus H rho g के बराबर। ध्यान से देखो, ए मेरा एटमॉस्फेयर को एक्सपोज्ड है, सो जितना प्रेशर ए पे होगा वो बराबर होगा एटमॉस्फेरिक प्रेशर के यहां से बराबर। चलिए, बी और सी सेम हाइट पे है, सो because B और सी सेम हाइट पे है, सो दोनों का प्रेशर सेम होगा, because दोनों की हाइट यहां से सेम है। पास्कल ने क्या कहा था? पास्कल ने कहा था अगर आप इनक्लोज्ड सेटअप में हो तो आपका सेम ही फ्लूइड्स में प्रेशर फ्लो होता है, राइट। इनक्लोज सेटअप में अगर आप हो सो बेसिकली आपका प्रेशर वही ट्रांसमिट होता है। तो यहाँ से लिक्विड अगर ऊपर आना भी चाहे तो पीसी और पीडी का प्रेशर सेम होगा because of the Pascal's law. तो अगर आप यहाँ पर ध्यान से देखो सो पीसी और पीडी का प्रेशर भी यहाँ पर सेम है, यानी जितना प्रेशर बी पे है ओके उतना ही प्रेशर सी पे है, उतना ही प्रेशर यहाँ पे डी पे है। सो फिर इसको मैं नाम दे देता हूं यहाँ से सिंपली मैं एक पी के बराबर। क्या नाम देता हूं यहाँ पर? नाम देता हूं मैं पी के बराबर। सो P is equal to कितना हो जाएगा? ये है atmospheric pressure plus H rho g के बराबर। बोलो मैनोमीटर का प्रेशर मैं मेजर कर सकता हूँ, बरोबर, क्योंकि मेरा ही अपरेटस है। हाइट यहाँ से मैं मेजर कर सकता हूँ फ्लूइड्स की, डेंसिटी मुझे पता होगा। यहाँ पर लो डेंसिटी फ्लूइड्स का इस्तेमाल करते हैं ताकि स्मूथ फ्लो हो, सो वो भी मेजर कर सकता हूँ। तो यहाँ से मुझे ये एक्सप्रेशन मिल सकता है। सो ये हो जाता है हमारा यहाँ पर फाइनल एक्सप्रेशन।
इसी प्रकार से हमारा यहाँ पर प्रेशर का पार्ट हो जाता है समाप्त। सो प्रेशर का पार्ट यूजुअली फील कम होता है, इस वजह से मैंने काफी एक्स्ट्रा चीजें बताने की यहाँ पर कोशिश की जिससे आपको रट्टा नहीं मारना पड़े। तो I hope gauge pressure, absolute pressure, atmospheric pressure and वगैरह वगैरह चीजें आपको अच्छे से कवर हुई होंगी। स्टार्ट करते हैं हमारे चैप्टर का दूसरा पार्ट जिसका नाम है यहाँ पर surface tension. So let's talk about surface tension. बात करते हैं यहाँ पर सरफेस टेंशन के बारे में। काफी सा क्यूट सा पार्ट है, काफी मजेदार पार्ट है, फिजिक्स का फील आता है। प्रेशर में यूजुअली फिजिक्स का फील चला जाता है because pressure हमें गैसेस दिखती नहीं है, लिक्विड के मॉलिक्यूल्स दिखते नहीं है, बट सरफेस टेंशन कहीं ना कहीं प्रैक्टिकलिटी से काफी ज्यादा वैल्यू होल्ड करता है। सो सरफेस टेंशन किसकी प्रॉपर्टी है? पहले जो हमने पार्ट पढ़ा वो लिक्विड्स एंड गैसेस दोनों का था, बट सरफेस टेंशन सिर्फ और सिर्फ हमारी यहाँ पर लिक्विड्स की प्रॉपर्टी है। किसकी प्रॉपर्टी है? सिर्फ और सिर्फ लिक्विड्स में ऑब्जर्व किया जाता है। क्या किया जाता है? लिक्विड्स में यहाँ पर ऑब्जर्व किया जाता है। एंड रीजन वही है इंटरमोलिकुलर फोर्सेस, जहां से हमने लेक्चर की हमारे शुरुआत की थी। अब यहाँ पर इंटरमोलिकुलर फोर्सेस हमने पहले तो कहा था कि सिर्फ एग्जिस्ट करते हैं और मैटर करते हैं, बट इंटरमोलिकुलर फोर्सेस हो जाते हैं यहाँ पर दो प्रकार के, जिसमें से सबसे पहला टाइप यहाँ पर हो जाता है एडहेसिव फोर्स और दूसरा हो जाता है यहाँ पर cohesive force. Okay, so adhesive and cohesive force यहाँ पर दो टाइप हो जाते हैं। अब नाम बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा सिमिलर है, एडहेसिव कोहेसिव, एडहेसिव कोहेसिव, तो स्टूडेंट्स को क्या होता है, कंफ्यूजन होता है। आप लोगों को डेफिनेशन पता होगा because of one shot they one shot देखने आए हैं, बट स्टिल कंफ्यूजन रहता है, याद नहीं रहता है। तो मैं आपको बता दूं, एडहेसिव फोर्स याद करने के लिए याद कीजिए सीधा फेविकॉल को। ओके, ऐसा लिखा रहता है फेविकॉल में कि सिंथेटिक एडहेसिव, राइट। फेविस्टिक में भी ऐसा लिखा रहता है कि एडहेसिव मटेरियल। अगर आपने अच्छे से लेबल्स या ब्रांड का कुछ पढ़ा हो तो ऐसा एडहेसिव एडहेसिव वर्ड यूज किया जाता है। तो अब मुझे बताइए फेविकॉल किस चीज में काम आता है? कम ऑन, फेविकॉल कब काम आता है? जब हम दो चीजों को चिपकाते हैं। क्या करते हैं हम? दो चीजों को चिपकाते हैं। सो बेसिकली जब हम दो चीजों को चिपकाते हैं, समझो ये मेरे पास एक दीवार है, ओके, सो एक है मेरे पास यहाँ पर वॉल। वॉल पे क्या करते हैं? वॉल पे हम कोई चीज स्टिक करना चाहते हैं। सो बेसिकली कितने सब्सटेंस हो गए यहाँ पर? हमारे दो सब्सटेंस हो गए। तो बेसिकली इस वजह से एडहेसिव फोर्स कौन सा फोर्स होता है? एडहेसिव फोर्स होता है जो यूज करते हैं हम दो डिफरेंट मॉलिक्यूल्स को चिपकाने के लिए। कब यूज करते हैं एडहेसिव फोर्स? एडहेसिव फोर्स का डेफिनेशन क्या है? एडहेसिव फोर्स का डेफिनेशन है force of attraction between the molecules of different substances. Okay, जब दो अलग-अलग सब्सटेंसेस का इस्तेमाल हो तब हम कहते हैं एडहेसिव फोर्स है। जैसे पेपर और स्टिकर चिपकाया, फेविकॉल और लकड़ी चिपकाई, लिक्विड और ग्लास के बीच में कुछ इंटरेक्शन किया, डिफरेंसेस हैं। क्या है यहाँ पर? डिफरेंसेस हैं। अब कोई ना कोई होगा बोलेगा सर फेविकॉल हम तभी तो तभी भी तो यूज करते हैं जब एक ही सब्सटेंस मेरा टूट जाए। अगर कांच है, कांच टूट गया, मैं दो कांच के पीसेस को एग्जांपल दे रहा हूं, फेविकॉल से चिपकाने का कोशिश करूं तो भी आप कंसीडर करो फेविकॉल खुद भी एक सब्सटेंस है और ग्लास एक सब्सटेंस है। अगेन देखो दो डिफरेंट सब्सटेंसेस हो गए। ओके, सो ये हो जाता है हमारा बेसिक्स ऑफ फंडा ऑन the adhesive forces. बात करते हैं यहाँ पर थोड़ा सा कोहेसिव फोर्सेस के बारे में। So cohesive force obviously opposite रहेगा। कोहेसिव फोर्स एग्जिस्ट करता है the force of attraction between the molecules of the same substance. यहाँ पर सब्सटेंस क्या होता है? सब्सटेंस हमारा सेम सब्सटेंस होता है। ओके, सो सेम सब्सटेंस जैसे अब अगर मैं एक पानी का ग्लास कंसीडर करता हूं, बोलो पानी के ग्लास के अंदर क्या है? सो, पानी के ग्लास के अंदर है लिक्विड के मॉलिक्यूल्स। क्या है लिक्विड के मॉलिक्यूल्स? सारे के सारे एक ही लिक्विड के मॉलिक्यूल्स हैं। अगर मैंने पानी लिया है तो सब एच टू ओ के ही मॉलिक्यूल्स वहां पर प्रेजेंट होंगे। सो, उनके बीच का जो फोर्स होता है that is basically the cohesive force. पानी यहाँ पर मेरा पड़ा है, बट पानी आप ध्यान से देखो साइड्स में, अगर आप पानी को साइड्स में देखोगे तो पानी जब साइड्स में है तो वो सॉलिड से कांटेक्ट में है। सो बेसिकली वो जो फोर्स होगा साइड्स वाले मॉलिक्यूल्स के लिए वो हो जाएगा एडहेसिव फोर्स, because solid और लिक्विड आपस में कांटेक्ट में है। बट जो मॉलिक्यूल्स अंदर बैठे हैं जिनका सॉलिड से कोई कनेक्शन नहीं है उनके ऊपर सिर्फ और सिर्फ एग्जिस्ट करेगा cohesive force, because cohesive force exist करता है सेम सब्सटेंसेस में। कहाँ एग्जिस्ट करता है? सेम सब्सटेंसेस में एग्जिस्ट करता है। इसके बाद आ जाते हैं यहाँ पर कुछ definitions, range of forces, sphere of influence, as well as यहाँ पर सरफेस फिल्म। सरफेस फिल्म का तो पता नहीं टेक्स्ट बुक में क्या लिखा है, मीनिंग काफी ज्यादा अलग वे में उन्होंने देने का कोशिश किया है, इस वजह से सरफेस फिल्म का तो मैंने यहाँ पर डेफिनेशन दूसरा वाला लिखा है, आप दूसरे बुक्स में चेकआउट कर सकते हो, यही डेफिनेशन फॉलो होता है। आइए थोड़ा सा यहाँ पर प्रोसेस समझना चालू करते हैं कि ये सब टर्म्स आखिर कहना क्या चाहते हैं। सो कंसीडर करते हैं यहाँ पर आपके क्लास का टॉपर बैठने वाला है, इस कुर्सी पे आपके क्लास का यहाँ पर टॉपर बैठने वाला है और आप लोगों को एग्जाम में कहीं भी बैठ सकते हो। ओके, कॉलेज एग्जाम्स में कई बार ऐसा होता है कि आप कहीं भी बैठ सकते हो, प्रीलिम्स में ऐसा नहीं होता है यूजुअली, बट ऐसा होता है कि चलो क्लास टेस्ट है, आप कहीं भी बैठ सकते हो। तो बेसिकली अगर यहाँ पर आपका टॉपर बैठने वाला है तो बोलो आपका फर्स्ट प्रेफरेंस क्या होगा? First preference most of the students का होगा कि उसके पीछे बैठे, बरोबर। क्या प्रेफरेंस होगा कि यार इसके पीछे बैठ जाते हैं, अगर पीछे नहीं तो कोई बोलेगा चलो साइड में बैठते हैं, अगर साइड में नहीं तो कोई, कोई बोलेगा ये साइड बैठते हैं, कोई बोलेगा मेरी दूर की नजर स्ट्रांग है सो मैं इस तरफ बैठूंगा, क्रॉस में देखूंगा, कोई बोलेगा मैं यहां से बैठूंगा तो सीटी बजा के उसको बुला लूंगा, और कोई ना कोई बोलेगा मेरे में स्किल्स हैं कि मैं ऐसे पीछे देख देख के ऐसा लिख सकूं, तो बेसिकली वो बंदा यहाँ बैठेगा। इस प्रकार से अगर आप ध्यान से देखो टॉपर के आसपास जो कुछ ही प्रकार के लोग हैं जो फायदा उठा सकते हैं, राइट, है ना, कुछ प्रकार के ही लोग हैं जो उसके आसपास घेरे हुए हैं, वही लोग फायदा उठा सकते हैं। यहाँ जो बैठा है, यहाँ जो बैठा है, यहाँ जो बैठा है, वो एमसीक्यूज के सिवाय कुछ भी यहाँ पर फायदा नहीं ले सकता है टॉपर का, राइट, है ना। सो, उसी प्रकार से लिक्विड के अंदर जो मॉलिक्यूल्स होते हैं, ओके, लिक्विड के अंदर जो मॉलिक्यूल्स होते हैं, जो उनके बीच में इंटरेक्शंस होते हैं, तो सारे मॉलिक्यूल्स एक दूसरे से इंटरेक्ट नहीं कर सकते हैं। ओके, जैसे अभी यहाँ पर अभी एक लिक्विड के अंदर क्या होगा, अगर मैं कंसीडर करना चाहूं तो बेसिकली ये लिक्विड के अंदर नहीं नहीं करके करोड़ों खरबों अरबों में मॉलिक्यूल्स होंगे, because आपको पता है एक मोल में ten raise to twenty three molecules होते हैं। तो ये तो पानी का ग्लास है, तो इसमें तो हर जगह मॉलिक्यूल्स मॉलिक्यूल्स ऐसे भराव होगा पूरा, राइट, है ना, पूरा का पूरा क्या होगा, पूरा का पूरा यहाँ पर भराव होगा। पर मुझे बताइए इस मॉलिक्यूल से ये वाले मॉलिक्यूल्स इंटरेक्ट कर सकते हैं क्या? सो आंसर है नहीं, राइट, because वो दूर हो गए। क्या हो गए? वो बहुत ज्यादा दूर हो गए। तो उसी प्रकार से एक लिक्विड मॉलिक्यूल से एक लिमिटेड रेंज के मॉलिक्यूल्स ही कुछ ना कुछ कनेक्शन बना सकते हैं। ओके, यानी पर्टिकुलर यहाँ पर रेंज होती है। एग्जाम्पल तौर पे मेरे पास एक मैग्नेट है, बरोबर, आपके पास एक मैग्नेट है, बोलो हम दोनों का मैग्नेट एक दूसरे को अट्रैक्ट करेगा या रिपेल करेगा? आंसर है कुछ भी नहीं करेगा। <laughs> बिकॉज अगर मेरे पास एक मैग्नेट है, यहाँ पे पड़ा है मैग्नेट, सो दूसरा मैग्नेट मुझे इसी के रेंज में रखना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा? मुझे इसी के रेंज में रखना पड़ेगा, तभी अट्रैक्शन या रिपल्शन शो होगा। सो उसी प्रकार से यहाँ पर भी हम देखते हैं कि हो जाती है range of molecular forces, the maximum distance from a molecule. Okay, the maximum distance जहां तक मेरा मॉलिक्यूलर फोर्स इफेक्टिव है उसको हम कहते हैं रेंज ऑफ मॉलिक्यूलर फोर्स। क्या कहते हैं उसको? हम कहते हैं रेंज ऑफ मॉलिक्यूलर फोर्स। और ये रेंज अप्रोक्सीमेटली लाई करती है ten raise to minus nine metre तक। मतलब आप समझ सकते हो कितनी ज्यादा छोटी हो गई है ना। So ten raise to minus nine metre तक एक मॉलिक्यूल दूसरे मॉलिक्यूल तक अपना इन्फ्लुएंस बना सकता है, अपना cohesive force, the force of attraction को मेंटेन कर सकता है ten raise to minus nine metres तक। ओके, सो उसी प्रकार से ten raise to minus nine metre तक अगर ये वाला मॉलिक्यूल इन्फ्लुएंस कर सकता है तो ये वाला मॉलिक्यूल बोलेगा मैं भी करूंगा, बरोबर, ये वाला मॉलिक्यूल बोलेगा मैं भी करूंगा, ये वाला मॉलिक्यूल बोलेगा मैं भी कॉपी करूंगा, मैं भी इससे बात करूंगा, मैं भी टॉपर से बात करूंगा। ऐसा करते करते बोलो आसपास में क्या बन गया है, कम ऑन, सो आसपास में यहाँ पर स्फीयर बन गया है। तो यही ten raise to minus nine को रेडियस रखते हुए, क्या कहा मैंने, ten raise to minus nine metre जो रेंज है उसको रेडियस अगर हम बनाते हुए मॉलिक्यूल्स को प्लॉट करते जाएं तो हमारे पास बन जाता है स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस। क्या बन जाता है, बन जाता है स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस। तो एक इमेजिनरी स्फीयर जिसमें मॉलिक्यूल सारे के सारे वही हैं जिनका रेडियस मॉलिक्यूलर रेंज के बराबर है, उसको हम कहते हैं यहाँ पर sphere of influence. Basically I hope आपको ये एग्जांपल से अच्छे तरीके से यहाँ पर समझ गया होगा। बात करते हैं सरफेस फिल्म के बारे में। टेक्स्ट बुक में थोड़ा सा शीयर स्ट्रेस पता नहीं क्या क्या बोला है, बट सरफेस फिल्म बेसिकली होता है आपका top layer of the liquid. क्या होता है, top layer of the liquid. Okay, so top layer of the liquid आपका हो जाता है यहाँ पर सरफेस फिल्म। उसको भी समझने का थोड़ा सा तरीका होता है, आइए समझने का हम प्रयास करते हैं कि कैसे हम सरफेस फिल्म को यहाँ पर एनालिसिस कर सकते हैं, टॉप लेयर को हम कैसे कंसीडर कर सकते हैं। चलिए, सो अगर मैं टॉप लेयर की यहाँ पर बात करता हूं तो मुझे पता है, मुझे क्या पता है, मुझे बेसिकली पता है कि एक स्फीयर में आसपास बना सकता हूं जिसमें कोहेसिव फोर्स एग्जिस्ट करेगा, बट अगर जो मॉलिक्यूल्स मेरे टॉप लेयर में प्रेजेंट हैं, एकदम ऊपर पड़े हैं जो मेरे मॉलिक्यूल्स, वो उसके लिए पूरा स्फीयर वैलिड ही नहीं होगा। बोलो एग्री करते हो क्या? <clears throat> कम ऑन, पूरा स्फीयर वहां पर वैलिड ही नहीं होगा because वहां पर क्या है, वहां पर एयर के मॉलिक्यूल्स भी प्रेजेंट हैं, राइट, और एयर के मॉलिक्यूल्स एडहेसिव फोर्स में आ गए because difference आ गया दोनों के बीच में। सो बेसिकली यहाँ पर क्या होता है, आधा स्फीयर मेरा वैलिड होता है। क्या होता है, मेरा आधा स्फीयर यहाँ पर वैलिड होता है। उसी प्रकार से यहाँ पर अगर मैं मॉलिक्यूल लूं और पूरा स्फीयर बनाने की कोशिश करूं, सो अगेन यहाँ पर पूरा स्फीयर बनाने का कोशिश करूंगा तो यहाँ पर क्या होगा, सिर्फ आधा स्फीयर ही मेरा वैलिड होगा, राइट, है ना। सो उसी प्रकार से अगर ये जो आधा स्फीयर है, ओके, उसी प्रकार से ये जो आधा स्फीयर है, अगर यहां से मैं इसको ज्वाइन कर दूं, है ना, इसको क्या कर दूं, पूरे के पूरे को यहां पर मैं ज्वाइन कर दूं, जो आधे आधे स्फीयर्स मुझे मिलेंगे थ्रू आउट द सरफेस, अगर इनके यहां से मैं एक टेंजेंट बना दूं तो ये टेंजेंट और अपर सरफेस का जो लेयर है इसको हम कहते हैं सरफेस फिल्म। क्या कहते हैं, इस लेयर को हम कहते हैं सरफेस फिल्म। तो ये भी हो जाता है आपका यहाँ पर दूसरा डेफिनेशन। क्या हो जाता है, ये हो जाता है आपका यहाँ पर दूसरा डेफिनेशन। तो सरफेस फिल्म की थिकनेस कितनी होती है, सरफेस फिल्म की थिकनेस होती है हमारी मॉलिक्यूलर रेंज के बराबर। कितनी हो जाती है, मॉलिक्यूलर रेंज के बराबर, या फिर आप कह सकते हो रेडियस के बराबर, जो आपको कहना है कह सकते हो। बेसिकली इस डायग्राम से आप समझ गए ना कि कैसा स्फीयर बन रहा है, तो आपको जिस वे में परसीव करना है आप चीजों को यहां से परसीव कर सकते हो। ओके, सो ये हो जाता है हमारा यहाँ से बेसिक्स का पार्ट। अब स्टार्ट करते हैं finally topic surface tension on the basis of molecular theory.
चलिए, सो बेसिकली यहाँ पर क्या करते हैं, हम कंसीडर करते हैं पानी का सरफेस। क्या कंसीडर करते हैं, कंसीडर करते हैं यहाँ पर हम पानी का सरफेस, और इस सरफेस में हम क्या करते हैं, ये सरफेस में हम तीन जगहों पे मॉलिक्यूल्स को कंसीडर करते हैं। क्या करते हैं हम, तीन जगहों पे मॉलिक्यूल्स को कंसीडर करते हैं। एक हम कंसीडर करते हैं डीप इनसाइड द लिक्विड, पानी के अंदर गहराई में। एक हम कंसीडर करते हैं on the free surface of the liquid, so यहाँ पर हम कंसीडर कर लेते हैं on the free surface of the liquid, और दूसरा हम कंसीडर करते हैं just below the free surface, okay, just below the surface film या फिर just below the free surface हम यहाँ पर कंसीडर करते हैं। सो तीन जगहों पे हम क्या करते हैं, तीन जगहों पे हम मॉलिक्यूल्स को यहाँ पर कंसीडर करते हैं। ओके, चलिए पहले पहले बात करते हैं जो मॉलिक्यूल मेरा काफी ज्यादा अंदर है, the molecule which is deep inside the liquid. So obviously बात है ये इतना ज्यादा अंदर है कि आसपास में क्या होगा, आसपास में इसके यहाँ पर मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट होंगे, यहाँ पर मॉलिक्यूल प्रेजेंट होगा, यहाँ पर मॉलिक्यूल प्रेजेंट होगा। सो बेसिकली ये वाला मॉलिक्यूल उसको अपने तरफ अट्रैक्ट करेगा, बोलेगा चल मेरे पास आ, ये बोलेगा चल यहाँ पर आ, ये बोलेगा चल यहाँ पर आ। पर मुझे बताइए इसके आसपास तो हर जगह मॉलिक्यूल्स ही मॉलिक्यूल्स होंगे ना, है ना। इसके आसपास क्या होगा, इसके आसपास हर जगह यहाँ पर मॉलिक्यूल्स ही मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट होंगे। सो इवेंचुअली क्या हो जाएगा, इवेंचुअली यहाँ पर इक्वल एंड ऑपोजिट फोर्सेस के वजह से क्या हो जाएगा, इक्वल एंड ऑपोजिट फोर्सेस के वजह से यहाँ पर हमारे सारे फोर्सेस यहाँ पर जीरो हो जाएंगे। बिकॉज यहाँ वाला मॉलिक्यूल बोलेगा चल इस तरफ आ जा, तो ये फोर्स मारेगा इस तरफ, नीचे वाला मॉलिक्यूल बोलेगा मेरे साथ आ जा। टॉपर को कौन नहीं बुलाएगा अपने पास, राइट। टॉपर को हर स्टूडेंट बोलेगा चल चल मेरा दोस्त बन, चल चल मेरा दोस्त बन। तो उसी प्रकार से क्या हो जाएगा, सारे फोर्सेस यहाँ पर हो जाएंगे इक्वल एंड ऑपोजिट, और नेट फोर्स कितना हो जाएगा, नेट फोर्स यहाँ से हो जाएगा हमारा जीरो के बराबर। नेट फोर्स कितना हो जाएगा, नेट फोर्स यहाँ पर हो जाएगा जीरो के बराबर। Okay, so because net force zero के बराबर हो जाएगा तो यहाँ पर आ, कोई भी फोर्स एग्जिस्ट, अनबैलेंस फोर्स यहाँ पे एग्जिस्ट नहीं करेगा। इस वजह से दो चीजें होती हैं यहाँ पर, क्या होती है यहाँ पर इस मॉलिक्यूल के लिए दो चीजें होती हैं। पहला पहला तो नेट फोर्स जीरो के बराबर होता है, दूसरा यहाँ पर पोटेंशियल एनर्जी हो जाती है मिनिमम। क्या हो जाती है, पोटेंशियल एनर्जी हो जाती है मिनिमम। जिन लोगों को नहीं पता है पोटेंशियल एनर्जी कब अराइज होती है, पोटेंशियल एनर्जी तब अराइज होती है जब आप इंटरेक्शंस करो। Okay, kinetic theory of gases में भी हमने पोटेंशियल एनर्जी को जीरो माना है, राइट। ओके, वहां पर भी एक रीजन है, बट यहाँ पर तो इंदर अंदर वाले इनर वाले सरफेस में जो मॉलिक्यूल है उसके लिए पोटेंशियल एनर्जी हो जाती है मिनिमम। चलिए कंसीडर करते हैं ये वाला मॉलिक्यूल जो जस्ट बिलो द सरफेस है, तो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर भी मैं एक स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस बनाने का कोशिश करता हूं। अब यहाँ पर स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस बना तो दिया है मैंने, बट प्रॉब्लम क्या है यहाँ पर कि आधे से आधा तो यहाँ पर हमारा एयर के मॉलिक्यूल्स हैं, राइट। आधे मॉलिक्यूल्स क्या है, आधे मॉलिक्यूल्स यहाँ पे एयर के मॉलिक्यूल्स हैं। अब एयर के मॉलिक्यूल्स एग्जिस्ट तो करते हैं बट उनके वजह से कुछ फील नहीं होता है। ओके, एयर के मॉलिक्यूल्स एग्जिस्ट करते हैं बट उनके वजह से कुछ भी हमें फील नहीं होता है। उसके दो रीजंस हैं। पहला पहला रीजन है, आप लोगों ने देखा कि गैस के मॉलिक्यूल्स बहुत ज्यादा दूर दूर प्रेजेंट होते हैं, राइट, है ना। गैस के मॉलिक्यूल्स बहुत ज्यादा दूर दूर प्रेजेंट होते हैं, इतना ज्यादा नजदीक होते ही नहीं है। ये लोग एकदम यूनिटी वाले होते हैं, इनमें यूनिटी होती नहीं है, ये खुद इतना दूर दूर प्रेजेंट होते हैं। तो बेसिकली मॉलिक्यूल्स का जो नंबर होता है वो बहुत ज्यादा कम होता है। ओके, मॉलिक्यूल्स का नंबर क्या होता है? मॉलिक्यूल्स का नंबर यहाँ पर बहुत ज्यादा कम होता है। सेकंड चीज यहाँ पर हो जाती है पॉपुलेशन। फर्स्ट चीज यहाँ पर मैं लिख सकता हूँ पॉपुलेशन। सेकंड चीज यहाँ पर क्या होती है? डेंसिटी होती ही नहीं है एयर मॉलिक्यूल्स की as compare to the water. Okay, अगर आप डेंसिटी कंपेयर करोगे एयर की एज कंपेयर टू वाटर, आपको रियलाइज होगा वाटर की डेंसिटी बहुत ज्यादा होती है एज कंपेयर टू एयर। अगर मैं आपके मुंह पे, आपके एग्जैक्टली आंख पे ऐसा पानी का एक ही छींटा मारूं, आपकी आंख ऐसे बंद हो जाएगी, ऐसे ऐसे करते रह जाएंगे। बट एयर मुझे नहीं लगता है इतना ज्यादा एक एयर मॉलिक्यूल से कुछ होगा। हाँ, एयर का झोंका मारूं ऐसे तो फिर मट्टी चली जाती है आंख में, बट मैं एक एयर मॉलिक्यूल वर्सेस एक वाटर मॉलिक्यूल की बात कर रहा हूं, सो डेंसिटी बहुत ज्यादा कम होती है। इस वजह से यहां से तो हम कंसीडर ही नहीं करते हैं कुछ भी होगा, इसको तो हम यहां पर क्रॉस ही कर देते हैं। चलिए, बाकी क्या होगा यहाँ पर, ये मॉलिक्यूल्स ऊपर वाले बोलेंगे इस तरफ आ जाओ, यहाँ वाले बोलेंगे इस तरफ आओ, इधर वाले बोलेंगे इस तरफ आओ। ऐसे करते करते ध्यान से देखो नेट फोर्स कहाँ डेवलप होगा। कम ऑन, नेट फोर्स कहाँ डेवलप होगा? सो यहाँ पर आप देख सकते हो नेट फोर्स डेवलप हो जाएगा नीचे के डायरेक्शन में। कहाँ डेवलप हो जाएगा? यहाँ से एफ नेट का जो डायरेक्शन हो जाएगा, डायरेक्शन हो जाएगा नीचे के तरफ। मतलब यहाँ पर लिक्विड का मॉलिक्यूल क्या कोशिश करेगा? लिक्विड का मॉलिक्यूल कोशिश करेगा अंदर आने की। लिक्विड का मॉलिक्यूल क्या कोशिश करेगा? कोशिश करेगा कि मैं अंदर के तरफ आऊं। उसी प्रकार से कंसीडर करते हैं जो मॉलिक्यूल मेरा सरफेस पे एग्जिस्ट करता है। सो सरफेस पे जो एग्जिस्ट करता है मॉलिक्यूल, अगेन उसका स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस आधा एग्जैक्टली अंदर होगा, आधा एग्जैक्टली बाहर होगा, राइट। और एयर का हमने अभी अभी देखा दो रीजंस हैं कि हम कुछ भी कंसीडर नहीं करते हैं। तो यहाँ पर भी नेट फोर्स कहाँ बनेगा? यहाँ पर भी नेट फोर्स हमारा बनना चालू हो जाएगा अंदर के तरफ, यानी जो मॉलिक्यूल मेरा सरफेस पे प्रेजेंट है, ओके, जो मॉलिक्यूल कहाँ प्रेजेंट है, सरफेस पे प्रेजेंट है, उसके ऊपर भी काफी ज्यादा प्रेशर होगा कहाँ जाने का, उसके अंदर भी प्रेशर होगा काफी ज्यादा अंदर जाने का। नेट फोर्स यहाँ पर भी क्या है, नीचे के तरफ है। सो इसका मतलब ऊपर वाले लेयर पे जो आपका लेयर फ्री सरफेस है, जो आपका टॉप लेयर है, उस पे पोटेंशियल एनर्जी मैक्सिमम होती है। ओके, पोटेंशियल एनर्जी क्या होती है? पोटेंशियल एनर्जी मैक्सिमम होती है। मैक्सिमम क्यों है? बिकॉज फोर्स एग्जिस्ट कर रहा है, राइट। नेट फोर्स यहाँ पे एग्जिस्ट कर रहा है और उसके जस्ट नीचे आ रहा हूं तो भी नेट फोर्स एग्जिस्ट कर रहा है। ऐसे सिचुएशंस में पोटेंशियल एनर्जी क्या होती है? पोटेंशियल एनर्जी हो जाती है यहाँ पे हमारी मैक्सिमम। ओके, बिकॉज यहाँ पे एक्टिव हैं सारे मॉलिक्यूल्स। कैसे कभी-कभी हम देखते हैं बच्चों को रिसेस में छुट्टी मिलती है, स्कूल में ऐसे रिसेस मिलती है या छुट्टी मिलती है स्कूल में, यूजुअली अगर आप देखो सेकंड फ्लोर पे खड़े होके बच्चे से भाग के घर जाते हैं, राइट, है ना। सो पोटेंशियल एनर्जी मैक्सिमम होता है वहां पर, नेट फोर्स एग्जिस्ट कर रहा है उनके ऊपर, घर जाने का प्रेशर है कि भागो घर। सो इस वजह से हम क्या देखते हैं यहाँ पर पोटेंशियल एनर्जी हमारा मैक्सिमम होता है। सो ये पोटेंशियल एनर्जी, ये अनबैलेंस फोर्सेस, ये कहाँ प्रेजेंट है? ये सिर्फ और सिर्फ जो हमारी सरफेस फिल्म है, जो मैंने आपको पीछे दिखाया सेक्शन सरफेस फिल्म, मैंने आपको क्या बताया, जितना हमारा रेंज ऑफ मॉलिक्यूलर फोर्सेस होता है वो थिकनेस होती है हमारे सरफेस फिल्म की। तो ये अनबैलेंस फोर्सेस, ये पोटेंशियल एनर्जी मैक्सिमम, ये सिर्फ और सिर्फ कहाँ वैलिड है? ये वैलिड है हमारे सरफेस फिल्म पे। तो इस वजह से हम कहते हैं कि हमारा सरफेस क्या है, हमारा सरफेस टेंशन में है। हम क्या कहते हैं, हम कहते हैं हमारा सरफेस क्या है, सो हमारा सरफेस हम कहते हैं यहाँ पर टेंशन में है। हमारा सरफेस कहाँ पर है, हमारा सरफेस टेंशन में है। ओके, सरफेस टेंशन में है। टेंशन क्या है? टेंशन एक प्रकार का फोर्स है, सर्कुलर मोशन में देखा था हमने। टेंशन कब यूज करते थे? टेंशन हम यूज करते थे जब रस्सी हो, है ना, बॉल को अगर हमने रस्सी से बांधा है तो तब हम कहते थे कि यहाँ पर टेंशन फोर्स एक्ट हो रहा है। सो टेंशन क्या करता है? टेंशन पुश और पुल करता है। रस्सी से हम क्या करते हैं, चीजों को पुल और पुश करते हैं। तो यहां पर भी तो ऐसा ही हो रहा है, मॉलिक्यूल्स को नीचे की तरफ फोर्स एग्जर्ट हो रहा है, नीचे की तरफ घुसने की टेंडेंसी आ गई है। तो इस वजह से हम कहते हैं कि जो भी मॉलिक्यूल सरफेस पे होते हैं वो टेंशन में होते हैं। टेंशन में होते हैं, इसका मतलब क्या होता है, उनके ऊपर एक फोर्स एग्जर्ट हो रहा है नीचे के डायरेक्शन में, और इसी प्रॉपर्टी को कहा जाता है सरफेस टेंशन। क्या कहा जाता है? इसी प्रॉपर्टी को कहा जाता है सरफेस टेंशन। तो सरफेस टेंशन किसकी प्रॉपर्टी है? सरफेस टेंशन प्रॉपर्टी है लिक्विड्स की। अब लिक्विड्स की प्रॉपर्टी है तो क्या सारे मॉलिक्यूल्स के लिए वेरी, अ, सारे मॉलिक्यूल्स के लिए एग्जिस्ट करती है? नहीं नहीं, जो मॉलिक्यूल सिर्फ यहां पर सरफेस पे प्रेजेंट हैं उनके लिए ही ये प्रॉपर्टी वैलिड होती है। ओके, बिकॉज सरफेस पे आपका पोटेंशियल एनर्जी यहाँ पर मैक्सिमम होता है, एज वेल एज यहाँ पर सरफेस पे आपके अंदर टेंडेंसी है नीचे जाने की यहाँ पर, अ, फोर्सेस के वजह से। अब इस चीज का फील इतना जल्दी नहीं होता है, इस चीज का क्या होता है, इस चीज का फील इतना जल्दी नहीं होता है। तो थोड़े से हम एग्जांपल्स देखेंगे ना, तब हमारे अंदर एक फील डेवलप होगा कि क्या होगा सरफेस पे अगर फोर्सेस हैं तो उससे होने वाला क्या है। आइए थोड़ा समझने का प्रयास करते हैं। अब लिक्विड में इतनी टेंडेंसी तो नहीं होती है कि वो वजन झेल पाए, राइट। लिक्विड में उतना ज्यादा टेंडेंसी तो नहीं होता कि वो वजन झेल पाए, but because of surface tension, surface tension में क्या होता है, सरफेस टेंशन में जितने भी मॉलिक्यूल्स यहां पर प्रेजेंट हैं, जितने भी मॉलिक्यूल्स सरफेस में प्रेजेंट है, सबके अंदर फोर्स है, बरोबर।
फोर्स होने के वजह से क्या है, फोर्स होने के वजह से सबके अंदर में पोटेंशियल एनर्जी है। पोटेंशियल एनर्जी है, इसका मतलब क्या है, potential energy is a kind of energy. इसका मतलब सरफेस पे जितने मॉलिक्यूल्स हैं उनके अंदर एनर्जी है। बिकॉज एनर्जी होता है तो हम देखते हैं कि अगर मैं लिक्विड के ऊपर एक नीडल रखूं, आपको एक्सपेरिमेंट देखना है देख सकते हो, सर्च करो RG lecture surface tension experiments, चार एक्सपेरिमेंट मैंने कराए थे 2019 या 2020 में, आप देख सकते हो। सो नीडल अगर हम रखते हैं तो नीडल फ्लोट हो जाती है। ओके, नीडल क्या हो जाती है, फ्लोट हो जाती है, बिकॉज मॉलिक्यूल्स में उतना एनर्जी है कि वो नीडल को पकड़ के रुक सके। ये पानी में भी कर सकते हो, घर के पानी में भी नीडल आपकी क्या हो जाती है, घर के पानी में भी नीडल आपकी यहाँ से फ्लोट हो जाती है। बात करें स्पाइडर्स की, तो आपने देखा होगा कभी ना कभी कहीं ना कहीं देखा होगा स्पाइडर्स पानी में, ऐसे स्पाइडर्स नो डाउट घरों में नहीं होते हैं, घर के स्पाइडर्स बहुत ज्यादा छोटे होते हैं, सो वो पानी में ना ऐसा वॉक करके निकल जाते हैं। ओके, वॉक करते हैं, जब वो वॉक करते हैं ऐसा पानी हल्का हल्का प्रेस होता है, पर स्पाइडर ऐसा डूबता नहीं है। ओके, है ना, बिकॉज हल्का सा टेंडेंसी होता है हमारे सरफेस मॉलिक्यूल्स में, उनके पास एनर्जी होती है चीजों को होल्ड करने की। ओके, एनर्जी है तो फिर कुछ भी कर सकते हैं, तो वो कुछ चीजें होल्ड भी करती हैं। उसी प्रकार से अगर इसका आपको एग्जाम्पल चाहिए, इसका एग्जाम्पल आप कब ले सकते हो, देखो दूध हमारे गैस पे जब गर्म हो रहा होता है तो उसमें से ऊपर से मलाई जम जाती है। क्या जम जाती है, मलाई जम जाती है। ओके, तो अगर कोई चींटी है, अगर वो नॉर्मल दूध को पार करना चाहे, वॉक करके नहीं कर सकती है। जैसे ही वो दूध में पांव रखेगी स्लिप हो जाएगी, स्लिप हो जाएगी मतलब ऐसा ऐसा, अ, फड़फड़ाने लगेगी। बट अगर दूध की मलाई में, दूध में मलाई जमी हुई है तो वो चींटी के लिए एक रास्ता बन जाएगा, मलाई में वो वॉक करके दूध के इस साइड से उस साइड जा सकती है। तो बेसिकली ये प्रॉपर्टी आ जाती है हमारे सरफेस में। ओके, ये प्रॉपर्टी कहाँ आ जाती है, ये प्रॉपर्टी आ जाती है हमारे सरफेस में। Okay, because of the tension force. ठीक है, सो इसको डिटेल में समझ सकते हैं हम, बट उसके लिए कम, कम से कम एक घंटा लगता है। मैं ये, ये, अ, मौलिक ये वाला चैप्टर कराने में भी मुझे 25 टू 30 आवर्स लगते हैं, 25 से 30 घंटा लगता है थियोरी कराने में। सो वन शॉट है ऑब्वियसली, तो आई होप आप समझ गए, आइडिया आपको मिल गई। चलिए अब सरफेस टेंशन का कुछ ना कुछ हमें डेफिनेशन बनाना पड़ेगा। सो डेफिनेशन हम क्या बनाते हैं, हम कंसीडर करते हैं कि मेरे पास एक यहाँ पर free surface of the liquid है। क्या कंसीडर करते हैं, कंसीडर करते हैं मेरे पास यहाँ पर free surface of the liquid है। Free surface of the liquid पे क्या करते हैं हम लोग, अभी इधर टॉप व्यू कंसीडर किया जा रहा है, ये चीज को ध्यान देना। हम कौन से व्यू की बात कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं यहाँ पर टॉप व्यू की, नहीं तो काफी लोगों को डायग्राम नहीं समझता है। सो यहाँ पर हम टॉप व्यू की बात कर रहे हैं, सो ये आप ऊपर से देख रहे हो चीजों को। ओके, सो कंसीडर करते हैं यहाँ पर एक इमेजिनरी लाइन। क्या कंसीडर करते हैं, कंसीडर करते हैं यहाँ पर हम एक इमेजिनरी लाइन, राइट।
हमने क्या देखा, हमने अभी अभी देखा कि मॉलिक्यूल्स हर जगह से ऊपर वाले जो सरफेस पे मॉलिक्यूल्स हैं उनके ऊपर खिंचाव महसूस हो रहा होगा, उनके ऊपर एक स्ट्रेच्ड फोर्स महसूस हो रहा होगा, बिकॉज सारे मॉलिक्यूल्स को क्या करना है, सारे मॉलिक्यूल्स को यहाँ पर अंदर जाना है, राइट। सारे मॉलिक्यूल्स को क्या करना है, यहाँ पर अंदर जाना है। बट आप इसी डायग्राम को थ्री डायमेंशन में इमेजिन करके देखो, ओके, इसी डायग्राम को क्या कर सकते हो, इसी डायग्राम को आप थ्री डायमेंशन में इमेजिन करके देखो तो आपको रियलाइज होगा कि मॉलिक्यूल के हर जगह पे फोर्स एग्जर्ट होगा। ओके, थ्री डायमेंशन में अगर आप इमेजिन करोगे तो मॉलिक्यूल के हर डायरेक्शन में फोर्स एग्जर्ट होगा। तो हम सारे फोर्सेस तो नहीं बना सकते हैं, तो हम क्या करते हैं, जो टेंजेंशियल फोर्सेस है वो बनाने का कोशिश करते हैं। क्या करते हैं हम, जो 90 डिग्री पे फोर्सेस हैं वो बनाने का यहाँ पर कोशिश करते हैं। सो 90 90 डिग्री के फोर्सेस बनाते हैं एंड दैट्स इट। हम उन्हीं फोर्सेस के बेसिस पे अपना यहाँ पर डेफिनेशन भी बना देते हैं। सो आइए डेफिनेशन पढ़ने का, अ, कोशिश करते हैं। द टेंजेंशियल फोर्स, ओके, कौन सा फोर्स जो 90 डिग्री पे फोर्स एग्जर्ट हो रहा है, tangential force acting per unit length, okay, per unit length on both the side, because ये वाला डायग्राम हमारा टू डायमेंशनल है, राइट, बट रियल दुनिया हमारी थ्री डी होती है, हमारा पानी का ग्लास ही थ्री डायमेंशनल होता है। सो बेसिकली फोर्सेस कहाँ एग्जर्ट होंगे, बोथ द साइड, दोनों साइड एग्जर्ट होंगे, इस तरफ भी इस तरफ भी, on the imaginary line drawn. Okay, imaginary line drawn कहाँ ड्रॉ, लाइन कहाँ ड्रॉ करेंगे, imaginary on the free surface of the liquid. So बिना देख के डेफिनेशन बोलने का कोशिश करो। The tangential force acting per unit length, क्योंकि आपको पता है सरफेस टेंशन की फॉर्मूला क्या होती है, सरफेस टेंशन होता है force per unit length, divide में लेंथ होता है। The tangential force acting per unit length कहाँ, on the imaginary line drawn on the free surface of the liquid. Okay, so obviously both the sides भी आप यहाँ पर एड ऑन आपको करना पड़ेगा, ठीक है। चलिए सो बढ़ते हैं आगे की तरफ, डिस्कस करते हैं हमारा नेक्स्ट टॉपिक। उसके पहले सरफेस टेंशन के थोड़े से हम यहाँ पर, अ, डायमेंशंस एंड ये सब स्टफ आप चाहो तो फाइंड आउट कर सकते हो। सरफेस टेंशन होता है force per unit length, force measure होता है न्यूटन में, लेंथ मेजर होती है मीटर में। फोर्स होता है मास इनटू एक्सेलरेशन, मास होता है हमारा केजी में, एक्सेलरेशन होता है हमारा मीटर पर सेकेंड स्क्वायर में, बरोबर। लेंथ होती है हमारी यहाँ से मीटर में, सो मीटर मीटर हो जाएगा कैंसिल, केजी होता है मास में वन, सेकंड का स्क्वायर होता है टाइम में माइनस टू, सो ये हो जाते हैं मेरे यहाँ पर डायमेंशंस। चाहो तो एल को जीरो लिख सकते हो, चाहो नहीं भी लिख सकते हो, ये हो जाते हैं आपके सरफेस टेंशन के डायमेंशंस और इसका यूनिट होता है न्यूटन पर मीटर। पास्कल का यूनिट था newton per metre square, but surface tension का यूनिट होता है न्यूटन पर मीटर।
बात करते हैं नए टॉपिक की जिसका नाम है सरफेस एनर्जी। जिन लोगों ने बर्तन धोए हैं उन लोगों को फील होगा ये टॉपिक, जिन्होंने बर्तन नहीं धोए हैं उनको हल्का सा यहाँ पर अट्टा मारना पड़ेगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। सो सरफेस एनर्जी आया कहाँ से कॉन्सेप्ट, तो अभी अभी हमने देखा था कि जो हमारे एक्स्ट्रा एनर्जी ऑफ मॉलिक्यूल्स है, जो हमारे टॉप सरफेस पे मॉलिक्यूल्स होते हैं उनके पास एक्स्ट्रा एनर्जी हो जाती है because of the unbalance forces. तो बेसिकली वही एक्स्ट्रा एनर्जी को हम कहते हैं surface energy of a liquid. क्या कहते हैं? Surface energy of a liquid. देखो लॉजिक बहुत सिंपल है, हम लोग नाइन्थ स्टैंडर्ड से मैं अज्यूम करता हूं एटम्स के बारे में पढ़ते आए हैं। एटम्स के अंदर प्रेजेंट होता है न्यूक्लियस, न्यूक्लियस के अंदर प्रेजेंट होता है प्रोटॉन, प्रोटॉन के बारे में हम हार्डली कभी बात करते हैं, बरोबर। उसके बाद इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट होते हैं लेयर बाय लेयर, अंदर वाले लेयर में होते हैं, फिर सेकंड लेयर में होते हैं, फिर थर्ड लेयर में होते हैं, फिर फोर्थ लेयर में होते हैं। हम अंदर वाले इलेक्ट्रॉन्स की कभी नहीं बात करते, हम सिर्फ और सिर्फ बात करते हैं फ्री इलेक्ट्रॉन्स के बारे में। ओके, सो एटम एटम हम करते रहते हैं, बट 95% ऑफ द फिजिक्स में हम वैलेंस इलेक्ट्रॉन ही बात करते हैं, चाहे फिजिक्स हो चाहे केमिस्ट्री हो। जो अंदर हैं, जो फिक्स्ड हैं, जो स्टेबल शेल्स में हैं, उनके बारे में कभी बात नहीं होती है। उसी प्रकार से पूरे चैप्टर में बार-बार हम free surface of the liquid, surface film, top surface की ही बात करेंगे, because surface tension property ही हमारे टॉप सरफेस की है। तो यही है हमारा सरफेस एनर्जी का बेसिक सा कॉन्सेप्ट। अब मैंने आपको कहा यहाँ पर बर्तन जिन्होंने धोया होगा वही इस डेरिवेशन को समझ पाएंगे, उसका एक रीजन है। आइए समझने का प्रयास करते हैं। यहाँ पर हमने शेप कैसा कंसीडर किया है। सो कंसीडर करता हूं यहाँ पर मेरे पास एक बाल्टी पड़ी है, इस बाल्टी में यहाँ पर पूरा का पूरा प्रेजेंट है सोप सॉल्यूशन। क्या पड़ा है इस बाल्टी के अंदर? यहाँ पर पड़ा है पूरा का पूरा सोप सॉल्यूशन। सोप सॉल्यूशन में क्या करते हैं? सोप सॉल्यूशन में हम ये रेक्टेंगुलर फ्रेम को डिप कर देते हैं। क्या कर देते हैं? सोप सॉल्यूशन के अंदर मैं डाल देता हूं ये मैं पूरा का पूरा रेक्टेंगुलर फ्रेम। इस रेक्टेंगुलर फ्रेम के तीन साइड्स फिक्स हैं। जो ये वाला साइड है, ये वाला साइड यहाँ पर पूरा का पूरा फिक्स है, नीचे वाला साइड, जो ये वाला साइड है, ये वाला साइड भी पूरा का पूरा यहाँ से फिक्स है। So this is also fix as well as जो यहाँ वाला साइड है ये भी यहाँ पे फिक्स है। सिर्फ और सिर्फ ये जो है this is my moving part. ये क्या हो जाता है? ये यहाँ से हो जाता है मेरा यहाँ से मूविंग पार्ट। ओके, सो तीन साइड्स मेरे यहाँ पर फिक्स हैं और एक साइड यहाँ पर मेरा मूव हो सकता है। तो मैंने क्या किया है, मैंने सोप सॉल्यूशन में इसको अंदर डाला है, पूरा ऐसा साबुन और झाग झाग झाग, पूरा ऐसा झाग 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 जमा किया है और ऐसे यहाँ पर उसको रख दिया है। ओके, सो जब हम लोग बर्तन धोते हैं, जब हम डिशेस वॉश करते हैं, तो बेसिकली हम लोग प्लेटफॉर्म पे सामान रखते जाते हैं। आपने अगर देखा हो तो, राइट, या मम्मी को भी देखा हो तो मम्मी ऐसे सब बर्तन एक साथ धोती है, राइट, सब बर्तन हम जमा करते हैं, उसके बाद हम प्लेटफॉर्म पे बर्तन ऐसे रखते जाते हैं। अब हम लोग बर्तन मांज रहे हैं, सो क्या है, बर्तनों में झाग है। बर्तनों में क्या है, बर्तनों में झाग है। झाग फ्रिक्शन की दुश्मन होती है, तो यहाँ पर जब साबुन होता है तो फ्रिक्शन हट जाता है। सोप सॉल्यूशन कहीं पे गिर जाए तो पांव खसक सा जाता है, तो फ्रिक्शन तो यहाँ पर प्रेजेंट है नहीं।
अब फ्रिक्शन प्रेजेंट नहीं है तो जब हम बर्तन रखते हैं ना, बर्तन खुद ब खुद स्लाइड होना स्टार्ट हो जाते हैं। देखा है क्या? बिकॉज बर्तनों में जा गया, बर्तन को ऐसा रखोगे ना, बर्तन ऐसे खुद ब खुद चलना स्टार्ट हो जाते हैं, बिकॉज सोप सॉल्यूशन की वजह से वो स्लिप होना स्टार्ट हो जाते हैं। तो उसी प्रकार से हम क्या अज्यूम करते हैं, ये रेक्टेंगुलर फ्रेम हमने सोप सॉल्यूशन से रखा था, तो हम अज्यूम करते हैं ये जो आर्म है मेरा क्यू आर आर्म, ये अंदर के तरफ मोशन करना स्टार्ट हो जाएगा। ओके, स्लिप होना स्टार्ट हो जाएगा। क्या होगा, ये खिसकना स्टार्ट हो जाएगा। मैं आसान शब्दों में लिखता हूं, स्लिप होना स्टार्ट हो जाएगा। सो ऑब्वियस सी बात है, स्लिप होना स्टार्ट हो जाएगा तो इसकी एरिया कम होती जाएगी रेक्टेंगुलर फ्रेम की, बिकॉज रेक्टेंगल की एरिया होती है लेंथ इनटू ब्रेथ। सो अगर ये यहाँ था, अब यहाँ आ जाएगा तो रेक्टेंगल छोटा हो जाएगा। तो हम क्या करते हैं, इसको उंगली से पकड़ के बाहर लेके आते हैं। ओके, ये वाला फोर्स किसने लगाया है, ये वाला फोर्स यहाँ पर मैंने लगाया है, उंगली से पकड़ के इसको बाहर लेकर आ रहा हूं। जब हम ऐसी चीजें करते हैं तो हम कहते हैं हमने वर्क किया है। So let us calculate the work done. So work done is equal to क्या होता है, work done is equal to हो जाता है फोर्स इनटू में डिस्प्लेसमेंट के बराबर। बट यहाँ पर हमने छोटा ही काम किया है, मैंने कुछ ऐसा बड़ा पहाड़ नहीं तोड़ा है, सो मैं कहूंगा यहाँ पे डी वर्क डन बरोबर, और डिस्प्लेसमेंट भी यहाँ पर छोटा सा हो जाएगा बिकॉज काम छोटा है तो एल एच एस में कोई चीज छोटी है तो आर एच एस में भी एक चीज मुझे छोटी लेनी पड़ती है। So work done is equal to हो जाता है फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट के बराबर। सरफेस टेंशन क्या होता है? सरफेस टेंशन अभी अभी हमने देखा होता है फोर्स पर यूनिट लेंथ के बराबर। पर मुझे एक बात बताइए, रेक्टेंगुलर सरफेस को जब मैंने पानी में डाला है, ओके, रेक्टेंगुलर सरफेस को मैंने जब पानी में डाला है तो उसका ऊपर का साइड सिर्फ गीला होगा कि नीचे का साइड भी गीला होगा? जरा इस बात को सोच के देखो, कम ऑन। एग्जाम्पल तौर पे अगर आपका इमेजिनेशन काम नहीं कर रहा है तो आप क्या कर सकते हो, कंसीडर करो आपके घर में एक बाल्टी है और बाल्टी में आपने क्या किया, एक पेपर को डिप कर दिया। डिप नहीं किया, पेपर को सिर्फ रखा है। चाहो अभी भी कर सकते हो, रजिस्टर से अपने एक पेज फाड़ो, जाके बाल्टी के टॉप लेयर पे रख दो। ऐसा कुछ अंदर वंदर मत डालो, सिर्फ क्या करो, पेपर को टॉप लेयर पे रख दो। एक मिनट बाद ही देखो, बोलो पेपर सिर्फ ऊपर से गीला होगा कि पेपर नीचे से भी गीला होगा, या पेपर नीचे से ही गीला होगा या ऊपर से भी गीला होगा। आप नोटिस करो कि पेपर दोनों जगह से गीला है। पेपर क्या है, पेपर आपका दोनों जगह से गीला है। तो उसी प्रकार से यहाँ पे रेक्टेंगुलर फिल्म को मैंने, रेक्टेंगुलर फ्रेम को मैंने सोप सॉल्यूशन में डाला है। बोलो रेक्टेंगुलर फ्रेम सिर्फ नीचे से गीला होगा कि ऊपर से भी गीला होगा? सो दोनों जगह से गीला होगा, यानी जो मेरा सरफेस टेंशन डेवलप होगा यहाँ पर ऊपर वाले लेयर के वजह से भी होगा, क्योंकि वो भी यहाँ पर सोप सॉल्यूशन में आ चुका है, और नीचे वाले लेयर के वजह से भी होगा। सो ऐसे सिचुएशन में लेंथ को हम मल्टीप्लाई करते हैं यहाँ पे टू से। लेंथ को किससे मल्टीप्लाई करते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं टू से। ये वाला फैक्टर जिनको अभी समझा अच्छी बात है, जिनको नहीं समझा थोड़ी देर बाद आपको जब हम यहाँ पर पहुंचेंगे, इस बबल के लिए डायग्राम पे पहुंचेंगे, आपको आसानी से समझ जाएगा। सो आप थोड़ा सा पेशेंस रखोगे तभी भी आपका यहाँ से कवर अप हो जाएगा, ठीक है। सो फोर्स कितना हो जाएगा, फोर्स यहाँ से हो जाएगा मेरा टू Into surface tension into में यहाँ से लेंथ इनटू में यहाँ से डिस्प्लेसमेंट। बोलो डिस्प्लेसमेंट कितना है, सो ये डिस्प्लेसमेंट को मैं नाम दे देता हूँ यहाँ से मेरा dx के बराबर। क्या नाम दे देता हूँ, नाम दे देता हूँ यहाँ से dx के बराबर। सो यहाँ पर हो जाएगा मेरा d टाइम्स ऑफ x के बराबर। सरफेस टेंशन को एक साइड रखता हूं, ये सारे टर्म्स यहां पर एक साइड रखता हूं। ध्यान से देखो रेक्टेंगल की लेंथ क्या है, सो रेक्टेंगल की लेंथ है यहां से एल के बराबर। रेक्टेंगल की ब्रेथ क्या है, यहां से रेक्टेंगल की ब्रेथ है dx के बराबर। और मैंने आपको बताया ऊपर का सरफेस भी सोप सॉल्यूशन के कांटेक्ट में है, नीचे का सरफेस भी सोप सॉल्यूशन के कांटेक्ट में है। सो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ऑब्वियस सी बात है ये रिप्रेजेंट करता है मेरे length of area of rectangle को। सो यहाँ पर हो जाएगा मेरा d टाइम्स ऑफ ए के बराबर। सो ये हो जाता है मेरा फॉर्मूला। इसी को रीअरेंज करूं सो सरफेस टेंशन हो जाता है यहाँ पे work done per unit area के बराबर। ओके, सो ये हो जाता है हमारा second formula of surface tension. क्या हो जाता है, ये हो जाता है हमारा second formula of surface tension. जिन लोगों ने पहले ये सब चीजें नहीं की हैं उनको समय लगेगा डाइजेस्ट होने में, बट मैं कहूंगा थोड़ा सा वेट करो, आगे पास्कल लैप्लेस की डेरिवेशन है, लैप्लेस डेरिवेशन तक का वेट करो, आपको समझेगा टू से मल्टीप्लाई क्यों किया और यहाँ पर दो एरियाज क्यों ली है। अगर अभी भी समझना है, मैं कह रहा हूं जाओ बाथरूम में पेपर को तैरा के आओ, ओके, सरफेस पे देखो पेपर एक साइड गीला हो रहा है कि दोनों साइड गीला हो रहा है। बिकॉज फिल्म जब भी इंटरेक्ट करती है, फिल्म का इंटरेक्शन दोनों सरफेस पे होता है, टॉप सरफेस पे भी होता है, बॉटम सरफेस पे भी होता है। सो यहाँ पर एरिया ऑफ रेक्टेंगल भी दो बार क्यों ली है, एक हो जाएगी हमारे टॉप सरफेस की जो पानी मुझे ऊपर दिख रहा है, एज वेल एज मैं नीचे से झुक के देखूंगा तो वो भी सरफेस गीला होगा। सो इस वजह से यहाँ से टू का फैक्टर लेना काफी ज्यादा क्रुशियल हो जाता है। तो सरफेस टेंशन का यहाँ पर हमारा सेकंड फॉर्मूला बन जाता है। पहला फॉर्मूला क्या है, surface tension is equal to the force per unit length, जो डेफिनेशन से आया। दूसरा फॉर्मूला हो जाता है surface tension is equal to the work done per unit area के यहाँ से बराबर। सरफेस टेंशन का एक थर्ड फॉर्मूला भी होता है, बोलो काम कब करोगे? Physics में काम कब करते हैं? Physics में काम तब करते हैं जब एनर्जी का इस्तेमाल हो, सो वर्क डन हो जाता है यहाँ पर हमारा एनर्जी के बराबर। तो दूसरा फॉर्मूला हो जाता है change in energy per unit यहाँ पे एरिया के बराबर। तो सरफेस टेंशन का ये हो जाता है आपका फाइनल सा यहाँ पर एक्सप्रेशन। चलिए फर्दर मोर यूनिट्स की बात करूं, फोर्स पर यूनिट लेंथ का यूनिट क्या होता है, न्यूटन पर मीटर। वर्क डन किसमें मेजर होता है, वर्क डन मेजर होता है जूल्स में, तो यहाँ पर हो जाएगा joules per metre square. So दो यूनिट हो जाते हैं हमारे सरफेस टेंशन के। ओके, चलिए सो बढ़ते हैं यहाँ पे आगे की तरफ, बात करते हैं हमारे एक इंटरेस्टिंग से टॉपिक जिसका इमेजिनेशन और ये सब चीजें करना थोड़ा सा मुश्किल होता है। ये जो हमारे डायग्राम्स हैं थोड़े से हैवी जाते हैं, सो उसके पहले थोड़ा सा हम समझते हैं कि हमारा क्या होता है एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट। काफी बढ़िया सा टॉपिक है, so let's start. Angle of contact basically क्या होता है, हर लिक्विड जो एग्जिस्ट करती है उसका कुछ ना कुछ एंगल रहता है उसके आसपास के सरफेसेस के साथ।
अगर मैं ग्लास के अंदर उसका एंगल मेजर करना चाहूं तो अलग प्रोसेस होता है, अगर मैं जमीन पे उसका एंगल मेजर करना चाहूं तो अलग प्रोसेस होता है। तो आइए थोड़ा सा प्रोसेसेस को हम समझने का यहाँ पर प्रयास करते हैं, डेफिनेशन पे कुछ देर बाद में आएंगे। जैसे यहाँ पर अगर मैं देखूं साइड व्यू से देखूं तो ये वाला ड्रॉप परफेक्ट है, ओके, ये वाले ड्रॉप से मैं परफेक्ट यहाँ पर एक एक्स एक्सिस बना सकता हूं, यहाँ पर एक्स एक्सिस के साथ एक टेंजेंट बना सकता हूँ, टेंजेंट तो नहीं बोलना चाहिए बट हाँ ड्रॉप के सरफेस के साथ एक टेंजेंट बना सकता हूँ। तो यहाँ पर मुझे नजर आएगा कि ये वाला एंगल करीबन करीबन कुछ 30 डिग्री का मुझे यहाँ पर दिख रहा है। उसी प्रकार से यहाँ पर मैं, ये तो स्फेरिकल है, इसमें तो एंगल ढूंढना थोड़ा मुश्किल होता है, ट्रिकी हो जाता है थोड़ा सा, बट यहाँ पर अगर मैं वापस से एक्स एक्सिस बनाऊं तो इसके साथ यहाँ पर टेंजेंट बनाऊं तो यहाँ पर भी मैं एक एंगल मेजर कर सकता हूँ। सो इस प्रकार से अलग-अलग सरफेसेस पे अलग-अलग टेक्निक होता है एंगल मेजर करने का। जैसे यहाँ पर बेसिक प्रोसेस वही होता है कि एक आप सरफेस बनाओ, ओके, एक क्या करो, एक यहाँ पर आप बेसिकली सरफेस बनाओ और उस सरफेस के साथ क्या करो, उस सरफेस के साथ यहाँ पर टेंजेंट बनाओ, ओके, जो लिक्विड का सरफेस है उसके साथ यहाँ पर टेंजेंट बनाओ। सो ये जो एंगल होता है इसको हम कहते हैं यूजुअली एंगल ऑफ कॉन्टेक्ट। क्या कहते हैं इसको? हम कहते हैं एंगल ऑफ कॉन्टेक्ट। अब पानी हमने देखा है, सो हमको पानी का एंगल ऑफ कॉन्टेक्ट पता है, शक्ल से दिख जाता है एंड वगैरह वगैरह सब चीजें हो जाती है, बट दूसरी लिक्विड्स उतना ज्यादा आसान नहीं होती हैं। मैं उम्मीद करता हूं मर्क्यूरी के साथ आपने कभी इंटरेक्शन किया होगा तो थोड़ी यहां पर आसानी होगी, नहीं किया है तो पिक्चर्स के थ्रू आप इमेजिन यहां पर कर सकते हो कि कैसे मर्क्यूरी एक अलग लिक्विड है ऑपोजिट टू वाटर और एक वाटर कैसे लिक्विड है। ये दोनों एक्सट्रीम एग्जांपल्स अगर आपने समझ लिए तो सारी चीजें खुद ब खुद आप यहां पर समझ सकते हो। मर्क्यूरी में क्या होता है, मर्क्यूरी का जो एंगल ऑफ कॉन्टेक्ट होता है, अभी वाटर अगर आपने यहां पर भी देखा हो सो अक्यूट एंगल मिल रहा है, वाटर अगर आप यहां पर भी देखो सो अक्यूट एंगल मिल रहा है, वाटर आप यहां पर भी देखो सो अक्यूट एंगल मिल रहा है। मर्क्यूरी में ऐसा नहीं होता है, ओके, मर्क्यूरी में फिजिक्स अलग लगती है, मर्क्यूरी थोड़ा सा अलग वे में बिहेव करता है। सो मर्क्यूरी के अगर यहां पर मैं एक्स एक्सिस बनाना चाहूं तो ये हो जाएगी मेरी यहां से एक्स एक्सिस। फ्री सरफेस से हमको टेंजेंट बनाना है, सो यहाँ पर इसका सरफेस कुछ ऐसा जा रहा है, सो यहाँ पर मैं टेंजेंट बनाऊंगा, सो ये हो जाता है एंगल ऑफ कॉन्टेक्ट। सो यहाँ पर एंगल ऑफ कॉन्टेक्ट अगर आप ध्यान से देखो सो एंगल ऑफ कॉन्टेक्ट हो जाता है हमारा ऑब्ट्यूस एंगल। क्या हो जाता है? हो जाता है यहाँ से हमारा मर्क्यूरी का एंगल ऑफ कॉन्टेक्ट होता है हमारा ऑब्ट्यूस एंगल। ओके, मर्क्यूरी जमीन पे कम रहती है कभी भी। क्या कहा मैंने? रियल में अगर आपने मर्क्यूरी देखी हो तो मर्क्यूरी जमीन पे कम रहती है, जमीन पे अपना प्रेजेंस कम रखती है वो। सो आप बोलोगे ये डायग्राम्स क्या है? सो ये डायग्राम्स टॉप व्यू हैं। ये सब डायग्राम्स क्या है? ये सब डायग्राम्स बेसिकली यहाँ पर हमारे टॉप व्यू है। सो टॉप व्यू में आप गूगल पे देखोगे ना आपको नहीं समझेगा, टॉप व्यू से हमको नहीं समझ में आता है, बट अगर आप मर्क्यूरी का नेचर देखना चाहो सो यहाँ पर आपको मर्क्यूरी दिख सकती है। मैंने मर्क्यूरी ऑर्डर की है बट अनफॉर्चुनेटली ये तारीख जिस दिन मैं लेक्चर शूट कर रहा हूँ और जब अपलोड होने वाला है उस दिन में वो नहीं आ रही है, सो थोड़ा सा पोस्टपोन यहाँ पर मर्क्यूरी हो गई है। सो मर्क्यूरी बेसिकली हमेशा अगर आप देखोगे सो उसका एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट हमेशा रहता है ऑब्ट्यूस एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट। अभी क्या है, क्या हासिल क्या होगा मुझे अलग-अलग चीजों का एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट निकाल के? कोई हो सकता है ना क्वेश्चन पूछे क्या क्या करूं मैं, ओके एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट मैं पता कर करके क्या करूं बेसिकली। सो बेसिकली आइए समझने का प्रयास करते हैं क्या होता है। ओके, सो जो लिक्विड्स का अक्यूट एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट होता है, क्या होता है, जो लिक्विड्स का हमारे अक्यूट एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट होता है। So acute angle of contact कैसे पता चलता है? ये है मेरी जमीन, ड्रॉप मेरा कुछ ऐसा होगा, ये है फ्री सरफेस, यहां से मैं बना दूंगा एक टेंजेंट, ये हो जाएगा अक्यूट मेरा एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट, ठीक है। सो जो भी लिक्विड्स का अक्यूट एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट होता है वो हमेशा बनाती है कॉन्केव मेनिस्कस। क्या कहा मैंने, हमेशा क्या बनाती हैं, ये मैं सारांश बता रहा हूं, पूरा टेक्स्ट बुक में इधर उधर इधर उधर करके दिया है, मैं सारांश बता रहा हूं। वो हमेशा बनाती हैं concave meniscus. Okay, so concave meniscus basically वो बनाती है, यानी अगर आप उनको एक ग्लास के अंदर रखोगे सो उनका मेनिस्कस जो है वो आपको कुछ इस शेप का नजर आएगा जो पीछे डायग्राम्स में मैंने दिखाया है। ओके, ध्यान से देखो, ये कुछ ऐसा शेप है, हर जगह पे आप देखो यहाँ पर सब कॉन्केव मेनिस्कस के ही डायग्राम्स मैंने यहाँ पर शो किए हैं। ओके, सो ये लिक्विड्स बॉटल के अंदर, वाइस वर्सा भी मैं समझ सकता हूं, अगर ये लिक्विड्स बॉटल के अंदर कॉन्केव मेनिस्कस शो कर रही हैं तो बोलो इनका एंगल ऑफ कॉन्टेक्ट क्या होगा, so acute angle of contact होगा। ओके, अगर आप इनको जमीन पे उतारोगे तो आपको ये लिक्विड का ड्रॉप कुछ ऐसा नजर आएगा। नो मैटर कोई भी लिक्विड है, ऑरेंज है कोई केमिकल हो सकता है, ये रेड है कुछ केमिकल हो सकता है, ये तो हमारा पानी है। सो जो भी अक्यूट एंगल वाली लिक्विड्स होती हैं सबका फिक्स है, वो कॉन्केव मेनिस्कस बनाती है। फर्दर मोर ये लिक्विड्स क्या करती हैं, फर्दर मोर ये लिक्विड करती हैं हमारी वेट्स द सरफेस। जो भी सरफेस पे प्रेजेंट होंगी उसको गीला कर देंगे। ओके, जो भी सरफेस पे प्रेजेंट होगी क्या कर देंगी, जो भी सरफेस पे प्रेजेंट होंगी उनको गीला कर देंगी। ओके, सो बेसिक सा यहाँ पर फंडा। अब जो लिक्विड्स हमारी ऑब्ट्यूस एंगल बनाती हैं, ओके, जो भी लिक्विड्स हमारी ऑब्ट्यूस एंगल बनाती हैं, तो यहाँ पर मैं मर्क्यूरी का डायग्राम बना रहा हूं, थोड़ा ध्यान से देखना। रियल इमेजेस में नहीं फील होता है वो, लाइव में मर्क्यूरी देखो तभी फील होता है, और रियल इमेजेस में पिक्स में नहीं फील होता है, लाइव देखो तभी समझता है, बट ये डायग्राम ध्यान से देखना, मर्क्यूरी हमारी कुछ ऐसे होती है। ओके, थोड़ा ज्यादा सही मेरा यहाँ पर स्किड मार गया, सो स्किड नहीं मारना था मुझे। मर्क्यूरी जमीन पे कम प्रेजेंट होती है कभी। ओके, ठीक है। सो मर्क्यूरी अगर आप देखोगे ना जमीन पे कम प्रेजेंट होती है, आप डायग्राम्स में दिखता नहीं है वो, मैं वही बोल रहा हूँ, रियल में ही दिखता है। सो मर्क्यूरी का एंगल ऑफ कॉन्टेक्ट अगर आप यहाँ से बनाओगे तो कुछ ऐसा बनता है, और ये एंगल हो जाता है हमारा यहाँ से ऑब्ट्यूस एंगल। क्या हो जाता है? हो जाता है ऑब्ट्यूस एंगल। जो भी दुनिया की लिक्विड्स ऑब्ट्यूस एंगल बनाती हैं सबका मिनिस्कस क्या होता है? सबका मिनिस्कस होता है कॉन्वेक्स मिनिस्कस। क्या होता है? सबका मिनिस्कस होता है कॉन्वेक्स मिनिस्कस। मतलब ये वाली लिक्विड्स कुछ ऐसा शेप बनाती हैं। जब आप इनको बीकर में डालो, जब आप इनको बॉटल में डालो, जब आप इनको टेस्ट ट्यूब में डालो, इनका मिनिस्कस हमें कुछ इस प्रकार से यहाँ पर देखने को मिलता है, ऐसा एलिवेशन देखने को मिलता है। देखो ये एलिवेशन इतना ज्यादा है कि इसके ऊपर पा-, सिक्का रख दिया है। <laughs> ओके, सो देखो एलिवेशन है हर जगह यहाँ पर। ओके, सो बेसिकली ये कब होता है? जब हमारा एंगल ऑफ कॉन्टेक्ट यहाँ पर हो, ऑब्ट्यूस एंगल ऑफ कॉन्टेक्ट, ठीक है। और ऐसी लिक्विड्स क्या करती है? ऐसी लिक्विड सरफेस को गीला नहीं करती हैं। ओके, ऐसी सरफेस लिक्विड्स क्या करती हैं? सरफेस को गीला नहीं करती हैं, वो अपना छाप भी नहीं छोड़ती हैं, पता भी नहीं चलेगा लिक्विड वहां पर पड़ी थी। ओके, सो मर्क्यूरी अगर आप हाथ में भी लोगे ना, गीलापन कुछ भी फील नहीं होता है। कैसे बचपन में हम एक जेली लेते थे, ऐसे दस रुपए में मिलती थी, ऐसा स्पॉन्ज स्पॉन्ज ऐसा जेली जेली होता था, एक दूसरे के मुंह पे मारते थे, फेंकते थे एक दूसरे को। तो मर्क्यूरी समवॉट समवॉट आप समझ सकते हो उसी का रेप्लिका है, ठीक है। सो यही है अपना angle of contact. So angle of contact का डेफिनेशन देखते हैं। The angle of contact between a liquid and solid surface is defined as the angle between the tangent. किसके बीच का टेंजेंट? फ्री सरफेस के बीच का, और किसके बीच का? सरफेस ऑफ द सॉलिड के बीच का। So at the point of the contact measured from inside. So मैं इतनी देर से वही कर रहा था, बट आप एक बार वापस यहां पर देख सकते हो। चलिए, ये मेरी लिक्विड है, इसका मिनिस्कस यहाँ पे है हमारा कॉन्केव मिनिस्कस, बरोबर, ये क्योंकि कॉन्केव लेंस को रिप्रेजेंट करता है, है ना, सो उसकी वजह से कॉन्केव मिनिस्कस। चलिए, टेंजेंट कहाँ बनाना है? टेंजेंट बनाना है free surface of the liquid and solid के इंटरेक्शन पे, यानी हमको टेंजेंट बनाना है कुछ यहाँ पर। चलिए, एंगल कहाँ से मेजर करना है? अंदर से मेजर करना है, सो अंदर से ये हो जाएगा मेरा एंगल ऑफ कॉन्टेक्ट। चलिए, मिनिस्कस कैसा है? मिनिस्कस है यहाँ पे हमारा कॉन्वेक्स मिनिस्कस, because ये कॉन्वेक्स लेंस के तरह है यहाँ पर। चलिए, टेंजेंट कैसा बनेगा? टेंजेंट बनेगा कुछ ऐसा, कहाँ से मेजर करना है? अंदर से मेजर करना है, ये हो जाता है हमारा यहाँ पर ऑब्ट्यूस एंगल। यही हो जाता है हमारा बेसिक सा यहाँ पर फंडा regarding the angle of contact. अब आ जाते हैं, डिस्कस करते हैं हमारा अगला टॉपिक। ये टॉपिक में स्टूडेंट्स को फील थोड़ा सा भी नहीं होता है, ओके, थोड़ा सा भी नहीं, समझता ही नहीं है क्या बनाया है, क्यों बनाया है, क्यों कर क्यों रहे हैं, क्या रीजन है, क्या नहीं है। तो हम वन शॉट को ध्यान में रखते हुए ऑब्वियसली इसको करेंगे, बट यहाँ पर मैं आपको एक यंत्र बता देता हूं। <clears throat> अगर आपने वो समझ लिया तो सब कुछ समझ जाएगा। ओके, तो सब कुछ समझ जाएगा, बिलीव मी। ओके, चलिए, so property of sphere. Sphere की प्रॉपर्टी क्या होती है? स्फीयर की एक बेसिक सी प्रॉपर्टी होती है, हमेशा टेंजेंट अगर आप उस पर बनाना चाहो, ओके, तो टेंजेंट और रेडियस के बीच का एंगल 90 डिग्री होता है। बहुत बेसिक सी बात है, जैसे न्यूटन का फर्स्ट लॉ बेसिक है कि कभी तुम धक्का नहीं दोगे तो एक्सेलरेशन नहीं होगा, बट फिर भी न्यूटन का फर्स्ट लॉ कहलाया कहलाया जाता है। तो उसी प्रकार से स्फीयर की प्रॉपर्टी क्या होती है, अगर तुम टेंजेंट बना रहे हो तो रेडियस और टेंजेंट का एंगल कितना होगा, रेडियस और टेंजेंट का एंगल यहां से होगा 90 डिग्री के बराबर। कितना होगा एंगल, कहीं से भी बनाओ एंगल होगा 90 डिग्री के बराबर। और ये तो हमारे टेंजेंट का बेसिक सा डेफिनेशन ही है, राइट, है ना। सो बेसिकली 90 डिग्री का एंगल बनना जरूरी है। मैं क्या कहना चाह रहा हूं, वापस मेरी बात को समझो, ये जो भी हम डायग्राम्स करने वाले हैं इसका फील नहीं होता है, बरोबर। सो फील कब होगा, फील आपको तब होगा जब आप इसका बेसिक प्रॉपर्टी समझो। तो बोलो 90 डिग्री का एंगल बनना यहाँ पर दोनों के बीच में जरूरी है। 90 डिग्री का एंगल बनना यहाँ पर क्या है, 90 डिग्री का एंगल बनना यहाँ पर जरूरी है। For a sphere to maintain its shapes the line drawn from the centre must be at the 90 degree with the tangent. ये अगर रूल आपको समझा, जो कि मैंने बनाया है, मैंने नहीं बनाया ऑब्वियसली ऐसा होता है, बट याद करा रहा हूं, ये रूल आपको समझा तो अभी आपको सारी चीजें यहाँ पर फील होना स्टार्ट हो जाएंगी। चलिए शुरू करते हैं। कंसीडर करते हैं यहाँ पर मेरे पास एक लिक्विड है। सो ऑब्वियस सी बात है, अगर मेरे पास यहाँ पर एक लिक्विड है, बोलो लिक्विड के अंदर क्या प्रेजेंट है? सो लिक्विड के अंदर हजारों लिक्विड मॉलिक्यूल्स ही प्रेजेंट हैं। एग्री करते हो क्या, है ना? लिक्विड के अंदर क्या है? लिक्विड के अंदर हजारों लिक्विड मॉलिक्यूल्स ही प्रेजेंट हैं, हर जगह लिक्विड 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 ही प्रेजेंट है। बोलो सारे मॉलिक्यूल्स एक दूसरे पे क्या लगाएंगे? कम ऑन। सो सारे मॉलिक्यूल्स एक दूसरे पे लगाते हैं यहाँ पर कोहेसिव फोर्स। क्या लगाते हैं? सारे मॉलिक्यूल्स यहाँ पर लगाते हैं एक दूसरे के ऊपर कोहेसिव फोर्स। कंसीडर करता हूं यहाँ पर ये वाला मॉलिक्यूल, क्या कंसीडर करते हैं? कंसीडर करते हैं यहाँ पर ये वाला मॉलिक्यूल। सो ये वाले मॉलिक्यूल के ऊपर राइट साइड के जितने भी मॉलिक्यूल्स हैं बोलेंगे चल मेरे पास आ, बरोबर। नीचे के जितने के भी मॉलिक्यूल्स हैं बोलेंगे चल मेरे पास आ। साइड वाले जितने भी मॉलिक्यूल्स हैं यहाँ वाले बोलेंगे मेरे पास आ। इधर जो मॉलिक्यूल्स हैं बोलेंगे मेरे पास आ। बोलो ऐसे करते अगर मैं सारे कोहेसिव मॉलिक्यूल्स के फोर्सेस बनाते करूं तो बोलो इनका रिजल्टेंट कहां आएगा? कम ऑन। सो रिजल्टेंट कहां आएगा? सो आई होप डायग्राम यहां पर विजिबल है अच्छे से, डायग्राम विजिबल तो है यस यहां पर। <clears throat> सो इनका रिजल्टेंट कहां आएगा? इनका रिजल्टेंट आएगा सीधा बीच में, राइट। रिजल्टेंट कहां बनेगा? रिजल्टेंट बनेगा यहां से बीच में। तो ये फोर्स को हम कहते हैं कोहेसिव फोर्सेस का रिजल्टेंट। क्या कहते हैं इसको? हम कहते हैं कोहेसिव फोर्स का रिजल्टेंट। अब ध्यान से देखो यहाँ पर जो सी इन्होंने दिखाया है ये सी वही कोहेसिव फोर्स का यहाँ पे रिजल्टेंट है। सी क्या है यहाँ पर? सी वही हमारे कोहेसिव फोर्स का रिजल्टेंट है।
उसी प्रकार से यहाँ पर क्या है, उसी प्रकार से यहाँ पर हमारा ये सॉलिड का पूरा का पूरा सरफेस है, पूरा का पूरा सॉलिड का सरफेस है, है ना। ग्लास कभी भी टू डायमेंशनल थ्री डायमेंशनल ही होता है। तो यहाँ पर क्या होंगे, सॉलिड के मॉलिक्यूल्स भी प्रेजेंट होंगे, बरोबर। अब सॉलिड के मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट तो हैं, बट सॉलिड का कौन सा मॉलिक्यूल डायरेक्ट कॉन्टेक्ट में है, कम ऑन, सॉलिड के कौन से मॉलिक्यूल्स डायरेक्ट कांटेक्ट में है, तो जो इधर हैं वही वाले मॉलिक्यूल्स क्या हैं, यही वाले मॉलिक्यूल्स मेरे यहाँ से डायरेक्ट कांटेक्ट में है। सो बेसिकली यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर नेट फोर्स कौन सा होगा, सो नेट फोर्स अगर आप देखोगे थोड़ा इधर होगा थोड़ा इधर होगा, पर रिजल्टेंट उनका निकलेगा बीच से। तो ये हो जाता है मेरा एडहेसिव फोर्स का रिजल्टेंट। क्या हो जाता है, ये हो जाता है मेरे यहाँ से एडहेसिव फोर्स का रिजल्टेंट। ओके चलिए, सो ये है एडहेसिव फोर्स का मेरा रिजल्टेंट यहाँ पर, ये है मेरे कोहेसिव फोर्स का रिजल्टेंट यहाँ पर। अगर इतना समझ लिया, ये चीज चारों में कॉमन है, चाहे आप कौन सा भी केस लो, ये वाला केस लो, दूसरा केस लो, तीसरा केस लो, इसमें बनाया नहीं है, चौथा केस लो, ये यहाँ पर कॉमन है। सो I hope आपको समझा दो फोर्सेस कौन से हैं। नेट रिजल्टेंट एडहेसिव फोर्स सीधा यहाँ पर, because ये वाला लिक्विड का मॉलिक्यूल जो ग्रीन कलर में मैंने बताया बनाया है, ये दूसरे सॉलिड के मॉलिक्यूल से कांटेक्ट में है ही नहीं, वो सिर्फ यहीं पे कांटेक्ट में है। सो नेट फोर्स आएगा सपाट सीधा एकदम, लिक्विड से हर जगह कांटेक्ट में है, इस वजह से जो नेट फोर्स होगा वो सीधा आएगा यहाँ से अंदर की तरफ। सो नेट कोहेसिव फोर्स यहाँ पर, नेट एडहेसिव फोर्स यहाँ पर। आइए अब समझने का प्रयास करते हैं कैसा कैसा हमारा डायग्राम यहाँ पर बनेगा एंड कैसे कैसे चारों केस हमारे यहाँ से प्रोसीड होंगे। चलिए, सो यहाँ तक तो समझ लिया, अब समझते हैं हम चारों केस वाइज। सो पहला पहला केस है यहाँ पर हमारा कॉन्केव मेनिस्कस का केस। सो कॉन्केव मेनिस्कस जो भी लिक्विड में पाया जाता है, सो वहां पर ऑब्जर्वेशन होता है कि जो एडहेसिव फोर्स का मैग्नीट्यूड होता है वो ज्यादा होता है as compare to the cohesive force. मतलब जो भी लिक्विड्स हमारी कॉन्केव मेनिस्कस शो करती हैं वो सॉलिड के तरफ ज्यादा अट्रैक्ट होती हैं। तो ये तो मेरा जनरल डायग्राम था, यहाँ पर अब मैं कस्टमाइज डायग्राम बनाता हूँ। सो एडहेसिव फोर्स का क्या करना है, एडहेसिव फोर्स का मैग्नीट्यूड यहाँ पर ज्यादा रखना है। सो ये हो जाएगा मेरा एडहेसिव फोर्स का यहाँ से मैग्नीट्यूड। कोहेसिव फोर्स का मैग्नीट्यूड कम रखना है, यहाँ पर मैं मैग्नीट्यूड को कम रखता हूँ। बोलो रिजल्टेंट कहाँ बनेगा? सो रिजल्टेंट यहाँ पर मेरा बनेगा जहां पर मैग्नीट्यूड बड़ा होता है रिजल्टेंट उसी तरफ झुकता है, तो रिजल्टेंट हम अज्यूम करते हैं इसी प्रकार आएगा, यहाँ पर आ जाएगा मेरा रिजल्टेंट फोर्स मेरे कोहेसिव और एडहेसिव दोनों का मिला के। हमने अभी अभी क्या पढ़ा था, हमने हमने अभी अभी पढ़ा था एंगल कितना प्रिजर्व रखना है, एंगल प्रिजर्व रखना है 90 डिग्री के बराबर। सो बेसिकली इस रिजल्टेंट पे 90 डिग्री के एंगल में एक लाइन बनानी है, तो वो किस प्रकार बनेगी, ध्यान से देखो, वो लाइन यहाँ से कुछ इस प्रकार से बनेगी, राइट, है ना। यहाँ से लाइन कुछ इस प्रकार से यहाँ पर बनेगी। 90 डिग्री की लाइन कैसे बनेगी, यहाँ से 90 डिग्री की लाइन यहाँ से कोई ऐसे शेप में यहाँ से बनेगी।
अब ये डायग्राम बताता क्या है? ये डायग्राम हमें एक्सप्लेनेशन देता है कि कॉन्केव शेप हमारा कैसे बना। ओके, because concave shape के अगर आप डायग्राम्स देखो तो कॉन्केव शेप के मॉलिक्यूल्स कैसे होते हैं? कॉन्केव शेप के मॉलिक्यूल्स हमारे, अगर मैं सीधा बनाऊं तो कुछ इस प्रकार से होते हैं, राइट। बट अगर मैं ऐसा नहीं बनाऊं, मैं मॉलिक्यूल बाय मॉलिक्यूल बनाऊं तो भी आप देख सकते हो मॉलिक्यूल बाय मॉलिक्यूल यहाँ पर कैसा बनेगा। मॉलिक्यूल बाय मॉलिक्यूल यहाँ पर कुछ इस प्रकार से बनेगा कि मॉलिक्यूल्स मेरे नीचे के तरफ आते हैं, राइट, है ना। मॉलिक्यूल्स कैसे आ रहे हैं? मॉलिक्यूल्स आ रहे हैं यहाँ पर नीचे के तरफ। क्या जस्टिफिकेशन हुआ इसका हमारे इस डायग्राम से? यस, जस्टिफिकेशन हुआ। देखो टेंजेंट भी मेरा यहाँ से कुछ इस प्रकार से नीचे आ रहा है, राइट। और सरफेस टेंशन का डेफिनेशन यही था कि मॉलिक्यूल्स हमारे टेंजेंट के अक्रॉस बनेंगे, राइट, है ना। सो यहाँ पर हम सिर्फ क्या करते हैं, हम एक शेप जो हमारा होता है उसको जस्टिफाई करते हैं कि किस प्रकार से हमारा शेप यहाँ पर बना। चलिए सो बात करते हैं यहाँ पर सेकंड डायग्राम के बारे में, जो कि हो जाता है हमारा कॉन्वेक्स मिनिस्कस के बारे में। कॉन्वेक्स मिनिस्कस में क्या होता है? कॉन्वेक्स मिनिस्कस में हमारा कोहेसिव फोर्स ज्यादा होता है as compare to adhesive force. मैं वापस से कहूंगा ये One Shot Lecture है तो थोड़ा सा चीजें हम वैसे कर रहे हैं, ओके, बट फिर भी मैं हर चीज को कवर तो कर रहा हूं, मुझे नहीं लगता है कुछ छोड़ा है अब तक। चलिए सो इस बार क्या है, इस बार कोहेसिव फोर्स का मैग्नीट्यूड ज्यादा बनेगा। सो यहाँ पर कोहेसिव फोर्स मेरा लंबा बनेगा, एडहेसिव फोर्स यहाँ से मेरा छोटा बनेगा। बोलो रिजल्टेंट कहाँ मिलेगा? कम ऑन। सो इस बार रिजल्टेंट मेरा मिलेगा मुझे अंदर के तरफ। सो रिजल्टेंट आ जाएगा यहाँ से अंदर के तरफ, ये हो जाएगा रिजल्टेंट। बोलो रिजल्टेंट से एंगल कितना बनाना है? रिजल्टेंट से एंगल बनाना है 90 डिग्री का। सो टेंजेंट मेरा यहाँ से बनेगा कुछ इस प्रकार से। सो अगर मैं इस डायग्राम को जस्टिफाई करना चाहूँ मेरे मिनिस्कस के डायग्राम के साथ, ध्यान से देखो मिनिस्कस मेरा इसी वजह से यहाँ पे टिल्ट होता है because tangent का डायरेक्शन यहाँ से ऐसा बन रहा है, और यही चीज वहां पर करूंगा तो ये डायरेक्शन मेरा कुछ इस प्रकार से बनेगा। तो ये डायग्राम्स आप लोगों को फील क्यों नहीं होते हैं? Because ये ज्यादा कुछ नहीं, बस एक जस्टिफिकेशन है, हम सबूत दे रहे हैं। कैसे रिजिड रोटेशनल डायनामिक्स में वो डिस्क का मोमेंट ऑफ इनर्शिया का डेरिवेशन है, जो पिज्जा वाला डेरिवेशन लास्ट स्लाइड में हमने किया था, तो वो सबूत के वजह से हमें ज्यादा फील नहीं होते हैं। चलिए बात करते हैं थर्ड केस के बारे में। थर्ड केस हमारा हो जाता है यहाँ पर आइडियल केस। क्या हो जाता है आइडियल केस? कंसीडर करते हैं दुनिया की कोई ऐसी लिक्विड है जिसमें कोहेसिव फोर्स है ही नहीं। ओके, सो कोहेसिव फोर्स अगर है ही नहीं तो मुझे एक बात बताओ, सिर्फ और सिर्फ कौन सा फोर्स बनेगा? तो सिर्फ और सिर्फ यहां से बनेगा हमारा एडहेसिव फोर्स। सिर्फ और सिर्फ एडहेसिव फोर्स बनेगा। उसका डायग्राम कहाँ आएगा? डायग्राम आएगा बाहर के तरफ। अब एडहेसिव फोर्स भी यही है तो रिजल्टेंट भी क्या होगा? रिजल्टेंट भी मेरा यही होगा। सो रिजल्टेंट भी यहाँ पे बनेगा। रूल क्या होता है? रूल होता है एंगल कितना बनाना है रिजल्टेंट के साथ, एंगल बनाना है 90 डिग्री के बराबर। अगर 90 डिग्री के बराबर एंगल बनाना है तो टेंजेंट बनेगा मेरा कुछ इस प्रकार से।
टेंजेंट इस प्रकार से बन रहा है, एंगल का मेजर करना मैं इसी लाइन से शुरू करता था, है ना। हमेशा हम लोग ने एंगल कहाँ से मेजर किए हैं, इसी लाइन से हमने एंगल मेजर करना शुरू किए हैं। अब तो टेंजेंट ही वहां बना है, सो यहाँ पर टीटा कितना हो जाएगा, टीटा हो जाएगा यहाँ पर हमारा जीरो के बराबर। सो ये हम कंसीडर करते हैं कि बहुत ही ज्यादा प्योर वाटर अगर है तो वो सिचुएशन में ऐसा कुछ हमारा एक्सपेक्टेशन यहाँ से हो सकता है। ओके, चलिए फाइनली आ जाते हैं यहाँ पे फोर्थ केस के ऊपर। फोर्थ केस बेसिकली क्या है, फोर्थ केस एक खुद में ही डेरिवेशन है। ओके, फोर्थ केस क्या है, फोर्थ केस यहाँ पर एक खुद में ही डेरिवेशन है, ये जनरलाइजेशन है हमारे पहले वाले तीनों केसेस का। आइए एक बार इसको समझने का प्रयास करते हैं। यहाँ पर हमारा अजम्पशन क्या होता है, हमारा अजम्पशन होता है कि यहाँ पर कोहेसिव फोर्स और हमारा जितने भी एंगल्स हैं सब 45 डिग्री का एंगल है। ओके, सो यहाँ पर हमारा अजम्पशन क्या होता है कि जो कोहेसिव फोर्स का एंगल बन रहा है वो एंगल है बेसिकली यहाँ से 45 डिग्री के बराबर और दोनों का मैग्नीट्यूड यहाँ से सेम है। मतलब जितना मेरा एडहेसिव फोर्स है उतना ही क्या है, उतना ही मेरा यहाँ से कोहेसिव फोर्स है। दोनों के यहाँ पर मैग्नीट्यूड्स क्या है, दोनों के मैग्नीट्यूड्स यहाँ पर सेम है। चलिए, सो कोहेसिव फोर्स मेरा यहाँ पर आ रहा है, टीटा कितना है, टीटा है यहाँ पर 45 डिग्री के बराबर। ये अजम्पशन है, पहले किसी भी केस में हमने एंगल नहीं लिया है, बट यहाँ पर हमारा अजम्पशन है। सॉलिड कितना है, सॉलिड है इस तरफ, एडहेसिव है यहाँ से एफ ए के बराबर। बोलो दोनों वेक्टर्स अगर सेम है तो रिजल्टेंट कहाँ आएगा, तो रिजल्टेंट आ जाएगा मेरा यहाँ पर सीधा का इस तरफ। रिजल्टेंट कहाँ आ जाएगा, सीधा रिजल्टेंट आ जाएगा मेरा यहाँ से इस प्रकार से। तो ये हो जाता है यहाँ से मेरा रिजल्टेंट वेक्टर। ओके, सो मैं नाम इस प्रकार से दे रहा हूं ताकि आप लोग डेरिवेशन समझ पाए। ए इसका नाम है, आर इसका नाम है, इसका नाम है सी और इसका नाम इन्होंने दिया है पी के बराबर। क्या करूंगा, वेक्टर्स को यहाँ पर अकेले में रखूंगा। सो इसका नाम है ए, इसका नाम है यहाँ पर आर, ए आर वेक्टर, ये वेक्टर का नाम है यहाँ पर सी वेक्टर। सो बोलो एंगल कितना है, एंगल है इनके बीच का यहाँ से 45 डिग्री के बराबर, ये है 45 डिग्री का एंगल। एपी वेक्टर को मैं यहाँ से ड्रैग करके इधर रख दूंगा because vector का डायरेक्शन नहीं बदलता है, अगर आप उसको पैरेलली ड्रैग कर रहे हो ये हो जाएगा मेरा एपी वेक्टर। बोलो साइन थीटा लगा सकते हो क्या, कम ऑन, साइन ऑफ 45 क्या देगा, साइन ऑफ 45 यहाँ से मुझे देगा ऑपोजिट, बरोबर। ऑपोजिट कौन है, ऑपोजिट है यहाँ पर एपी वेक्टर, अपॉन में मुझे दे देगा यहाँ पर हाइपोटेनस, हाइपोटेनस क्या है मेरा यहाँ से एसी वेक्टर। चलिए साइन 45 का वैल्यू कितना होता है, साइन 45 का वैल्यू होता है वन अपॉन रूट टू के बराबर। सो एपी is equal to क्या हो जाएगा, AP vector is equal to हो जाएगा एसी वेक्टर डिवाइडेड बाय यहाँ से रूट ऑफ टू के बराबर, because sine 45 होता है वन अपॉन रूट टू के बराबर। ये हो जाती है मेरी यहाँ से जनरल इक्वेशन जिसकी कोई जरूरत नहीं है। <laughs> <laughs> डेरिवेशन है इस वजह से करा रहा हूं, नहीं तो ये बोर्ड्स में जब हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का डिस्कस करेंगे, जब भी किया तब किया, तो ये सब तो डिस्कस भी नहीं होगा, because ये सब सबूत है कि ऐसा कुछ एग्जिस्ट करता है। चलिए, सो अगर एडहेसिव फोर्स एपी मेरा ज्यादा रखना है, मुझे एडहेसिव फोर्स ज्यादा रखना है, तो मैं कहूंगा एपी की वैल्यू मेरी होनी चाहिए AC divided by root of two, तब मुझे कौन सा मेनिस्कस मिलेगा, तब मुझे मिलेगा यहाँ से कॉन्केव मेनिस्कस। अगर मुझे चाहिए कॉन्वेक्स मेनिस्कस तो क्या ज्यादा रखना पड़ेगा? सो अभी अभी हमने देखा कॉन्वेक्स मेनिस्कस में कोहेसिव फोर्स ज्यादा होता है, तो ऐसे सिचुएशन में मुझे यहाँ से ये वाला टर्म यहाँ से ज्यादा रखना पड़ेगा। सो ये हो जाता है यहाँ पर मेरा बेसिक सा फंडा। क्या हो जाता है? ये हो जाता है हमारा बेसिक सा यहाँ पर फंडा। ओके, चलिए बात करते हैं यहाँ पर हमारे डेरिवेशन पार्ट के बारे में। Excess pressure due to free surface of the liquid, है ना, जिसमें मैंने कहा था आपको मल्टीप्लाई बाय टू का फैक्टर समझाऊंगा, राइट। आइए समझने का यहाँ पर प्रयास करते हैं। तो ये है मेरा यहाँ पर बबल, बरोबर कंसीडर किया है मैंने यहाँ पर बबल। ध्यान से मुझे देख के बताओ बबल एयर से कहां कहां कांटेक्ट में है। कम ऑन, ये बबल मेरा एयर से कहां कहां कांटेक्ट में है। सो अगर आप ध्यान से देखोगे सो बबल के बाहर एयर मॉलिक्यूल्स होंगे, बरोबर। सो ये जो मेरा बबल का लेयर है, जो बाहर वाले एयर के मॉलिक्यूल्स हैं उनके साथ कांटेक्ट में है, right. At the same time मुझे बताइए बबल के अंदर क्या है? सो बबल के अंदर भी तो एयर होती है, है ना। बबल के अंदर भी क्या होती है? बबल के अंदर भी एयर होती है। सो अंदर भी एयर है, बाहर भी एयर है। सो बोलो कांटेक्ट कितनी बार हो रहा है? कांटेक्ट हो रहा है दो बार। इस वजह से जब भी बबल का एक्सप्रेशन आता है हम मल्टीप्लाई बाय टू करते हैं। सरफेस फिल्म का एक्सप्रेशन आता है मल्टीप्लाई बाय टू करते हैं। कुछ भी फिल्म वर्ड आपको नजर आ जाए या बबल नजर आ जाए, ऐसी सिचुएशंस में हम क्या कर देते हैं, सीधा मल्टीप्लाई बाय टू करते हैं, because अंदर भी एयर है बाहर भी एयर है। उसी प्रकार से फिल्म का जो हमने एक्सप्रेशन पढ़ा था, जो मैं आपको कह रहा था, बाल्टी में पानी में पेपर डिप करो, पेपर डिप मत करो, पेपर को सरफेस पे रखो। तो पेपर अगर मैंने रखा है सो पेपर का क्या होगा, पेपर का यहाँ से नीचे का भाग भी गीला होगा, सो ऊपर का भाग भी गीला होगा। इस वजह से हम मल्टीप्लाई बाय टू करते थे। तो I hope अब आपको समझा होगा मल्टीप्लाई बाय टू हम क्यों करते हैं। अगर समझ गया है तो स्टार्ट करते हैं हमारी डेरिवेशन, जिसका एक अनफेमस या अनकॉमन नाम है लैप्लेस एक्सप्रेशन। ओके, प्रेशर की डेरिवेशन तो सब जानते हैं, बट इसका दूसरा नाम हो जाता है Laplace expression. Let's start. So यहाँ पर हम पहले पहले डिस्कस करेंगे डेरिवेशन हमारे ड्रॉप के लिए, और ड्रॉप का जो भी आंसर आएगा, ड्रॉप में मल्टीप्लाई बाय टू नहीं होता है because drop के अंदर पानी होता है और ड्रॉप के बाहर एयर होती है, बट बबल में मल्टीप्लाई बाय टू होता है। तो पहले हम ड्रॉप के लिए डेरिवेशन डिस्कस करते हैं, उसके बाद हम यहाँ पर इसको बबल के लिए एक्सटेंड करेंगे। Let's start. So consider करते हैं पहला मेरा यहाँ पर एक था ड्रॉप जिसका रेडियस था आर, जिसके अंदर का प्रेशर था पी आई।
उसके बाद यहाँ पर मेरा एक्सटेंड करते हैं थोड़ा सा, हम कंसीडर करते हैं थोड़ा सा यहाँ पर एक्सपांशन हुआ है, सो डी आर रेडियस यहाँ पर बढ़ गया है, सो ऑब्वियसली प्रेशर भी बढ़ नहीं जाएगा, प्रेशर तो ऑब्वियसली कम होगा, बट let us से प्रेशर हो चुका है कुछ आउटर प्रेशर पी जीरो के बराबर। पहले पहले ये सब समझने से पहले माइंड मैप समझो। क्या होता है, हम लोग डेरिवेशन सीधा स्टार्ट कर देते हैं, फिर हमको समझता नहीं है क्यों शुरू किया, निकालना क्या था, निकालना तो प्रेशर है, बट माइंड मैप क्या है। माइंड मैप यहाँ पर ये है, वर्क डन की एक फॉर्मूलाज यूज करके मैं इक्वेशन वन बनाऊंगा, वर्क डन की दूसरी फॉर्मूलाज यूज करके मैं इक्वेशन टू बनाऊंगा, फिर मैं बोलूंगा वर्क डन ये भी है, वर्क डन ये भी है, दोनों को मिक्स कर दूंगा। तो कभी भी ये वाली डेरिवेशन से साथ दो स्लाइड्स बना के करो तो अच्छा होगा कि ये वर्क डन का एक हिस्सा, ये वर्क डन का दूसरा हिस्सा, भूलोगे नहीं। Let's start. सो एक वर्क डन की फॉर्मूला सरफेस टेंशन में हम निकाल चुके हैं, ये वाली फॉर्मूला, तो हम इसी को यूज करेंगे। तो वर्क डन हमें कैलकुलेट करना है, सरफेस टेंशन को हम मस्ती कुछ कर नहीं सकते, तो पूरा का पूरा एरियाज का खेल है। तो पहले कैलकुलेट करो इनिशियल एरिया, फिर कैलकुलेट करो फाइनल एरिया, फिर निकालो वहां से चेंज इन एरिया। तो ये माइंड मैप है। चलिए निकालते हैं। सो इनिशियल सरफेस एरिया, तो सरफेस एरिया स्फीयर की होती है फोर पाई आर स्क्वायर के बराबर। फाइनल सरफेस एरिया, फाइनल में क्या है, रेडियस यहाँ पर हो चुका है आर प्लस डेल्टा आर के बराबर, सो ये हो जाएगी फाइनल सरफेस एरिया। ध्यान से देखो, यहाँ पर मैं A plus B the whole square लगा सकता हूँ। क्या कर सकता हूँ, A plus B the whole square लगा सकता हूँ। तो ये हो जाएगा ए का स्क्वायर, ये हो जाएगा यहाँ से बी का स्क्वायर, दोनों से फोर पाई मल्टीप्लाई, और ये हो जाएगा यहाँ पे two times of A B के बराबर। मुझे एक बात बताइए, छोटे नंबर का स्क्वायर क्या होता है, बड़ा होता है कि और छोटा होता है? सो छोटे नंबर्स का स्क्वायर और भी छोटा होता है। अगर 0.1 का स्क्वायर निकालूं तो आंसर 0.1 से भी कम आएगा। तो यही रीजंस के वजह से हम क्या करेंगे, because यहाँ पे डेल्टा आर का स्क्वायर है तो इसको अज्यूम कर देंगे हम 0 के बराबर। क्या अज्यूम करेंगे हम, अज्यूम करेंगे 0 के बराबर। एग्जाम्पल तौर पे मैं बोलता हूं मेरे पास 100 रुपए हैं, हंड्रेड, हंड्रेड बड़ा नंबर है, पर 100 को मल्टीप्लाई करो 0.0000008 से, खत्म, <laughs> आंसर छोटा हो जाएगा। तो फिर उसको लेने से कोई मतलब नहीं है, इस वजह से इसको हम यहाँ पर जीरो ले लेंगे। ये है मेरी फाइनल एरिया, ये है मेरी इनिशियल एरिया, दोनों को यहाँ पर क्या करेंगे, माइनस करेंगे। देखो फोर पाई आर का स्क्वायर टर्म यहाँ भी है, फोर पाई आर स्क्वायर यहाँ भी है, दोनों कैंसिल होके मुझे यही एक्सप्रेशन बचेगा। सरफेस टेंशन से मल्टीप्लाई करेंगे, यहाँ पर ये हो जाती है मेरी इक्वेशन नंबर वन। आ जाते हैं नेक्स्ट हिस्से में। नेक्स्ट हिस्से में हम यूज करते हैं 11th standard का। यहाँ पर कौन सा इस्तेमाल करते हैं, हम इस्तेमाल करते हैं 11th standard की कुछ चीजों का इस्तेमाल करते हैं। सो वर्क डन क्या होता है, वर्क डन होता है हमारा फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट के बराबर। वर्क डन क्या होता है? होता है फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट के बराबर। पर अगर यहां पर मैं कह रहा हूं वर्क डन dw है, dw का मतलब होता है छोटा है वर्क डन, तो यहां पर भी मुझे यहां पर डिस्प्लेसमेंट भी छोटा लेना पड़ेगा। So dW is equal to हो जाएगा F into delta R के बराबर। अब यहां से निकालना है हमको फोर्स का एक्सप्रेशन। ये यूजुअली ट्रिकी हो जाता है, ये वाला पार्ट क्या हो जाता है, ट्रिकी हो जाता है, यूजुअली लोगों को क्लिक नहीं होता है। अभी अभी हमने प्रेशर पढ़ा है, सो हमें पता है प्रेशर होता है force upon area. So force क्या हो जाएगा, फोर्स हो जाएगा यहाँ से प्रेशर इनटू के एरिया के बराबर। मैंने यहाँ पर वही लिखा है, पर यहाँ पर हम क्या कैलकुलेट कर रहे हैं, यहाँ पर हम कैलकुलेट कर रहे हैं जो एक्सेस में हुआ है। यहाँ पर हम क्या कैलकुलेट कर रहे हैं, जो एक्सेस बाद में हुआ है, बेसिकली हम यहाँ पर वो चीज कैलकुलेट कर रहे हैं। तो ये समझने से पहले ऊपर वाला एक्सप्रेशन समझो, नहीं तो यहां पर अटकोगे। मेरी बात को गौर फरमाओ, ये समझने से पहले ऊपर वाला एक्सप्रेशन कंसीडर करो। देखो वर्क डन अगर मैं लिखता हूं force into displacement, so work done हो जाएगा फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट के यहाँ पे बराबर। बट अगर मैं कह रहा हूं यहां पर dw है, छोटा है, छोटा, ओके, तो यहां से भी मुझे कुछ चीज छोटी लेनी पड़ेगी। सो यूजुअली हम डिस्प्लेसमेंट को छोटा लेते हैं। एलएचएस में मैथमेटिकली अगर आप एक चीज चेंज कर रहे हो तो आरएचएस में आप एक ही चीज चेंज कर सकते हो, इस बात का ध्यान रखना। अगर यहां पर एक चीज आप चेंज कर रहे हो, आप कोई भी इक्वेशन देखो फिजिक्स में हम ऐसा ही लिखते हैं, लेफ्ट हैंड साइड में एक जगह डी का टर्म होता है तो आरएचएस में भी एक ही जगह डी का टर्म होता है। आपने कभी भी ऐसा कुछ नहीं देखा होगा, कम ऑन, ऐसा कुछ देखा है क्या कभी फिजिक्स में कि तीनों में डी डी लगाया है? This is not possible. तो उसी प्रकार से यहां पर अगर मैं एक्सेस फोर्स कंसीडर कर रहा हूं तो मैं या तो एरिया को एक्सेस ले सकता हूं या तो प्रेशर को एक्सेस ले सकता हूं। ओके, या तो एरिया को एक्सेस ले सकता हूं या तो क्या कर सकता हूं, प्रेशर को एक्सेस ले सकता हूं। तो हम यहां पर एक्सेस प्रेशर कंसीडर करते हैं। सो फोर्स तो हमारा एफ से ही रिसेम्बलेंस करते हैं, एक्सेस प्रेशर क्या होगा, हो जाएगा बड़े में से छोटा माइनस छोटी चीजों का प्रेशर ज्यादा होता है तो बड़ा माइनस छोटा, यानी P I minus P zero. तो एरिया कौन सी लूं, एक्सेस वाली लूं कि ओरिजिनल लूं? तो ओरिजिनल लेते हैं। क्या लेते हैं? ओरिजिनल लेते हैं। इसका आंसर स्टूडेंट्स को पता ही नहीं होता है। ओके, मुझे लगता है आप लोगों को भी नहीं पता होगा इसका आंसर, यूजुअली नहीं समझता है। लोग बोलते हैं ऐसा कैसा फोर्स बड़ा ले रहे हो, प्रेशर यहाँ पर दोनों ले रहे हो, सो एरिया तो हमने ड्रॉप को, बबल को बड़ा किया है ना हमने, बट नहीं, मैथ्स क्या कहती है, मैथ्स कहती है भाई तुम एलएचएस में एक चीज चेंज कर रहे हो, आरएचएस में एक ही चीज को चेंज कर सकते हो। ओके, दोनों चीजों को चेंज नहीं कर सकते हो आप। ओम्स लॉ भी यही कहता है, V directly proportional to I, तो V change होगा तो I change होगा, तो V is equal to I R formula है, सो V कम करोगे I कम होगा, R तो कांस्टेंट ही रहेगा ना।
V बढ़ाओगे I बढ़ेगा, R constant ही रहेगा। LHS में एक चीज चेंज कर रहे हो तो RHS में आप एक ही चीज को चेंज कर सकते हो। तो हमने यहाँ पर फोर्स एक्सिस में लिया है, प्रेशर एक्सिस में लिया है, तो एरिया ओरिजिनल वाली जो थी वही कंसीडर करते हैं। ये इसका मैथमेटिकल रीजन है, I hope समझा होगा। उसके बाद कुछ भी नहीं बचता है, फोर्स का एक्सप्रेशन यहाँ डालेंगे, इन दोनों को इक्वेट करेंगे, क्या हो जाएगा, pi pi cancel, delta R delta R cancel, R R यहाँ से कैंसिल, फोर वन ज़ा फोर, फोर टू ज़ा यहाँ पर एट। ये हो जाता है मेरा फाइनल एक्सप्रेशन मेरे बबल का, और मेरे ड्रॉप का। क्या हो जाता है, ये हो जाता है फाइनल एक्सप्रेशन मेरे ड्रॉप का। बोलो बबल के लिए फॉर्मूला बनानी है, क्या करेंगे, कम ऑन। सो बबल के लिए फॉर्मूला बनानी है। सो बबल में अंदर भी एयर होती है, बाहर भी एयर होती है, सो मल्टीप्लाई करेंगे टू से। So excess pressure P I minus P zero मेरा यहाँ से आ जाएगा फोर टी बाय are के यहाँ से बराबर। ओके, चलिए, सो बेसिक सा डेरिवेशन था, I hope आपको समझ में आया होगा। आता भी है ये तीन तीन चार चार मार्क्स के लिए बोर्ड एग्जाम्स में हमारा पूछा भी जाता है। चलिए डिस्कस करते हैं कॉन्सेप्ट ऑफ कैपिलरी एक्शन। जब हम दिया जलाते हैं, ओके, जब हम दिया जलाते हैं सो हम क्या करते हैं, हम दिया जलाते हैं तो बेसिकली हम क्या करते हैं, हम कॉटन, यहां तक अगर घी है सो ये होता है यहाँ से मेरा कॉटन, सो ये मेरा कॉटन ऐसे यहाँ तक बाहर तक आता है। सो बेसिकली कॉटन में से हमारी यहाँ से ज्योति जलती है, राइट। सो ये बेसिक सा मैकेनिज्म होता है दिया जलने का। पर मुझे एक बात बताइए, क्या ये वाले सरफेस, जो ये वाली कॉटन है, क्या ये मेरे घी के साथ डायरेक्ट कांटेक्ट में है क्या? कम ऑन। सो ऑब्वियसली बात है, नजर आ रहा है कि दिए में घी तो नीचे तक ही होता है, बट स्टिल ये वाले सेक्शन से फायर ट्रांसफर होके पता नहीं कैसे जलती है। तो इसके पीछे का रीजन होता है बेसिकली कैपिलरी एक्शन। जैसे हमारे दिमाग में, हमारे शरीर में न्यूरॉन्स होते हैं, न्यूरॉन्स आपको पता है कि गर्म चीज पे चटका लगा, मिली सेकंड्स में यहां से न्यूरॉन्स यहां तक ब्रेन तक पहुंचते हैं और ब्रेन बोलता है हाथ पीछे कर, तो हाथ पीछे कर लेते हैं हम लोग, राइट। सो उसी प्रकार से कैपिलरी एक्शन भी यही होता है कि कैपिलरीज के फॉर्म में, जैसे हमारे शरीर में ब्लड होता है, वीन्स होती हैं, आर्टरीज होती हैं, हार्ट में कैपिलरीज होती हैं, धीरे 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 करके कनेक्ट कर करके ये लोग आपस में क्या करते हैं, फ्लो करते हैं from the pressure of high region to low region. जहां पर घी ज्यादा है, जहां पर घी कम है, हाई प्रेशर से लो प्रेशर में हमारी घी का यहाँ पर फ्लो होना स्टार्ट हो जाता है। Okay, so that is the concept of capillary action. उसी प्रकार से अगर मुझे झाड़ को पानी देना है तो क्या करूं, बाल्टी लेके इस वाले पत्ते पे मारूं, ऐसा लेके फट ऊपर करके ऐसा मारूं, नहीं करते हैं हम। क्या करते हैं, हम पानी देते हैं यहाँ पर रूट्स वाले सेक्शन में। पानी कहाँ देते हैं, रूट्स वाले सेक्शन में देते हैं। Then capillary के फॉर्म में वो पानी सोख हो हो के हो हो के हो हो के हाई रीजन से लो रीजन के तरफ वो खुद ब खुद पानी हमारा पहुंचते जाता है। उसी प्रकार से जब आप नहाने जाते रहोगे, आप अपना टॉवेल रखते रहोगे, तो कभी-कभी देखते रहोगे कि आपका यहाँ पर समझो बकेट में टॉवेल डिप हो जाता है। क्या नोटिस करते रहोगे कि आपका बकेट में टॉवेल डिप हो जाता है। अगर नहीं नोटिस किया है तो कर सकते हो कभी भी नोटिस। ऐसे बकेट में क्या हो जाता है, टॉवेल यहाँ पर डिप हो जाता है। समझो बकेट में पानी यहाँ तक है, ओके, समझो बकेट में यहाँ पर पानी है, सो आइडियली स्पीकिंग टॉवेल यहीं तक गीला होना चाहिए, बरोबर। आइडियली स्पीकिंग टॉवेल कहाँ तक गीला होना चाहिए, जहां तक बकेट में पानी है वहां तक गीला होना चाहिए, बट यूजुअली ऐसा नहीं होता है, ऐसा नहीं होता है यूजुअली। यूजुअली क्या देखते हैं हम, हमारा टॉवेल यहाँ तक कुछ गीला हो जाता है, ओके, टॉवेल यहाँ तक ऐसा गीला गीलापन यहाँ तक आ जाता है। सो इसी एक्टिविटी को हम कहते हैं कैपिलरी एक्शन, कि धीरे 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 करके हमारी जो लिक्विड है वो ट्रांसफर होते जाती है हाई रीजन से लेकर के लो रीजन तक। ओके, सो ये हो जाता है एक टॉपिक। और दूसरा टॉपिक यहाँ पर हो जाता है हमारे इस चैप्टर में कैपिलरी के बारे में। ओके, सो कैपिलरी आपने देखा होगा, कैपिलरी बेसिकली एक स्ट्रॉ होती है, बट छोटी स्ट्रॉ होती है जिसका रेडियस होता है या डायमीटर होता है वन मिलीमीटर के अक्रॉस, यानी बहुत छोटी सी यहाँ पर हमारी कैपिलरी होती है। और ये आप लोगों को एक्सपेरिमेंट है, सरफेस टेंशन एक्सपेरिमेंट है, एक्टिविटी है फिजिक्स प्रैक्टिकल में कि आप कैपिलरी को डिप करते हो तो आप देखते हो पानी राइज होता है, राइट। सो अभी वो पानी राइज होता है because आपकी लिक्विड कॉन्केव मिनिस्कस वाली है। अगर आप कॉन्वेक्स मिनिस्कस वाली लिक्विड में पानी डालोगे तो ऑब्वियस सी बात है कैपिलरी डालते ही उसमें फॉल आता है। तो आप समझते हैं इसके पीछे का रीजन हमारा क्या है। सो कैपिलरी एक्शन समझने से पहले समझते हैं द फेमस उंगली रूल। ओके, उंगली रूल आपकी लाइफ में बहुत ज्यादा मदद करेगा आगे चल के, आपको बहुत रियलाइजेशंस होंगी कि कितना जरूरी होता है उंगली रूल को समझना। बहुत बेसिक सा टॉपिक है, उसकी मदद से आप काफी कैपिलरी की चीजें ऐसे ही सॉर्ट कर सकते हो। चलिए समझते हैं। तो बेसिकली कंसीडर करते हैं यहाँ पर एक प्लेन सरफेस है मेरे पास, ना कॉन्केव मिनिस्कस है ना कॉन्वेक्स मिनिस्कस है, पर मेरे पास एक एकदम प्लेन मिनिस्कस यहाँ पर है, सीधा सरफेस है। सरफेस टेंशन क्या कहता है, मॉलिक्यूल्स खींचेंगे तो हो सकता है मतलब लेफ्ट साइड के मॉलिक्यूल्स भी खींचेंगे, राइट साइड के मॉलिक्यूल्स भी खींचेंगे, तो यहाँ पर भी फोर्स होगा मॉलिक्यूल्स के वजह से, यहाँ पर भी फोर्स होगा मॉलिक्यूल्स के वजह से। सो नेट फोर्स कुछ भी नहीं होगा, कैंसिल हो जाएगा सेंटर वाले मॉलिक्यूल के लिए। तो इस वजह से अगर मैं ऊपर वाले पॉइंट पे प्रेशर कैलकुलेट करने का कोशिश करूं और नीचे वाले पॉइंट पे प्रेशर कैलकुलेट करने का कोशिश करूं तो प्रेशर मेरा सेम ही आएगा, कुछ भी फर्क नहीं होगा। तो प्लेन सरफेस पे क्या होता है, जस्ट बिलो है, ये बहुत ज्यादा दूर नहीं है, ये वन मिलीमीटर ऊपर और वन मिलीमीटर नीचे की यहाँ पर बात हो रही है, ज़ीरो पॉइंट वन मिलीमीटर ऊपर और ज़ीरो पॉइंट वन मिलीमीटर नीचे की बात हो रही है। सो मेरा प्रेशर सेम होता है। सो जितना प्रेशर ऊपर होगा उतना ही प्रेशर यहाँ पर नीचे होगा प्लेन सरफेस के लिए। ओके, चलिए कंसिडर करते हैं यहाँ पर कॉन्केव मिनिस्कस। तो कॉन्केव मिनिस्कस में क्या होगा, कॉन्केव मिनिस्कस में टेक्स्ट बुक का एक्सप्लेनेशन क्या है, टेक्स्ट बुक का एक्सप्लेनेशन वही है कि यहाँ वाले मॉलिक्यूल्स इस तरफ खींचेंगे, तो यहाँ पर एक टेंशन का फोर्स होगा, यहाँ वाले मॉलिक्यूल्स इस तरफ खींचेंगे तो यहाँ पर टेंशन का फोर्स होगा। बोलो रिजल्टेंट कहाँ आएगा? रिजल्टेंट आएगा सीधा बीच में, because resultant यहाँ पर ऊपर के तरफ आ रहा है, सो ऊपर के तरफ यहाँ पर प्रेशर क्या होगा? ऊपर के तरफ प्रेशर यहाँ पर ज्यादा होगा, नीचे के तरफ प्रेशर यहाँ पर कम होगा, सो पी ए यहाँ पर हो जाएगा मेरा पीबी से ज्यादा। ओके चलिए, बट मैं क्या करता हूँ स्टूडेंट्स को इसमें इतना ज़्यादा टेक्स्ट बुक में आ, मतलब इतना ज़्यादा ये वाला आता नहीं है Board Exam में ऐसे, तो हम लोग क्या करते हैं, हम लोग मैं उंगली रूल सिखाता हूँ। ओके, सो उंगली रूल बेसिकली क्या कहता है, जहां पर उंगली वहां पर आपका प्रेशर ज़्यादा। ओके, उंगली रूल क्या कहता है? उंगली रूल कहता है जहां पर आपकी उंगली वहां पर प्रेशर ज्यादा। मुझे बताइए अगर मेरे पास एक प्लेन सरफेस है, मुझे प्लेन सरफेस को ये शेप में कंसीडर करना है, क्या करना पड़ेगा? मुझे यहां से ऐसे मेरी उंगली डालनी पड़ेगी। बोलो एग्री करते हो क्या, है ना? सो यहाँ से मुझे अपनी फिंगर डालनी पड़ेगी तभी इसका शेप ऐसा बनेगा। तो बोलो उंगली कहाँ है? उंगली ऊपर वाले साइड है, सो प्रेशर कहाँ होगा? प्रेशर ऊपर के तरफ ज्यादा होगा, नीचे के तरफ कम होगा। कुछ वेक्टर विक्टर रिजॉल्व करने की जरूरत है ही नहीं। उसी प्रकार से टेक्स्ट बुक का एक्सप्लेनेशन आपको चाहिए, टेक्स्ट बुक एक्सप्लेनेशन यही है कि यहाँ पर सरफेस टेंशन का फोर्स मॉलिक्यूल्स की वजह से यहाँ होगा, यहाँ पर सरफेस टेंशन का फोर्स यहाँ होगा, रिजल्टेंट यहाँ बनेगा। सो बेसिकली नीचे प्रेशर क्या होगा? नीचे प्रेशर यहाँ पर ज्यादा होगा। पर मुझे बताइए उंगली रूल से ये और इजीली आप कर सकते हो, राइट? उंगली रूल क्या कहती है? उंगली रूल कहती है जहां पर उंगली वहां पर प्रेशर ज्यादा। सो बेसिकली ये सरफेस को ऐसा बनाना है तो क्या करना पड़ेगा, नीचे से मुझे उंगली डालनी पड़ेगी। सो नीचे से उंगली डालनी पड़ेगी, सो नीचे प्रेशर क्या हो जाएगा, यहाँ पर नीचे मेरा प्रेशर ज्यादा हो जाएगा। सो यहाँ पर वही जो नीचे लिखा है, pressure at B will be greater than pressure at A. ठीक है, सो ये बेसिक सा फंडा है, आपको जो भी वे से समझ सकता है आप कर सकते हो। आइए समझने का प्रयास करते हैं इस मिनिस्कस के बारे में। तो सबसे पहली पहली बात तो ये मिनिस्कस कैसा है, सो ये मिनिस्कस यहाँ पर मुझे देख के नजर आ रहा है, ये है मेरा यहाँ से कॉन्वेक्स मिनिस्कस। क्या है यहाँ से, ये मेरा कॉन्वेक्स मिनिस्कस है। बोलो कॉन्वेक्स मिनिस्कस में प्रेशर कहाँ ज्यादा होगा? Come on, so convex meniscus में प्रेशर ज्यादा होगा जहां पर उंगली है। सो प्रेशर मेरा बी पॉइंट का क्या होगा, ज्यादा होगा एज कंपेयर टू प्रेशर मेरे ए पॉइंट का। ए और सी क्या है? ए और सी यहाँ पर सेम हाइट पे है, सो सेम हाइट पे प्रेशर क्या होता है, सेम हाइट पे प्रेशर सेम होता है। सो पी ए और पी सी क्या होगा, यहाँ पर मेरा सेम होगा। यहाँ पर ये प्लेन सरफेस है, प्लेन सरफेस के लिए क्या देखा था, प्लेन सरफेस के लिए हमने देखा था ऊपर और नीचे प्रेशर सेम होता है। सो पीसी और पीडी पे प्रेशर क्या होगा, पीसी और पीडी पे यहाँ पर प्रेशर मेरा सेम होगा। सो इन दोनों इक्वेशन से मुझे नजर आ रहा है कि अरे यहाँ पर तो सब, सब जगह प्रेशर सेम ही है। सो जितना प्रेशर ए पे है उतना ही प्रेशर सी पे है और उतना ही प्रेशर डी पे है। पर मुझे बताइए बी पे प्रेशर क्या है? बी पे प्रेशर ए से ज्यादा है। अगर बी पे प्रेशर ए से ज्यादा है सो हर एक से ज्यादा होगा, सो इन सबसे ज्यादा प्रेशर किसके पास है? इन सबसे ज्यादा प्रेशर है बी के पास। प्रेशर ज्यादा है, इक्विलिब्रियम में आना चाहता है तो क्या करेगा? प्रेशर को रिलीज करेगा। प्रेशर रिलीज कैसे करेगा? खुद की हाइट कम कर देगा। P is equals to the H rho G, height come pressure come. So basically अगर आपकी पहले हाइट यहां तक थी तो कैपिलरी आप जैसे ही डिप करोगे सो आपकी हाइट कैपिलरी में यहां पर फॉल हो जाएगी। और आप, आप लोगों ने जो एक्सपेरिमेंट कॉलेज में किया है, कॉलेज में आप लोग मर्क्यूरी यूज नहीं करते हो, आप लोग यूज करते हो वाटर। यूजुअली आप लोग वाटर और डिटर्जेंट को यूज करते हो, तो वो सिचुएशंस में कैपिलरी में राइज होता है, वो भी आप यही लॉजिक लगा के निकाल सकते हो। बट यहाँ पर I hope आप लोगों को लॉजिक समझा, बहुत ज्यादा सिंपल ही लॉजिक था। फाइनली डिस्कस करते हैं the last derivation for this chapter, surface tension. इसके बाद fluids in motion no doubt बाकी है। सो ये डेरिवेशन बहुत बेसिक सा हो जाता है। So let's start. इसके दो तरीके होते हैं, एग्जाम में पूछा हो कौन सा तरीका करना है तो उस हिसाब से ध्यान देना। अगर आपको बोला है कि फोर्सेस का मेथड करो तो फोर्सेस वाला मेथड ही करना। ओके, दो मेथड्स होते हैं। ओके, सो लेट्स स्टार्ट. चलिए, सो ये हो जाता है सबसे पहला पहला मेथड, ये होता है यूजिंग प्रेशर डिफरेंस। तो अगर आपसे पूछा जाता है प्रेशर डिफरेंस मेथड से करो, सो आप इस मेथड का यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हो, बहुत ही ज्यादा बेसिक है। Let's start. सो यहाँ पर प्रेशर डिफरेंस हमें यूज करना है, सो ऑब्वियस सी बात है प्रेशर डिफरेंस का ही हम इस्तेमाल करते हैं। तो हाल ही में हमने देखा था कि प्रेशर किसके बराबर होता है, हमने देखा था प्रेशर यहाँ पर होता है P I minus P zero. यहाँ पर पानी है, पानी है का मतलब है यहाँ पर ड्रॉप है, सो ड्रॉप के लिए प्रेशर हो जाता है हमारा टू टी बाय यहाँ पे आर के बराबर। क्या हो जाता है यहाँ पर? हो जाता है टू टी बाय हमारे आर के बराबर, जहां पे आर क्या था, आर था हमारा जो भी ड्रॉप था उसका बेसिकली यहाँ से रेडियस, राइट। Are क्या था, आर था हमारे ड्रॉप का यहाँ से radius. At the same time मुझे पता है जो प्रेशर हम कैलकुलेट करते हैं, जो नेट प्रेशर होता है सब चीजों को सॉल्व करके वो होता है एच रो जी के बराबर। उसके ऊपर हमने एक सवा घंटा हाल ही में बताया है। सो मैं इसी को लिख दूंगा कि प्रेशर हो जाता है H rho G is equal to two T by यहां से आर के बराबर। अब अगर आपको रट्टा मार के करना है तो ये 30 सेकंड्स में डेरिवेशन खत्म होता है, पर अभी मुझे इंसानियत के नाते, टीचर होते होने के नाते एक बार समझाना पड़ेगा, तो समझाने में सिर्फ यहाँ पर थोड़ा सा एफर्ट लगता है, बाकी कुछ नहीं। कंसीडर करते हैं यहाँ पर हम कैपिलरी। सो मिनिस्कस कैसा है, मिनिस्कस यहाँ पर हम कंसीडर कर रहे हैं हमारा यहाँ पर कॉन्केव मिनिस्कस है, तो बना देता हूं यहाँ पर मैं कॉन्केव मिनिस्कस।
कॉन्केव मेनिस्कस यहाँ पर मैंने बनाया है, सो यहाँ पर कॉन्केव मेनिस्कस जो भी मैंने बनाया है, सो बोलो हमको यहाँ पर ड्रॉप का रेडियस कैपिटल आर गिवन है, राइट, है ना। सो मुझे कैपिटल आर को ही यहाँ पर गायब करके कुछ सब्सटीट्यूट करना है, तो कंसीडर करते हैं ड्रॉप यहाँ से मेरा इमेजिनरी ड्रॉप, है ना, इमेजिनरी ड्रॉप कंसीडर करते हैं, जिसका रेडियस कितना है, जिसका रेडियस है यहाँ से मुझे गिवन है आर के बराबर। रेडियस कितना गिवन है, रेडियस मुझे यहाँ से गिवन है आर के बराबर। सो यहाँ से लेके मैं क्या करता हूँ, यहाँ से मैं इसको ड्रॉ कर देता हूँ और ये है मेरा यहाँ से आर के बराबर। कैपिलरी का रेडियस क्या है, सो कैपिलरी का रेडियस मैं कंसीडर करता हूं मेरा स्मॉल are के बराबर। कैपिलरी का रेडियस क्या कंसीडर करता हूं, कैपिलरी का रेडियस मैं कंसीडर करता हूं मेरा यहां से स्मॉल are के बराबर। ओके चलिए, सो कैपिलरी का रेडियस मैं कंसीडर कर सकता हूं, ऊपर भी ले सकता हूं, नीचे भी ले सकता हूं, तो इसको कंसीडर कर देता हूं यहां से मैं स्मॉल are के बराबर। एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट कहाँ से बनता है, सो एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट बनता है हमारा टेंजेंट बनाते हैं हम फ्री सरफेस से, तो ये मैंने यहाँ से टेंजेंट बना दिया, सो ये वाला एंगल हो जाएगा यहाँ से मेरा टीटा के बराबर। चलिए अब ये वाला एंगल यहाँ से टीटा के बराबर है, ये यहाँ से रेडियस मैंने सीधा लिया है 90 डिग्री पे, सो ये पूरा एंगल है 90 डिग्री, जिसमें से ये वाला एंगल टीटा के बराबर है, सो ये एंगल हो जाता है 90 माइनस टीटा के बराबर, सो ये हो जाएगा यहाँ से 90 माइनस टीटा के बराबर मेरा एंगल। स्फीयर में रेडियस कितना एंगल बनाता है, कम ऑन, थोड़ी देर पहले ही हमने सीखा था स्फीयर में रेडियस कितना एंगल बनाता है, तो स्फीयर में रेडियस कभी भी एंगल बनाता है 90 डिग्री के बराबर। सो ये टोटल एंगल कितना है, ये टोटल एंगल है यहाँ से 90 डिग्री के बराबर, जिसमें से क्या है, जिसमें से ये वाला एंगल है 90 माइनस थीटा के बराबर, सो ऊपर वाला एंगल ऑब्वियसली कितना हो जाएगा, हो जाएगा यहाँ से थीटा के बराबर। सो ये वाला एंगल हो जाता है यहाँ से थीटा के बराबर। यहाँ से क्या हो जाता है, मुझे मिल जाता है ये मेरा कैपिटल आर, ये हो जाता है यहाँ से मेरा स्मॉल are, ये एंगल हो जाता है थीटा। बोलो कॉस थीटा अप्लाई कर सकते हो क्या, come on, so cos theta apply करेंगे, कॉस थीटा कितना हो जाएगा, कॉस थीटा कभी भी हमारा होता है ऑपोजिट, है ना, कॉस थीटा क्या हो जाता है, या फिर आप इसको ऐसा नहीं करके दूसरे वे में भी कर सकते हो, इधर भी आप यहाँ से आर लिख सकते हो, ऐसा करके भी कर सकते हो तो भी it's fine, are ऊपर भी लिख सकते हो, आर नीचे भी लिख सकते हो, जैसे भी आपको करना है आप अपने हिसाब से कर सकते हो, पर ठीक है यहाँ से आ रहा है ना आंसर, मैं क्यों करूं। कॉस थीटा होता है एडजेसेंट अपॉन में यहाँ से हाइपोटेन्यूज के बराबर, सो ये हो जाएगा मेरा रिलेशन। कैपिटल आर कितना हो जाएगा, हो जाएगा यहाँ से स्मॉल are upon में कॉस ऑफ थीटा के बराबर। तो मैं आपको कुछ देर पहले कह रहा था आपको समझना है, समझ के कर सकते हो, रट्टा मारना है रट्टा मार के कर सकते हो। सो जिन लोगों को समझने में इंटरेस्ट नहीं है, बोर्ड एग्जाम बस निकालना है सर, हम मला पास होला पाहिजे, <laughs> कमेंट आती है सर ये, ये, ये बताओ जिसमें बस पास होना है, मेरे को कुछ ज्यादा इंटरेस्ट नहीं है फिजिक्स में, तो मुझे बताइए बोर्ड एग्जाम में आपको डायग्राम समझाना है क्या? कम ऑन, बोर्ड एग्जाम में डायग्राम समझाना नहीं है, है ना। अगर Board Exam में डायग्राम समझाना ही नहीं है तो ये सब करना है क्या? नहीं करना है। ये सब करना है क्या? नहीं करना है। सीधा लिखना है from the diagram we can see that, है ना, या by applying trigonometry we get, सीधा लिखना है। टेक्स्ट बुक वालों ने समझाया है क्या? ऐसा कुछ नहीं समझाया है, तो ऑब्वियस सी बात है आपको भी नहीं समझाना है। तो अगर वैसा लॉजिक देखें तो डेरिवेशन बहुत ज्यादा छोटा बन जाता है। सो एच रो जी किसके बराबर आ जाता है? एच रो जी यहाँ पर बराबर आ जाता है हमारे टू टी अपॉन में कैपिटल आर के बराबर, जहां से आर का वैल्यू कितना है वो है स्मॉल आर अपॉन में कॉस ऑफ थीटा के यहाँ से बराबर। चलिए, तो सरफेस टेंशन कितना मिलेगा? सरफेस टेंशन यहाँ से मिलेगा R H rho ji upon में टू कॉस थीटा। ध्यान से देखो, चार स्टेप में डेरिवेशन समाप्त होता है। कम ऑन, Board Exam में आपको एंगल वेंगल नहीं समझाना है। ये है स्टेप नंबर वन, ये है स्टेप नंबर टू, ये है स्टेप नंबर थ्री, ये है आपका स्टेप नंबर फोर। डेरिवेशन हो जाता है यहां से समाप्त। बढ़ते हैं आगे की तरफ, डिस्कस करते हैं। ये मैंने कुछ दिखाने के लिए शायद बताया होगा, बट डेरिवेशन हो गया तो अब मैं, हाँ अच्छा, ये है हमारा मेथड टू के लिए ये डायग्राम यूज करेंगे। चलिए, मेथड टू हो जाता है यूजिंग फोर्सेस। ओके, मेथड टू कैसे करना पड़ता है? यहां से करना पड़ता है हमको यूजिंग फोर्सेस। आइए समझने का हम यहाँ पे प्रयास करते हैं। सो, मेरा मिनिस्कस कैसा है? मेरा मिनिस्कस यहाँ पे है वापस से कॉन्केव मिनिस्कस, तो ये है मेरा मिनिस्कस। सरफेस टेंशन का फोर्स अगर मैं कांटेक्ट पे देखूं, पॉइंट ऑफ कांटेक्ट पे देखूं तो फोर्स का डायरेक्शन क्या होगा? पॉइंट ऑफ कांटेक्ट पे देखूं तो फोर्स का डायरेक्शन कुछ ऐसा होगा। पॉइंट ऑफ कांटेक्ट पे देखूं तो फोर्स का डायरेक्शन क्या होगा? पॉइंट ऑफ कांटेक्ट पे देखूं तो फोर्स का डायरेक्शन कुछ ऐसा होगा। अब मुझे बताइए एक वेक्टर को कितने कंपोनेंट में स्प्लिट कर सकते हैं? सो एक वेक्टर को हम दो कंपोनेंट में स्प्लिट कर सकते हैं। यहां से हो जाएगा एक कंपोनेंट, यहां से हो जाएगा मेरा दूसरा कंपोनेंट, बरोबर। सो एक कंपोनेंट मेरा यहां बनेगा, एक कंपोनेंट मेरा यहां बनेगा। आइए समझने का प्रयास करते हैं। कंसीडर करते हैं ये वाला एंगल मेरा यहाँ से थीटा के बराबर है। क्या कंसीडर करते हैं? ये वाला एंगल थीटा के बराबर है। कंसीडर नहीं करते हैं, एक्चुअली ये वाला एंगल थीटा के बराबर होता है। आप टेंजेंट लगाओ तो ये अगर एंगल ऑफ कॉन्टेक्ट है तो वो वर्टिकली ऑपोजिट एंगल मिलेगा, राइट। अगर यहां से आप टेंजेंट बनाओगे तो ये वर्टिकली ऑपोजिट एंगल के वजह से ये वाला कंपोनेंट हो जाता है मेरा टी कॉस थीटा, यहां वाला कंपोनेंट हो जाता है मेरा टी साइन थीटा के बराबर, और ऐसा मेरा राइट साइड में भी होता है। अब मुझे बताइए, पानी का ग्लास टू डायमेंशनल होता है कि थ्री डायमेंशनल होता है? कम ऑन, पानी का ग्लास हमारा कभी भी थ्री डायमेंशनल होता है। तो ध्यान से देखो, टी साइन थीटा का फोर्स मेरा हमेशा हमेशा हॉरिजॉन्टल आ रहा है। टी साइन थीटा का फोर्स मेरा हमेशा क्या आ रहा है? टी साइन थीटा का फोर्स मेरा हमेशा हॉरिजॉन्टल आ रहा है। तो हर जगह वो हॉरिजॉन्टल ही मिलेगा, है ना। हर जगह क्या मिलेगा? हर जगह हॉरिजॉन्टल ही मिलेगा। तो अगर मैं पूरे ग्लास सरफेस के लिए बनाऊं, है ना, पूरे ग्लास सरफेस के लिए बनाऊं तो बोलो फोर्स क्या हो जाएगा? फोर्स बार बार कैंसिल हो जाएगा। लेफ्ट में अगर कोई मॉलिक्यूल है तो राइट में भी कोई मॉलिक्यूल है, सो लेफ्ट वाला फोर्स राइट को कैंसिल कर देगा।
ग्लास के पीछे के तरफ, कांच का ग्लास अगर मैं कंसीडर करता हूं, पीछे के तरफ कोई मॉलिक्यूल है तो आगे के पीछे की तरफ मॉलिक्यूल ऐसा फोर्स देगा, आगे वाला मॉलिक्यूल ऐसा फोर्स देगा, वापस से ये दोनों कैंसिल। यहां पर कोई मॉलिक्यूल है, वो पीछे वाला मॉलिक्यूल जो आपको नहीं दिख रहा है थ्री डी में, वो यहाँ वाला मॉलिक्यूल वो ऐसा फोर्स दे रहा है, यहाँ वाला ऐसा दे रहा है। ऐसे करके जो भी सरफेस टेंशन का साइन कंपोनेंट है आपस में हो जाएगा कैंसिल, पर कॉस कंपोनेंट यहाँ पर ऐड हो जाएंगे। कॉस कंपोनेंट क्या हो जाएंगे? कॉस कंपोनेंट यहाँ पर ऐड हो जाएंगे, because cos components हमारे कैसे बने हुए हैं? कॉस कंपोनेंट सारे के सारे वर्टिकल है, राइट। कॉस कंपोनेंट सारे के सारे क्या है यहाँ पर? कॉस कंपोनेंट सारे के सारे मेरे यहाँ पर वर्टिकल हैं। सो ऑब्वियस सी बात है ये क्या हो जाएंगे? कॉस कंपोनेंट्स मेरे सब यहाँ पर ऐड हो जाएंगे। चलिए, तो सरफेस टेंशन का फॉर्मूला क्या होता है? सरफेस टेंशन का ये मैंने वो बैंगल उसी के वजह से दिखाया है आपको दर्शाने के लिए कि सारे कॉस कंपोनेंट्स, मतलब क्या है, अगर आपको इमेजिनेशन नहीं होती है तो आप मम्मी का बैंगल लेके देख सकते हो। बैंगल में पेन को ऐसा सीधा सीधा रखो, आपको इमेजिनेशन आएगा कि ऐड हो रहा है। बैंगल में साइड से फोर्स बनाओ तो आपको पता चलेगा हर एक कंपोनेंट के लिए इक्वल एंड ऑपोजिट कुछ ना कुछ प्रेजेंट है। चलिए, सरफेस टेंशन का एक्सप्रेशन होता है surface tension is equals to the force per unit area. So upward force, cos component कौन सा है? अपवर्ड फोर्स हो जाएगा यहाँ से सरफेस टेंशन। सरफेस टेंशन का कौन सा component? Cos component times of area. ध्यान से देखो, मेरा सरफेस टेंशन सरफेस जो भी पॉइंट्स मेरी सॉलिड से कांटेक्ट में है उसके लिए ही वैलिड है, बरोबर। जो भी पॉइंट्स मेरी सॉलिड में कांटेक्ट है उनके लिए ही फोर्स अपने को बाहर मिला है, बीच वाली पॉइंट्स पे तो नेट फोर्स मेरा जीरो के बराबर हो जाएगा, है ना। सो, यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर एरिया के जगह मुझे डालना पड़ेगा सरकमफरेंस का एक्सप्रेशन, because जो भी कॉस कंपोनेंट्स मुझे मिला है जो सॉलिड के साथ कांटेक्ट में है उन्हीं के वजह से मिला है, राइट। सो बेसिकली ऐसे सिचुएशंस में एरिया के जगह मुझे क्या डालना पड़ेगा, मुझे डालना पड़ेगा यहाँ पर सरकमफरेंस, जो कि हो जाता है हमारा यहाँ से टू पाई are के बराबर। चलिए बोलो, डाउनवर्ड फोर्स कौन सा होता है? जिंदगी में डाउनवर्ड फोर्स एक ही होता है, weight which is equal to the mg के बराबर। जब से सीरीज स्टार्ट किया है मास का कोई भी वैल्यू है क्या? मास की कोई रिस्पेक्ट नहीं है, मास हो जाएगा डेंसिटी इंटू वॉल्यूम के बराबर। डेंसिटी कितना होता है कुछ नहीं कर सकते, पर वॉल्यूम क्या होगा? वॉल्यूम यहाँ पर हो जाएगा पूरा का पूरा वॉल्यूम ऑफ अ सिलेंडर, है ना, because wait तो पूरे के पूरे पानी के वजह से होगा। सो यहाँ पर हो जाएगा volume of a cylinder which is equal to the pi r square h के बराबर। चलिए, ये है अपवर्ड फोर्स, ये है डाउनवर्ड फोर्स। बोलो मोशन हो रहा है क्या? मोशन नहीं हो रहा है तो मैं क्या कह सकता हूं कि अपवर्ड फोर्स मेरा डाउनवर्ड फोर्स के यहां पर बराबर है। दोनों को इक्वेट करेंगे एंड आंसर यहां से आ जाएगा। So T cos theta into two pi r मेरा है अपवर्ड फोर्स, डाउनवर्ड फोर्स है मेरा density into pi r square h times of g के बराबर। Pi pi cancel, radius radius का square cancel, tension is equal to हो जाएगा आर एच रो जी और यहाँ से टू कॉस थीटा चला जाएगा डिनोमिनेटर में, and that is the final expression for the surface tension due to a capillary tube.
सो, इसी प्रकार से हमारा सरफेस टेंशन का यहाँ पर भाग भी हो जाता है समाप्त। सरफेस टेंशन में थोड़ा सा फिजिक्स फील होता है। ओके, Pressure में मैंने आपको बताया फिजिक्स का फील थोड़ा कम होता है, पर सरफेस टेंशन में प्रैक्टिकल पार्ट यहाँ पर थोड़ा ज्यादा है। और ये वाला जो पार्ट था, ये वाला तो just for the sake of proof था, तो ज्यादा टेंशन में आने की कोई जरूरत नहीं है। चलिए स्टार्ट करते हैं फाइनली हमारा द लास्ट पार्ट, जिसका नाम है fluids in motion. So start करते हैं फ्लूइड्स इन मोशन। काफी छोटा सा पार्ट है, स्वीट सा पार्ट है। सो बेसिकली यहाँ पर दो प्रकार के फ्लो हमें समझने पड़ते हैं। जब ये लेक्चर स्टार्ट हुआ था तब हमने कुछ प्रॉपर्टीज पढ़ी थी आइडियल फ्लूइड की। मैंने कहा था आगे जाके मैं आपको चीजों को समझाऊंगा। सो बेसिकली ये वही पार्ट पर हम आ पहुंचे हैं। सो दो प्रकार के फ्लो होते हैं। पहला पहला फ्लो होता है स्ट्रीमलाइन फ्लो, दूसरा फ्लो होता है यहाँ पर टर्बुलेंट फ्लो। ये दो इमेजेस से ही सारी चीजें आप समझ सकते हो। टर्बुलेंट फ्लो और स्ट्रीमलाइन फ्लो सब आपने घर पे रोज देखते रहोगे। सो जिन जिन के घर पे मोटर से पानी आता है, कहां से पानी आता है, जिन जिन लोगों के घर पे मोटर से पानी आता है, तो जब आप मोटर को जस्ट स्टार्ट करते हो, ओके, मोटर को आपने स्टार्ट किया, पानी के साथ है, पानी ऐसा फड़ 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 करके आता है, राइट, है ना। सो वो सिचुएशन में क्या आप पानी की वेलोसिटी प्रिडिक्ट कर सकते हो? आंसर है नहीं कर सकते हैं, because पानी अब तक आया नहीं है, आने वाला है। ओके, चलिए, जब पानी फड़फड़ कैसा कर रहा है तब क्या आप उसका डायरेक्शन प्रिडिक्ट कर सकते हो? सो बेसिकली उसका डायरेक्शन भी हम प्रिडिक्ट नहीं कर सकते हैं, because अब तक वो पूरा अनस्टेडी स्टेट में है। ओके, एंड एक समय होता है जब पानी फड़फड़ करके एकदम ऐसा आना स्टार्ट हो जाता है, तो जब ऐसे आना स्टार्ट हो जाता है तब उसका डायरेक्शन प्रिडिक्ट कर सकते हैं। हाँ कर सकते हैं, एकदम सीधा है, मस्त सरल, कांस्टेंट वेलोसिटी हो जाती है एक समय के बाद। सो बेसिकली क्या वेलोसिटी प्रिडिक्ट कर सकते हो यहाँ पर? यस, वेलोसिटी प्रिडिक्ट कर सकते हैं। क्या डायरेक्शन प्रिडिक्ट कर सकते हो? यस, डायरेक्शन प्रिडिक्ट कर सकते हैं। सो बेसिकली कई सारी चीजें यहाँ पर हम प्रिडिक्ट कर सकते हैं। ओके, तो ये वाले फ्लो को हम कहते हैं स्ट्रीमलाइन फ्लो और इस फ्लो को हम कहते हैं टर्बुलेंट फ्लो। टेक्स्ट बुक में बहुत बढ़िया तरीके से चार्ट दी गई है, उसको पढ़ो, बहुत ज्यादा अच्छी है, उसमें भी यही सब बातें लिखी है। By the way, streamline flow में क्या होता है, अगर मैं यहाँ पर पैरेलल लाइंस बनाऊं, कि अगर मैं क्या बनाऊं, यहाँ पर पैरेलल लाइंस बनाऊं, सो बेसिकली वो पैरेलल लाइंस कभी इंटरसेक्ट नहीं करती हैं। ओके, पैरेलल लाइंस यहाँ पर इंटरसेक्ट नहीं करती हैं because layers के बीच में एकदम यूनिफॉर्मिटी है, प्रॉपर सब यूनिफॉर्मली सब हो रहा है। ये फर्स्ट बेंचर है, ये लास्ट बेंचर है। यहाँ पर पैरेलल क्या लाइंस बनाने का भी कुछ पॉसिबिलिटी नहीं है, कोई लेयर यहाँ जा रहा है, कोई लेयर यहाँ से आ रहा है, कोई लेयर इधर जाएगा, सब एक दूसरे को आपस में कट कर रहे हैं। सो, यही हो जाती है हमारी कुछ बेसिक बेसिक बातें regarding the streamline and turbulent flow. इसके बाद आ जाती है सबसे इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी। हम लोग कहते हैं कि स्ट्रीमलाइन फ्लूइड्स में वेलोसिटी कांस्टेंट होती है। हम लोग क्या कहते हैं, स्ट्रीमलाइन फ्लूइड्स में क्या होता है, स्ट्रीमलाइन में वेलोसिटी कांस्टेंट होती है, बट ऐसा नहीं होता है।
वेलोसिटी कांस्टेंट नहीं होती है, वेलोसिटी किसी पॉइंट पे कांस्टेंट होती है। दोनों बातों में फर्क है। काफी लोग क्या बोलते हैं, स्ट्रीमलाइन फ्लूइड्स में वेलोसिटी कांस्टेंट होती है, गलत हो जाएगा। स्ट्रीमलाइन फ्लूइड्स में वेलोसिटी किसी पर्टिकुलर पॉइंट पे कांस्टेंट होती है। क्या होती है? वेलोसिटी किसी पर्टिकुलर पॉइंट पे कांस्टेंट होती है। आइए समझने का यहां से प्रयास करते हैं। कंसीडर करते हैं पानी मेरा यहां से अंदर आ रहा है और पानी यहां से मेरा बाहर जा रहा है। पानी किससे बना हुआ है? सो ये जो हम पानी देख रहे हैं, पानी बना हुआ है वाटर मॉलिक्यूल से, बरोबर। ये जो मैं लाइंस बना रहा हूं, लाइंस बेसिकली क्या है, बहुत सारे वाटर मॉलिक्यूल्स अगर ऐसे एक साथ आप देखोगे और दूर से देखोगे बहुत ज्यादा, तो आपको एक लाइन के प्रकार में ही नजर आते हैं। और ऐसे इनफाइनाइट लाइंस जब जुड़ जाती हैं तो हमको पानी का ऐसे एक लेयर नजर आता है। सो कंसीडर करते हैं यहाँ पर मेरे पास दो मॉलिक्यूल है। क्या कंसीडर करते हैं? कंसीडर करते हैं यहाँ पर मेरे पास दो मॉलिक्यूल है। अगर ये मोशन स्ट्रीमलाइन होगा, ओके, अगर ये मोशन क्या होगा, अगर ये मोशन स्ट्रीमलाइन होगा, सो बेसिकली अगर यहां पर एक कंसीडर करता हूं ये पॉइंट, ओके, समझते हैं कि यहां पर मेरा ए पार्टिकल आके गिरता है। क्या गिरता है यहाँ पे? ए पार्टिकल आके गिरता है। सो बेसिकली अगर ए वाला पार्टिकल यहाँ पे आके गिरता है तो मैं देखता हूं ए की वेलोसिटी यहां पर होती है फाइव मीटर पर सेकेंड, ठीक है। कंसीडर करते हैं यहाँ पर अब दूसरा पार्टिकल है, दूसरे पार्टिकल का नाम है यहाँ पर बी पार्टिकल। तो अगर ये मोशन स्ट्रीमलाइन मोशन है तो जब बी वाला पार्टिकल भी यहाँ गिरेगा, जब बी वाला पार्टिकल भी इस पॉइंट पे आएगा, सो बी का वेलोसिटी भी होगा पांच मीटर पर सेकेंड के बराबर। वेलोसिटी किसी पर्टिकुलर पॉइंट पे कांस्टेंट होती है, याद रखना अगेन। ओके, सो जैसे जैसे फिर मोशन आगे बढ़ेगा, मोशन आगे बढ़ेगा, यहां आते आते वेलोसिटीज यहाँ पे बदल जाएंगी। तो बोलो क्या यहाँ पर वेलोसिटी पांच रहेगी क्या? नहीं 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 नहीं, ऐसा जरूरी नहीं है। अब इतना घूम के आएगा सो काइनेटिक एनर्जी उसकी बढ़ चुकी होगी ऑब्वियसली। तो बेसिकली यहाँ पर कंसीडर करते हैं वेलोसिटी दस मीटर के बराबर है। सो अगर वेलोसिटी यहाँ पे दस मीटर के बराबर है बी की, तो बोलो ए की वेलोसिटी भी कितनी होगी? सो ए की वेलोसिटी भी अगर ए वाला मॉलिक्यूल मेरा यहाँ पर पहुंचेगा तो उसकी वेलोसिटी भी यहाँ पर होगी दस के बराबर। सो इस वजह से हम कहते हैं स्ट्रीमलाइन मोशन में वेलोसिटी पर्टिकुलर पॉइंट्स पे कांस्टेंट होती है। वेलोसिटी अलग रहेगी, इधर अलग रहेगी, इधर अलग रहेगी, इधर अलग रहेगी, पर जितने भी मॉलिक्यूल्स उस पॉइंट पे आएंगे उस समय पे जब वो पास हो रहे हैं तब वेलोसिटी सेम होगी। यही कॉन्सेप्ट हो जाता है हमारे यहाँ पर स्ट्रीमलाइन मोशन का। क्या हो जाता है स्ट्रीमलाइन का कॉन्सेप्ट, जबकि यहाँ पर, अ, टर्बुलेंट में तो ऐसा कोई भी कॉन्सेप्ट एज सच एग्जिस्ट नहीं करता है। चलिए अब कंसीडर करते हैं यहाँ पर कुछ डेफिनेशंस, because definitions के बिना अधूरा अधूरा हो जाएगा चीजों को समझना। सो यहाँ <laughs> कंसीडर कर, ये थोड़ा सा फनी डल गया है, I am sorry, time का शॉर्टेज था। सो बेसिकली यहाँ पर कंसीडर करते हैं डेफिनेशन। सो यहाँ पर डेफिनेशन क्या होता है? सो बेसिकली जब हम गाड़ी चलाते हैं, डेफिनेशन से पहले हम थोड़ा सा गाड़ी पे आते हैं। सो गाड़ी हम किस प्रकार से चलाते हैं? सो तीन तरीके होते हैं गाड़ी चलाने के।
पहला पहला तरीका होता है सेफ तरीका। एग्जाम्पल तौर पे आपके घर वाले पीछे बैठे हैं तो आप गाड़ी एकदम स्लो चलाते हो, या फिर आप अपने घर के आसपास हो, शहर में हो, बहुत ट्रैफिक है तो गाड़ी आप स्लो चलाते हो, तो आप कंसीडर कर सकते हो ये वैसा स्लो मोशन है। ओके, कभी कभी क्या होता है, सुबह का टाइम है या आधी रात का टाइम है, हम लोग क्या करते हैं, हम लोग गाड़ी एकदम फास्ट, मतलब कितना भी हम ना ना बोले बट यूजुअली हम गाड़ी को बहुत ज्यादा भगा लेते हैं कभी ना कभी, मैं नहीं कह रहा हूँ हमेशा, बट कभी ना कभी हम लोग क्या करते हैं, ये ऑब्वियसली बहुत ज्यादा फास्ट हो गया, ये ये बहुत ज्यादा स्लो मोशन हो आ गया है, ये बहुत ज्यादा फास्ट मोशन आ गया है, तो यूजुअली ऐसा कभी कभी गाड़ी को हम एक्सट्रीम भगा देते हैं। तो ये दोनों एक्सट्रीम्स हैं। यहाँ पर गाड़ी हंड्रेड परसेंट मेरे कंट्रोल में है, रास्ते पे कुत्ता वुत्ता आ जाए मैं ब्रेक लगा सकता हूं, यहां पर गाड़ी बिल्कुल भी मेरे कंट्रोल में नहीं है। ओके, पर इन दोनों के बीच में भी एक स्टेट होती है जब गाड़ी फिफ्टी फिफ्टी है। मतलब अगर यहां पर समझो मैं कंसीडर करता हूं मेरी वेलोसिटी थर्टी मीटर पर सेकेंड है, यहां पर क्या कंसीडर करता हूं, कंसीडर करता हूं वेलोसिटी मेरी थर्टी मीटर पर सेकेंड है, यहां पर कंसीडर करता हूं नॉट मीटर पर सेकेंड, गाड़ी यूजुअली किलोमीटर पर आवर में होती है। सो यहां पर अगर मैं तीस के स्पीड पे हूं और यहां पर अगर मैं सौ के स्पीड पे हूं तो एक स्टेट ऐसा होता है जब मेरी गाड़ी कंट्रोल में होती है, कंसीडर करता हूं पचास से साठ किलोमीटर के बीच। ओके, है ना। सो जब पचास के पचास और साठ किलोमीटर के स्पीड के बीच, मतलब वो रेंज में मेरी गाड़ी चल रही है तो फिफ्टी फिफ्टी है। अगर डॉगी बहुत दूर है ब्रेक लग भी जाएगी, अगर कोई अचानक से आ गया तो ब्रेक लगाने में टाइम लगेगा, मतलब गाड़ी को रुकने में टाइम लगेगा। सो यहां पर हंड्रेड परसेंट कंट्रोल है, यहां पर कुछ भी कंट्रोल नहीं है। ये स्टेज में, ये स्पीड के बीच में चला रहा हूं तो मैं बोल नहीं सकता हूं, डिपेंड करता है सिचुएशन पे। उसी प्रकार से हमारा फ्लूइड स्ट्रीमलाइन फ्लो करने वाला है या टर्बुलेंट फ्लो करने वाला है, डिपेंड करता है वेलोसिटी पे। और जो वेलोसिटी का टर्म है जिसके बेसिस पे हम जज करते हैं उसको हम कहते हैं क्रिटिकल वेलोसिटी। क्या कहते हैं उसको? हम कहते हैं critical velocity. The velocity beyond which a streamline flow becomes turbulent is called as critical velocity. Okay, so basically example तौर पे यहां तक कोई वेलोसिटी है, okay, जब तक मेरी स्पीड बढ़े जीरो से लेके ये नंबर तक मैं पहुंचूं तब तक लिक्विड क्या होगी, तब तक लिक्विड होगी मेरी स्ट्रीमलाइन। स्ट्रीमलाइन का मतलब है प्रॉपर तरीके से कंट्रोल्ड होगी, प्रॉपर डायरेक्शन वेलोसिटी सब मैं प्रिडिक्ट कर सकता हूं। पर एक पर्टिकुलर कोई वेलोसिटी ऐसी होगी जैसे यहां पर 60 किलोमीटर पर आवर में 61 हो गया, गाड़ी मेरी ऐसे हो जाएगी, आउट ऑफ कंट्रोल हो जाएगी। तो बेसिकली वो वेलोसिटी जैसे ही मैं पार करता हूं लिक्विड मेरी हो जाती है टर्बुलेंट लिक्विड। सो बेसिकली ये जो बीच वाली वेलोसिटी है, जो बॉर्डर लाइन है, इसको हम कहते हैं क्रिटिकल वेलोसिटी। क्या कहते हैं इसको? हम कहते हैं क्रिटिकल वेलोसिटी।
सो एग्जाम में जब भी स्ट्रीमलाइन और टर्बुलेंट आपसे पूछा जाए तो पहले पहले तो डेफिनेशन लिखना है ना। The velocity which is less than the critical velocity is termed as, मतलब उस वेलोसिटी में अगर मेरी लिक्विड है तो अब मैं कहूँगा my liquid is in streamline motion. If the velocity of my fluid is more than the critical velocity, then my fluid is in turbulent motion. तो ऐसे आप बता सकते हो कि क्रिटिकल के ऊपर है तो टर्बुलेंट, क्रिटिकल के नीचे है तो स्ट्रीमलाइन। इसके बेसिस पे यहाँ पर आ जाती है एक फॉर्मूला। आइए समझने का प्रयास करते हैं। सो, ये फॉर्मूला का भी एक मीनिंग है, आओ समझते हैं। सो, यहाँ पर ये है क्रिटिकल वेलोसिटी। सो आप देख सकते हो क्रिटिकल वेलोसिटी यहाँ पर है inversely proportional to the density, है ना। अब डेंसिटी जितना ज्यादा होगा उतना वेलोसिटी कम होगा। बोलो हनी, शहद, शहद का डेंसिटी क्या होता है? शहद का डेंसिटी बहुत ज्यादा होता है। सो अगर डेंसिटी बहुत ज्यादा है वेलोसिटी ऑब्वियस सी बात है कम हो जाएगी। सो इस वजह से ये वाले टर्म्स क्या है यहाँ पर इनवर्स प्रोपोर्शन में है। उसी प्रकार से डी का मतलब क्या होता है? डी का मतलब होता है डायामीटर। यहां पर मेरे पाइप का डायामीटर इतना है। अब मैं कंसीडर करता हूं मेरे पास कोई छोटा पाइप है, बोलो छोटे पाइप में वेलोसिटी कम होगी कि वेलोसिटी ज्यादा होगी? ऑब्वियस सी बात है अगर पाइप छोटा है तो वेलोसिटी ज्यादा होगी, राइट, है ना। सो जितना डायामीटर ज्यादा, जितना डायमीटर ज्यादा उतनी वेलोसिटी कम हो जाती है। इस वजह से ये दोनों टर्म्स यहाँ पे प्रेजेंट हैं हमारे डिनोमिनेटर में। ईटा होता है कोएफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी, अभी 10 मिनट में डिराइव करेंगे। आर एन होता है रेनॉल्ड्स नंबर। रेनॉल्ड्स नंबर यहाँ पर क्या होता है, एक कांस्टेंट के रूप में आप बोल सकते हो यहाँ पर आता है, because Reynolds number एक नंबर होता है। ओके, सो अब समझने का प्रयास करते हैं रेनॉल्ड्स नंबर क्या है। सो रेनॉल्ड्स नंबर बेसिकली एक वैल्यू होती है। क्या होती है रेनॉल्ड्स नंबर? एक कांस्टेंट होता है, constant. What is Reynolds number? Reynolds number होता है हमारे कांस्टेंट के बराबर। अगर रेनॉल्ड्स नंबर की वैल्यू हजार से कम है, ओके, अगर क्या है, अगर मेरे रेनॉल्ड्स नंबर की वैल्यू हजार से कम है, सो मैं कह सकता हूं मेरा फ्लूइड यहां पर स्ट्रीमलाइन है। मेरा फ्लूइड यहां पर क्या है, मेरा फ्लूइड यहां पर स्ट्रीमलाइन है। अगर मेरे रेनॉल्ड्स नंबर की वैल्यू 2000 से ज्यादा है, ओके, तो मैं फॉर श्योर कहूंगा कि मेरा मोशन क्या है, मेरा मोशन यहां पर है टर्ब्यूलेंट मोशन। मेरा मोशन क्या है, मेरा मोशन है टर्ब्यूलेंट। और अगर मेरा रेनॉल्ड्स नंबर 1000 और 2000 के बीच में है तो ये तो वही स्थिति हो गई जैसे मेरी गाड़ी 50 और 60 के बीच में है, तो मैं कहूंगा अनस्टेडी फ्लो है, मैं कुछ भी नहीं बोल सकता हूं। ओके, कभी फ्लो वैसा रहेगा, कभी लगेगा कि मैं गाड़ी कंट्रोल कर सकता हूं, कभी लगेगा कि यार कंट्रोल नहीं हो सकती है। ओके, सो रेनॉल्ड्स नंबर एक नंबर है जो नंबर के बेसिस पे हम बता सकते हैं मेरा फ्लूइड स्ट्रीमलाइन मोशन में है कि टर्बुलेंट में। और क्रिटिकल वेलोसिटी तो एक फिजिक्स का बेसिकली फॉर्मूला है जिसके बेसिस पे प्रिडिक्शंस की जा सकती हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं नया टॉपिक जिसका नाम है विस्कोसिटी।
सो विस्कोसिटी बेसिकली एक फ्रिक्शन की बात होती है। जब जब हम कहते हैं विस्कोसिटी, सो विस्कोसिटी का मतलब होता है विस्कस फोर्स। जैसे मैं कहूं इलेक्ट्रिक फील्ड, तो इलेक्ट्रिक फील्ड का मतलब होता है इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्स। मैं कहूं मैग्नेटिक फील्ड, तो उसका मतलब होता है मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्स। उसी प्रकार से विस्कोसिटी का मतलब क्या होता है, हम लोग बात करते हैं विस्कस फोर्स के बारे में। अब विस्कस फोर्स क्या होता है? विस्कस फोर्स बेसिकली हो गया फ्रिक्शन फोर्स, इंटरनल फ्रिक्शन। कौन सा फ्रिक्शन हो जाता है? हो जाता है यहां पर ये इंटरनल फ्रिक्शन। एग्जाम्पल तौर पे अगर पानी है, मुझे एक ग्लास से दूसरे ग्लास में शिफ्ट करना है, सो यहाँ पर मेरे पास एक ग्लास है और यहाँ पर मेरे पास एक ग्लास है, मुझे एक ग्लास से दूसरे ग्लास में शिफ्ट करना है। सो आप देखोगे कि पानी आसानी से शिफ्ट हो जाता है, बिकॉज पानी अगर मैं कंसिडर करूं ये तो अगेन इनफाइनाइट मॉलिक्यूल्स हैं जैसे हमने डिस्कस किया। पर अगर आप इसको ऐसे भी कंसिडर करते हो कि यहाँ पर इनफाइनाइट लेयर्स हैं मॉलिक्यूल्स को अगर आप लाइंस के टर्म्स में इमेजिन करो, like instead of drawing like this, एक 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 ऐसा बनाने के जगह अगर आप लाइंस इमेजिन करो तो यहाँ पर इनफाइनाइट लेयर्स हैं। और अगर पानी को मैं एक ग्लास से दूसरे ग्लास में शिफ्ट करता हूँ इजीली हो जाता है, बिकॉज जो दो लाइंस के बीच में, जो दो पेयर ऑफ मॉलिक्यूल्स, जो दो लाइंस पास हो रही है उनके बीच में फ्रिक्शन नेग्लिजिबल या बहुत कम होता है। पर अगर वही चीज मैं हनी में करूं, बाबा रे, पहला तो मेरे हिसाब से पांच सात मिनट तो लगेगा हनी को शिफ्ट करने में, अगर इतनी ज्यादा, अ, वैसी हनी होगी, प्योर हनी होगी तो, बिकॉज यहाँ पे विस्कस फोर्स बहुत ज्यादा होता है या फिर फ्रिक्शनल फोर्स, इंटरनल फ्रिक्शन बहुत ज्यादा होता है। सो ये हो जाता है हमारा बेसिक फंडामेंटल हमारे विस्कोसिटी का। कुछ फ्लूइड्स होती हैं जिसको हम आइडियली बोल सकते हैं कि non viscous fluid. Non viscous fluid में क्या होता है, नॉन विस्कस फ्लूइड के सारे लेयर्स, ये मैंने क्या बनाए हैं, ये मैंने बनाए हैं यहाँ पर लेयर्स बनाए हैं। क्या बनाए हैं? लेयर्स बनाए हैं। कोई बोलेगा लेयर्स का मतलब क्या होता है, वही जैसे मैंने अभी आपको बताया कि ग्लास में क्या इमेजिन करो, ग्लास में इमेजिन करो यहाँ पर पानी के ऐसे लेयर्स हैं, राइट। सो अगर ये लेयर्स हैं और मेरे पास एक नॉन विस्कस फ्लूइड है, सो नॉन विस्कस फ्लूइड का मतलब क्या होता है, नॉन विस्कस, विस्कस नहीं है यानी फ्रिक्शन नहीं है। सो फ्रिक्शन नहीं है तो सारे लेयर्स का वेलोसिटी क्या होता है, सारे लेयर्स का वेलोसिटी यहां पर सेम होता है। जिन लोगों को थोड़ा कम समझ रहा है वेट करो, अभी मैं आपको एक रियल लाइफ एग्जांपल देके सब चीजें समझाऊंगा। सो यहाँ पर वेलोसिटी कांस्टेंट होता है, बट अगर आप विस्कस फ्लूइड देखोगे, विस्कस फ्लूइड का मतलब होता है फ्रिक्शन है, इंटरनल फ्रिक्शन एग्जिस्ट करता है। तो ऐसे सिचुएशन में अगर आप देखोगे तो यहाँ पर वेलोसिटी हर लेयर का अलग है। वेलोसिटी क्या है, वेलोसिटी यहाँ पर हर लेयर का अलग अलग है। चलिए अब यहाँ पे रियल लाइफ एग्जाम्पल समझने के लिए हमें आना पड़ेगा किनारे पे, और आई होप यहाँ पर इस जगह पे मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स गए रहेंगे, नहीं तो आप रेफरेंस के लिए कोई और भी प्लेस इमेजिन कर सकते हो। आइए समझने का यहाँ पर प्रयास करते हैं।
ये है मेरा पूरा का पूरा यहाँ से पानी, राइट, है ना, गंगा नदी है बेसिकली। सो यहाँ पर ये है मेरे पास वाटर का एक फॉर्म, है ना। अब यहाँ पर क्या है, यहाँ पर साइड में है किनारा, तो यही चीज ग्लास में भी होती है। ग्लास में क्या होता है, यहाँ पर होता है सॉलिड, यहाँ पर होता है सॉलिड, और बीच में क्या होता है, बीच में होता है हमारा वाटर। तो इसी प्रकार से यहाँ पर भी सेम सिचुएशन है। मुझे बताइए अगर मुझे गंगा नदी में डुबकी मारने जाना है, कहाँ जाऊंगा? एकदम बीच में जाऊंगा कि किनारे पे ही रहूंगा? कम ऑन, बीच में जाऊंगा कि किनारे पे ही रहूंगा? सो ऑब्वियस सी बात है मैं किनारे पे ही रहूंगा। कहाँ रहूंगा? मैं किनारे पे ही रहूंगा। किनारे पे मैं क्यों रहूंगा? Because जो किनारा है, अगर मैं यहाँ पर बना दूं तो ये है मेरा किनारा, है ना, इसको इंग्लिश में शायद सी शोर ऐसा कुछ बोल सकते हो। सो बेसिकली ये है मेरा यहाँ पे किनारा, ओके, ये सॉलिड है, बरोबर। तो जो लेयर सबसे नजदीक है उसको मैक्सिमम फ्रिक्शन लग रहा होगा, एग्री करते हो क्या, है ना। जो पानी यहां से पास हो रहा है, बेचारे पानी को संघर्ष कर करके सीढ़ियों से ठोकर खा खा के खा खा के पास होना पड़ रहा होगा। सो फ्रिक्शन बहुत ज्यादा है, फ्रिक्शन बहुत ज्यादा है, उसके वजह से वेलोसिटी यहां पर कम होगी, है ना। वेलोसिटी क्या होगी? वेलोसिटी यहां पर कम होगी। कंसीडर करते हैं थोड़ा सा दूर एक लेयर, ओके, सो थोड़ा सा दूर एक लेयर है यहाँ पे सॉलिड से, ओके, आपको पता है पानी फ्लो होता है तो लेफ्ट राइट होता रहता है। सो ये लेयर किनारे से थोड़ा सा दूर है, because ये लेयर किनारे से थोड़ा सा दूर है तो इसमें फ्रिक्शन थोड़ा सा कम होगा, फ्रिक्शन थोड़ा सा कम हो जाएगा, वेलोसिटी यहाँ पर बढ़ जाएगी। वेलोसिटी क्या हो जाएगी? वेलोसिटी यहाँ पर बढ़ जाएगी। उसी प्रकार से कंसीडर करते हैं यहाँ पर नजदीक का लेयर, सो नजदीक के लेयर में सॉलिड से ये और दूर हो जाएगा, बट पड़ोस वाले लेयर्स में फ्रिक्शन है तो उसकी वेलोसिटी फिर भी कम होगी, बट उतनी कम नहीं होगी, उनसे तो ज्यादा होगी because solid से डायरेक्ट कांटेक्ट में नहीं है, सो वेलोसिटी यहाँ पर ज्यादा होगी। एंड फाइनली कंसीडर करते हैं बीच का लेयर, यहाँ पर तो सॉलिड से कोई कांटेक्ट है ही नहीं, सो यहाँ पर वेलोसिटी होती है सबसे ज्यादा मैक्सिमम। अब बोलो सॉलिड यहाँ भी है, किनारा उस पार भी है, अगर वहां से भी डायग्राम बनाऊं तो वापस से मेरा सेम ही डायग्राम बनेगा। बोलो एग्री करते हो क्या, है ना। जो लेयर सॉलिड के नजदीक वेलोसिटी कम, वेलोसिटी थोड़ा बढ़ेगी, वेलोसिटी और बढ़ेगी, ऐसे करते करते यहाँ पर हमें ये वाला डायग्राम देखो एज it is देखने को यहाँ पर मिल जाता। ओके, अब इतना समझ गए आप तो कुछ भी नहीं बचा है। सो फ्रिक्शनल फोर्स या फिर विस्कस फोर्स, ओके, ऐसा भी बोल सकते हो, is directly proportional to area. अगर आप एक बाल्टी से दूसरे बाल्टी में पानी शिफ्ट कर रहे हो तो फ्रिक्शन अलग होगा। अगर आप एक हनी की जार से दूसरी जार में शिफ्ट कर रहे हो हनी, तो फ्रिक्शन अलग होगा। अगर एक नदी से आप कुछ पानी कंसीडर कर रहे हो, तो नदी के लेयर्स बहुत बड़े-बड़े होते हैं तो फ्रिक्शन अलग होगा। तो विस्कस फोर्स डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है मेरे एरिया के, कि मैं एरिया कितना कंसीडर कर रहा हूं, ये मैं इतना एरिया कंसीडर कर रहा हूं या मैं छोटे से ग्लास जितना एरिया कंसीडर कर रहा हूं, सो ये मेरा डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है एरिया के।
विस्कस फोर्स डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है वेलोसिटी ग्रेडियंट के। क्या बोलते हैं इसको? हम कहते हैं वेलोसिटी ग्रेडियंट। वेलोसिटी ग्रेडियंट का यहाँ पर मतलब क्या है? हाँ, सो यूजुअली क्या होता है, यूजुअली हम लोग डेरिवेटिव्स देखते हैं। सो डेरिवेटिव्स में क्या होता है, डेरिवेटिव्स में नीचे हमेशा आता है समय। तो जब भी मैं डेरिवेटिव कहता हूं तो हमेशा इमेज क्या बनता है कि डी बाई डी टी तो रहेगा, फिर ऊपर कोई भी टर्म हो सकता है। पर यहां पर हम ग्रेडियंट इस वजह से कहते हैं because यहां पर वेलोसिटी समय का फंक्शन नहीं है। ऐसा नहीं है कि वेलोसिटी समय के साथ बदल रही है, वेलोसिटी यहां पर डिस्टेंस के साथ बदल रही है। डिस्टेंस थोड़ा है, वेलोसिटी बहुत कम है। डिस्टेंस बढ़ गया, वेलोसिटी बढ़ रही है, डिस्टेंस और बढ़ गया, वेलोसिटी बढ़ रही है, डिस्टेंस और बढ़ गया, वेलोसिटी बढ़ रही है, फिर डिस्टेंस और बढ़ गया तो वेलोसिटी घट रही है। सो वेलोसिटी का जो भी लेना देना है यहाँ पर वो एक्स के साथ है। इस वजह से ये टर्म को हम डिफाइन करते हैं एज अ वेलोसिटी ग्रेडियंट। यही चीज करंट इलेक्ट्रिसिटी में पोटेंशियोमीटर में भी होती है, तो वहां पर हम कहते हैं potential gradient because potential per unit length, divide में वहां पर भी लेंथ आता है। ओके, सो ये हो जाता है मेरा टर्म। प्रोपोर्शनैलिटी का साइन हटेगा, यहां पर आ जाता है कांस्टेंट। इसी कांस्टेंट को हम कहते हैं कोएफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी। क्या कहते हैं? इसी कांस्टेंट को हम कहते हैं कोएफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी। और यहां पर हमारा डेरिवेशन होता है समाप्त। अगर विस्कोसिटी के टर्म्स में इक्वेशन लिखनी हो तो ये वाले टर्म्स मेरे वहां आ जाते हैं, तो आप रीअरेंज करके भी इसको यूज कर सकते हो। सो काफी बेसिक एंड छोटा सा टॉपिक था हमारा यहाँ पर विस्कस फोर्स। चलिए बात करते हैं यहाँ पर कॉन्सेप्ट ऑफ स्टोक्स लॉ के बारे में। स्टोक्स लॉ, पहली पहली बात स्टोक्स लॉ वैलिड कब है? सो सिर्फ और सिर्फ स्टोक्स लॉ तब वैलिड है जब आप किसी विस्कस फ्लूइड में, अगर मेरे पास कोई एक बाल्टी है, बाल्टी के अंदर क्या पड़ी है, बाल्टी के अंदर पड़ी है यहाँ पर विस्कस फ्लूइड, उसके अंदर अगर आप बॉल फेंक रहे हो। ओके, सो स्टोक्स लॉ कभी-कभी लगता है, ऐसा हमेशा किधर भी नहीं लगेगा स्टोक्स लॉ में भी, क्योंकि अपन विस्कस फोर्स ही निकालते हैं। ओके, जिन लोगों को नहीं पता है सो बता दूं, स्टोक्स लॉ में भी हम विस्कस फोर्स कैलकुलेट करते हैं। तो हो सकता है आप कंफ्यूज हो जाओ कि विस्कोसिटी के टॉपिक में भी विस्कस फोर्स निकाला, ये वाला एक्सप्रेशन भी विस्कस फोर्स का है, स्टोक्स लॉ में भी विस्कस फोर्स निकाल रहे हैं। तो स्टोक्स लॉ सिर्फ और सिर्फ तब वैलिड है जब हमारे बाल्टी में कोई लिक्विड पड़ी हो और उसके अंदर हम बॉल फेंक रहे हैं। उसके अंदर क्या कर रहे हैं, उसके अंदर हम बॉल फेंक रहे हैं। स्टोक्स लॉ सिर्फ और सिर्फ हमारा तभी वैलिड होता है। चलिए अब मुझे एक बात बताओ, छोटा बॉल फेंकूंगा, बड़ा बॉल फेंकूंगा और उससे बड़ा बॉल फेंकूंगा, सो तीनों में विस्कस फोर्स सेम एक्ट होगा कि अलग एक्ट होगा? कम ऑन, सो ऑब्वियसली बात है यहाँ पर अलग एक्ट होगा बिकॉज एरिया ऑफ कांटेक्ट में बढ़ाते जा रहा हूँ, राइट। एरिया ऑफ कांटेक्ट क्या कर रहा हूँ, बढ़ाते जा रहा हूँ, सो विस्कस फोर्स अलग एक्ट होगा। सो यहाँ पर विस्कस फोर्स को हम कैसे डिफाइन करते हैं, आइए समझने का प्रयास करते हैं। विस्कस फोर्स डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है रेडियस को। इनडायरेक्टली हम वही कह रहे हैं, जितना ज्यादा रेडियस होगा उतना ज्यादा विस्कस फोर्स होगा, है ना, क्योंकि उतना ज्यादा कांटेक्ट करना पड़ेगा ना लिक्विड को, उतना ज्यादा मेहनत करना पड़ेगा, राइट। सो बेसिकली जितना कम रेडियस उतना कम विस्कस फोर्स, जितना ज्यादा रेडियस उतना ज्यादा विस्कस फोर्स।
उसी प्रकार से वेलोसिटी भी मैटर करेगी ना। मैं 10 सेंटीमीटर से बॉल फेंकूं और मैं फर्स्ट फ्लोर से बॉल फेंकूं, समझो मैंने मैदान पे जाके रखा है बाल्टी को और मैं किसी के घर फर्स्ट फ्लोर पे जाके ऐसा बॉल फेंक रहा हूं, ऑब्वियस सी बात है फर्स्ट फ्लोर पे फेंकूंगा पानी ऐसा उछल उछल के बाहर आ जाएगा, जबकि 10 सेंटीमीटर से उतना पानी तो उछल के बाहर नहीं आएगा। So viscous force directly proportional होता है वेलोसिटी जिससे हमने फेंका है, and finally viscous force proportional होता है हमारे कोएफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी को, because अगर, अगर मैं हनी में बॉल फेंकूंगा अलग रिएक्शन देखने को मिलेगा, अगर मैं पानी में बॉल फेंकूंगा पानी ऐसा उड़ उड़ के बाहर आ जाएगा। सो कोएफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी भी मैटर करता है। प्रोपोर्शनैलिटी का साइन हटता है, आता है कांस्टेंट, तो स्टोक ने एक्सपेरिमेंटली कांस्टेंट की वैल्यू निकाली six pi and F is equals to six pi eta R V हो जाता है हमारा यहाँ पर स्टोक्स लॉ का एक्सप्रेशन, जो कि मैं वापस बता दूं कब वैलिड है, सिर्फ और सिर्फ तब वैलिड है अगर आप बाल्टी में बॉल गिर रहा है और विस्कस फोर्स वो सिचुएशन में कि इस बॉल के ऊपर कितना विस्कस फोर्स लग रहा है आप वो निकालना चाहते हो तो। सो टेक्स्ट बुक में इसका डायग्राम कुछ ऐसा दिखाया गया है। सो मैंने आपको बताया पानी किससे बना होता है, पानी बना होता है लेयर्स में, बरोबर। अब ये लेयर्स के बीच में क्या आ गया, ये लेयर्स के बीच में यहाँ पर बॉल आ गया। सो स्टोक्स लॉ का डायग्राम आपको कुछ यूजुअली इस प्रकार से देखने को मिलता है कि विस्कस फोर्स हमारा कुछ इस प्रकार से डायरेक्शन आपको देखने को मिलता है, क्योंकि पानी यहाँ पर अब डिस्टर्ब हो चुका है। पानी क्या हो चुका है, पानी यहाँ पर हम डिस्टर्ब हो चुका है। चलिए फाइनली डिस्कस करते हैं derivation for terminal velocity. Usually students को टर्मिनल वेलोसिटी हार्ड लगता है, बट मैं सच्ची बता रहा हूँ टर्मिनल वेलोसिटी हार्ड नहीं है, बहुत ही ज्यादा आसान है, सरल है। बस दो equation F upward F downward करना है और खत्म हो जाता है derivation. Let's start. So terminal velocity, terminal velocity के पीछे काफी ज्यादा गहराई में फिजिक्स होती है। वैसे तो एग्जाम्पल तौर पे अगर मेरे से कोई छोटा स्टूडेंट मिलता है, टेंथ का स्टूडेंट मिलता है, तो मैं उसको बोलता हूँ कि कोई भी चीज नीचे गिरती है तो क्या एक्ट होता है, तो वो बोलता है सर ग्रेविटी एक्ट होती है। फिर मैं बोलता हूँ ग्रेविटी क्या होती है, तो वो बोलता है सर एक्सेलरेशन होता है। मैं बोलता हूँ एक्सेलरेशन से क्या होता है, वो बोलता है सर वेलोसिटी बढ़ती, बढ़ती है। सो मैं बोलता हूँ मतलब कोई भी चीज नीचे गिरती है तो उसकी कंटिन्यूअसली वेलोसिटी बढ़ती जाती है। बोलता है yes sir because gravity act हो रही है। तो मैं कहता हूं फिर इसका मतलब जो बारिश आ रही है, बारिश आ रही है एटमॉस्फेयर से, सो बेसिकली एटमॉस्फेयर हो जाता है हजारों किलोमीटर ऊपर। इसका मतलब अगर एक पानी के ड्रॉप के ऊपर ग्रेविटी एक्ट हो रही है, सो बारिश की वेलोसिटी धरती पर आते आते तो लाखों मीटर पर सेकंड हो जानी चाहिए। इसका मतलब न्यूज में आना चाहिए बारिश पड़ने से हुई एक्स लोगों की मौत। <laughs> बरोबर, because atmosphere से बारिश आ रही है, लाखों अरबों किलोमीटर दूर से आ रही है, सो बारिश पत्थर के तरह से सर पे लगे मतलब सीधा टाटा बाय बाय हो जाना चाहिए।
तो फिर टेंथ वाला ऐसा हंसता है, बोलते ही साइंस लूंगा ना तभी आंसर बताऊंगा। सो यही आंसर है, टर्मिनल वेलोसिटी। वेलोसिटी एक लिमिट तक बढ़ती है, उसके बाद टर्मिनेट हो जाती है वेलोसिटी, उसके बाद नहीं बढ़ती है। ओके, सो बेसिकली क्या होता है, जब डाउनवर्ड फोर्स mg act होता है रेन ड्रॉप के ऊपर, और जैसे जैसे रेन ड्रॉप नीचे आता है तो एयर रेजिस्टेंस ऊपर के तरफ एक्ट होता है, तो कुछ देर में वो बैलेंस हो जाते हैं। ये मैंने एक्स्ट्रा चीज एक बता दी, बैठे हैं बातें कर रहे हैं तो, पर टर्मिनल वेलोसिटी का ग्राफ देख लेते हैं। सो टर्मिनल वेलोसिटी का ग्राफ क्या होता है, इनिशियली वेलोसिटी बढ़ती जाती है, बढ़ती जाती है, बढ़ती जाती है और फाइनली यहाँ पर टर्मिनेट हो जाती है, यानी टर्मिनल वेलोसिटी टर्मिनेट हो जाना, आगे नहीं बढ़ती है उसके बाद। सो, उसी प्रकार से अगर मैं एक बॉल है मेरे पास, बॉल को फेंक रहा हूं, सो इनिशियली क्या होगा, जैसे जैसे नीचे आएगा उसकी वेलोसिटी यहाँ पर बढ़ती जाएगी, पर जैसे ही वो पानी में जाएगा, पानी में जाने के बाद उसकी वेलोसिटी टर्मिनेट हो जाती है। उसका रीजन समझ लेते हैं। सो पहले पहले तो हमने देखा कोई भी चीज बाल्टी से गिरती है पानी में तो उसके ऊपर स्टोक्स लॉ एक्ट होता है। स्टोक्स लॉ मतलब विस्कस फोर्स एक्ट होता है, तो विस्कस फोर्स कैसे एक्ट होता है, एक्ट होता है ऊपर के डायरेक्शन में। तो यहाँ पर हो जाएगा विस्कस फोर्स मेरा ऊपर के डायरेक्शन में, because liquid मेरी विस्कोसिटी प्रॉपर्टी शो करती है। ये तो अभी पढ़ा है, बचपन में क्या पढ़ा था, बचपन में हमने पढ़ा था बोयांट फोर्स लगता है ऊपर के डायरेक्शन में, है ना, बोयांट फोर्स लगता है ऊपर के डायरेक्शन में। सो ऊपर के डायरेक्शन में एक और फोर्स लगेगा जिसको आप अपवर्ड फोर्स भी बोल सकते हो, जिसको आप बोयांट फोर्स भी बोल सकते हो। दो फोर्सेस ऊपर लग रहे हैं, नीचे क्या लगेगा, नीचे लगता है हमारा यहाँ से mg का फोर्स, नीचे क्या लगता है, नीचे लगता है हमारा यहाँ से mg का फोर्स। ओके, सो हो गए दो अपवर्ड फोर्सेस हैं, एक डाउनवर्ड फोर्सेस है। इक्वेशन इस वजह से हमारा यहाँ पर वेलोसिटी टर्मिनेट हो जाती है because दोनों बैलेंस हो जाते हैं। चलिए करते हैं इक्वेशन को यहाँ पर सॉल्व। सो एक फोर्स नीचे है ड्यू टू ग्रेविटी, एक फोर्स ऊपर है विस्कस फोर्स, और दूसरा हो जाता है यहाँ से मेरा buoyant force. So upward force downward force is equal to हो जाता है यहाँ पर अपवर्ड फोर्स। डाउनवर्ड फोर्स किसके ऊपर है, किसके ऊपर है डाउनवर्ड फोर्स? तो डाउनवर्ड फोर्स है मेरा बॉल के ऊपर। किसके ऊपर है? बॉल के ऊपर है डाउनवर्ड फोर्स मेरा। सो because downward force मेरा बॉल के ऊपर है, सो यहाँ पर मास किसकी बात हो रही है, मास बात हो रही है मेरे बॉल के मास की। सो हो जाएगा यहाँ से mg के बराबर। ये तो सीधा स्टोक्स लॉ से हो जाएगा सिक्स पाई ईटा आरवी के बराबर। यहां पर बात हो रही है अपवर्ड फोर्स की, तो बोलो क्या होता है, जब भी पानी के लेयर में ऐसा कोई बॉल आ जाता है, कम ऑन, अगर आपके बाल्टी में पानी था, पानी में क्या आ चुका है, बॉल हो चुका है। सो बेसिकली पानी की हाइट क्या होती है, अगर पहले हाइट इतनी थी तो अब यहाँ पर हाइट बढ़ जाती है। हाइट क्या हो जाती है, हाइट यहाँ से हमारी बढ़ जाती है, राइट, है ना। सो यहाँ पर किसकी बात हो रही है, बोयांट फोर्स में किसकी बात होती है, बोयांट फोर्स में बात होती है हमारे पानी की। किसकी बात होती है, यहाँ पर बात होती है पानी की या फिर लिक्विड की, जो भी आपकी लिक्विड प्रेजेंट है। सो यहाँ पर क्या हो जाएगा, एम डैश जी हो जाएगा, हमारे लिक्विड की बात हो रही है, सो हो जाएगा एम डैश जी के यहां से बराबर।
मास क्या होता है? डेंसिटी इंटू वॉल्यूम के बराबर। सो यहाँ पर हो गया डेंसिटी इंटू वॉल्यूम का एक्सप्रेशन, ठीक है। डेंसिटी किसकी, यहाँ पर बात हो रही है बॉल की, सो डेंसिटी किसकी, डेंसिटी यहाँ पर हो जाएगी मेरी बॉल की। सो मैं लिख दूंगा यहाँ पर रो टाइम्स ऑफ बी के बराबर, यानी मैं बॉल की बात कर रहा हूं। यहाँ पर सिक्स पाई ईटा आर वी जैसा था वैसे का वैसा रखते हैं। यहाँ पर अब एम डैश में क्या आएगा, सो यहाँ पर एम डैश मेरा हो जाएगा डेंसिटी इंटू वॉल्यूम के बराबर। एम डैश किसके बराबर हो जाएगा, बराबर हो जाएगा डेंसिटी इंटू वॉल्यूम के बराबर। पर मुझे बताओ डेंसिटी किसकी, यहाँ किसकी बात हो रही थी, यहाँ बात हो रही थी लिक्विड की, तो डेंसिटी भी किसकी रहेगी, डेंसिटी भी यहाँ पर लिक्विड की रहेगी। तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ डेंसिटी ऑफ my liquid, है ना। फिर यहाँ पर बात हो रही है वॉल्यूम, वॉल्यूम किसका, सो वॉल्यूम यहाँ पर पानी का, जितना वॉल्यूम मेरा पानी का ऊपर आया है बेसिकली यहाँ पर उसकी बात हो रही है। पर अगर मैं ये वाली चीज लिखूंगा ना फिर डेरिवेशन मेरा लंबा हो जाता है, इस वजह से हम दिमाग लगाते हैं। मुझे एक बात बताओ, अगर मेरे बॉल ने 15 सेंटीमीटर क्यूब की जगह ली होगी तो मेरा पानी 15 सेंटीमीटर क्यूब ऊपर गया होगा, एग्री करते हो क्या, है ना। पानी ऊपर क्यों जाता है, because ball घुस गया है, बॉल ने जगह ले लिया है। अगर बॉल ने मेरे 20 सेंटीमीटर क्यूब की जगह ली होगी तो पानी मेरा 20 सेंटीमीटर क्यूब ऊपर गया होगा। तो ऐसा नहीं लग रहा है ये जो वॉल्यूम होगा ये वॉल्यूम ऑफ बॉल के बराबर ही होगा, है ना। ये जो बॉल, ये जो वॉल्यूम होगा ये वॉल्यूम ऑफ बॉल के बराबर ही होगा। सो उस वजह से यहाँ पर हम क्या डाल देते हैं, वॉल्यूम ऑफ बॉल ही डाल देते हैं। स्टूडेंट्स कंफ्यूज होते हैं सिग्मा रो सिग्मा रो, इस वजह से यहाँ पर मैं सिग्मा रो लेके ही नहीं आ रहा हूं। ये है डेंसिटी ऑफ बॉल, ये है अपना डेंसिटी ऑफ the liquid, बात खत्म। चलिए यहाँ पर भी टर्म सेम है, यहाँ पर भी टर्म सेम है, इसको वहां पर लेके जाओ, मोस्ट ऑफ द टर्म्स हो जाएंगे यहाँ से कॉमन। निकालनी है वेलोसिटी, v को यहाँ रखो, सारे टर्म्स को क्या कर दूंगा यहाँ से नीचे फेंक दूंगा। चलिए नीचे फेंकेंगे क्या हो जाएगा, पाई और पाई कैंसिल, आर यहाँ से कट हो जाएगा, यहाँ से बचेगा आर का स्क्वायर, टू टू जा होता है फोर, है ना, टू टू जा कितना होता है, टू टू जा होता है यहाँ से हमारा फोर के बराबर। सो टू टू जा हो जाएगा यहाँ से फोर के बराबर, टू थ्री जा हो जाएगा सिक्स के बराबर, थ्री थ्री जा होता है नाइन। यही हो जाती है हमारी फाइनल इक्वेशन। देखो बहुत आसानी से हो गया। इसमें फंसते क्या है स्टूडेंट्स, रो सिग्मा रो सिग्मा में फंसते हैं। देखो मैंने कुछ लेकर ही नहीं आया हूं, सीधा लिखो, बिंदास लिखो ना कि density of ball, density of liquid, okay, ऐसा लिखो अच्छे से, ठीक है। तो ये मैंने पूरा बॉल के लिए सॉल्व किया है, ये मैंने लिक्विड के लिए सॉल्व किया है, that's it. यहीं पे टर्मिनल वेलोसिटी का एक्सप्रेशन हो जाता है हमारा यहाँ पर समाप्त। चलिए फाइनली डिस्कस करते हैं नेक्स्ट इक्वेशन जिसका नाम है equation of continuity. So equation of continuity को सॉल्व करने से पहले मैं इसका मतलब बता देता हूं। इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी बहुत कॉमन सेंस वाली इक्वेशन है। इक्वेशन कहती है A V is equals to the constant, जहां पर ए का मतलब होता है एरिया, we का मतलब होता है velocity, area into velocity constant. इसका मतलब है जितनी छोटी एरिया, जितनी छोटी एरिया उतनी ज्यादा वेलोसिटी, है ना। अब यहाँ पर पाइप मेरा बहुत छोटा है, पाइप की एरिया बहुत कम है, तो पानी यहाँ से फर करके निकलेगा, ज्यादा वेलोसिटी से निकलेगा। ये तो हम करते रहते हैं, जब ऐसा मम्मी पाइप देती है किसी गार्डन में या कुछ करने के लिए, हमारा आदत होता है ऐसा प्रेस करके प्रेशर में पानी रिलीज करने का। सो एरिया कम, वेलोसिटी ज्यादा। उसी प्रकार से अगर एरिया ज्यादा, velocity come. So let's start. Okay, text book में इसका डेरिवेशन पता नहीं क्या किया है वो एक्चुअली जाने <laughs> आते हैं। चलो, सो वॉल्यूम is equal to क्या होता है? वॉल्यूम is equal to होता है एरिया इनटू लेंथ के बराबर। अगर मेरे पास एक पाइप है, उसका वॉल्यूम कैसे निकाल सकता हूँ? Area of cross section multiplied by जितनी भी लेंथ है, बरोबर। सो वही मैंने यहाँ पर लिखा है। मुझे क्या निकालना है? मुझे रेट निकालना है। क्या निकालना है? मुझे रेट निकालना है। मैं भाव की बात नहीं कर रहा हूं, मैं डेरिवेटिव की बात कर रहा हूं। सो रेट कब निकलता है? जब डेरिवेटिव में समय हो। सो बेसिकली यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर हम कर देंगे divide by T, right. So यहाँ पर क्या कर देंगे, वॉल्यूम को डिवाइड बाय टी, वहां पर भी डिवाइडेड बाय टी। बोलो डिस्प्लेसमेंट या लेंथ डिवाइडेड बाय टाइम क्या होता है? लेंथ डिवाइडेड बाय टाइम होता है वेलोसिटी के बराबर। अब यहाँ पर एक इक्वेशन बना के मैं छोड़ दूंगा। अब मैं बोलूंगा, बोलो जितनी मास अंदर जा रहा है उतना मास बाहर भी निकलना चाहिए, एग्री करते हो क्या? है ना, जितना मास अंदर जा रहा है, पाइप है, उतना मास बाहर भी निकलना चाहिए। मास खुद किसके बराबर होता है? कम ऑन। सो मास खुद बराबर होता है डेंसिटी इनटू वॉल्यूम के बराबर। किसके बराबर होता है? डेंसिटी इनटू वॉल्यूम के बराबर। बोलो अगर अंदर पानी गया है सो अंदर पानी ही रहेगा, है ना। अगर अंदर पानी गया है, एक अंदर रो डेंसिटी की लिक्विड गई है तो बाहर भी रो डेंसिटी की लिक्विड ही निकलेगी। सो यहाँ पर भी आएगा रो, यहाँ पर भी आएगा रो। वॉल्यूम की बात करें, बोलो वॉल्यूम यहाँ से क्या मिल सकता है? वॉल्यूम यहाँ से मुझे मिल सकता है एरिया इनटू वेलोसिटी इनटू यहाँ पर हो जाएगा यहाँ पर समय डेल्टा टी के बराबर। चलो, सो अगर पहले वाले की वॉल्यूम चाहिए तो हो जाएगा A one V one delta T, बरोबर। सेकंड की वॉल्यूम चाहिए तो हो जाएगा A two V two delta T, because समय तो सबके लिए सेम ही होता है। सो समय सेम ही है तो हो जाएगा कैंसिल। यहाँ पर मैंने डेटा डाल दिया, रो रो हो जाएगा कैंसिल। यही हो जाती है मेरी इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी। क्या हो जाती है? यही हो जाती है मेरी इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी, जो मैंने आपको पहले ही बताया था, A V is equals to the constant, है ना। अब कुछ बुक्स में दूसरा फॉर्म भी मेंशन्ड होता है। दूसरा फॉर्म यहाँ पर कुछ ऐसा मेंशन होता है कि dV by dt is equals to the constant. यहाँ पर v का मतलब वॉल्यूम है। V का मतलब क्या है? V का मतलब यहाँ पर वॉल्यूम है, because ये डेरिवेशन हमारी आई कहाँ से, ये डेरिवेशन हमारी यहाँ से आई। सो अगर इसका एंड रिजल्ट कांस्टेंट है तो शुरुआत का रिजल्ट भी कांस्टेंट होगा, तभी तो एंड रिजल्ट कांस्टेंट मिला है, मैथ्स है, राइट। ओके, सो ये हो जाता है बेसिक सा फंडा। नीट और जेडबलई में क्या करते हैं, नीट और जेडबलई में अलग-अलग लिक्विड्स देते हैं, तो ऐसे सिचुएशन में रो रो कैंसिल नहीं होता है, तो ये इक्वेशन नहीं बनती है, फिर ये इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी बनती है। पर महाराष्ट्र में मुझे नहीं लगता है कभी हिम्मत होगी उनकी दो मिक्स लिक्विड्स देने के लिए, पर मैं अपने मुंह से एक बार बता दे रहा हूं सेफर साइड।
चलिए फाइनली डिस्कस करते हैं द लास्ट डेरिवेशन जिसके वजह से स्टूडेंट्स को नींद नहीं आता है, बर्नौलीज थ्योरम। बातें करते करते हो जाएगा। सो एक मिनट के लिए पानी का ब्रेक ले लीजिए, थोड़ा सा पानी पीजिए एंड वापस यहाँ पर आइए। फट फट करके बर्नौली थ्योरम हमारा यहाँ पर दो मिनट में हो जाएगा, दो ढाई मिनट में बर्नौलीज थ्योरम हमारा समाप्त हो जाएगा। सो कर लेते हैं यहाँ पर हम start. So Bernoulli's theorem, basically Bernoulli's theorem सिर्फ और सिर्फ एक सिंपल चीज की बात करता है कि एनर्जी इज कंजर्व्ड। बस वो सिर्फ और सिर्फ एनर्जी इक्वेशन है कि एनर्जी हमेशा कंजर्व रहती है। अगर जैसे मैंने इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी का आपको सारांश बताया, ये वाला, अगर आपको बर्नौली थ्योरम का सारांश सुनना है तो आप सुन सकते हो, बहुत आसान है। बोलो अगर एरिया ज्यादा है, एरिया यहां पर क्या है, एरिया ज्यादा है, बोलो वेलोसिटी क्या होगी, वेलोसिटी कम होगी। सो वेलोसिटी कम होगी, हमको क्या लगता है, अभी चलो सीधा थ्योरम बताता हूं। तो बर्नौली कहता है कि अगर एरिया ज्यादा है तो प्रेशर भी यहाँ पे ज्यादा होगा। ओके, बस यही है बर्नौली थ्योरम का यूज, ये है बर्नौली थ्योरम का बेसिकली मतलब। ओके, ये इसकी शक्ल थोड़ी सी न्यूटन के तरह लग रही है, इस वजह से मैंने ब्लैक कलर में लगा है, ब्लैक कलर में रखा है क्योंकि <laughs> नहीं तो न्यूटन जैसा ही वाइब आ रहा है। चलिए स्टार्ट करते हैं बर्नौली, यहाँ पर हम थ्योरम कलर थोड़ा सा अलग लेते हैं। चलिए चलिए सो कंसीडर करते हैं यहाँ पर एक पाइप। सो पाइप का नीचे वाले सेक्शन का एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन है A1, वॉल्यूम है V1, प्रेशर है P1। दूसरा क्रॉस सेक्शन पर्पसली छोटा लिया है जहां पर एरिया है A2, वॉल्यूम है V2, प्रेशर है P2। सो यहाँ पर एनर्जी एनर्जी कंजर्वेशन की बात करती है। एनर्जीज पे पहुंचने के लिए ऑब्वियस सी बात है हमें वर्क डन से शुरू करना पड़ता है, बिकॉज वर्क डन ही जितना काम करेंगे उतनी ही एनर्जी यूज होगी। ओके, चलिए सो वर्क डन पे तो पहुंचना है, बट वर्क डन पे कैसे पहुंचेंगे तो उसके लिए हम इस्तेमाल करते हैं यहाँ पर वॉल्यूम्स का। फिजिक्स में जब भी आगे का डेरिवेशन होता है पिछली चीजों का यूज करना पड़ता है, तो इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी में भी वॉल्यूम का लॉजिक था, तो यहाँ पर भी हम वॉल्यूम का लॉजिक यूज करेंगे। सो वॉल्यूम होता है एरिया इंटू में डिस्टेंस के बराबर, ये दस बार हो चुका है। अगर सिलेंडर का वॉल्यूम चाहिए तो जितना भी एरिया है मल्टीप्लाई कर देंगे उसको पूरे के पूरे यहाँ पे डिस्टेंस से। चलिए पहले वाले सेक्शन का अगर एरिया चाहिए सो यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, हम छोटा सा इनफाइनाइटेसिमल सेगमेंट कंसीडर करेंगे जिसका लेंथ होगा कंसीडर कर लेंगे हम D1 के बराबर। उसी प्रकार से ऊपर वाले सेक्शन में भी एक छोटा सा सेगमेंट कंसीडर करेंगे जिसका लेंथ होगा D2 के बराबर। सो वॉल्यूम हो जाएगा A1 टाइम्स D1, सेकंड वाले का वॉल्यूम हो जाएगा A2 टाइम्स ऑफ D2 के बराबर। यहां पर लगा देंगे equation of continuity. Equation of continuity का आप लोगों ने ये वाला रूप तो देखा कि एरिया वेलोसिटी, एरिया वेलोसिटी का क्या लेना देना है, पर मैंने आपको कहा कि ये वाला रूप भी यूज होता है। सो ये वाला रूप क्या कहता है, वॉल्यूम का अगर डेरिवेटिव लेता हूं समय के साथ तो वो आ जाता है मेरा कांस्टेंट के बराबर। So dv by D T is equals to D हो जाता है यहां से मेरा कांस्टेंट के बराबर।
समय सबके लिए सेम होता है, सो मैं चाह के ऐसा भी कर सकता हूं dV is equal to constant multiply by dt के बराबर। कांस्टेंट से एक नंबर मल्टीप्लाई होगा, वापस कांस्टेंट ही मिलेगा। सो मैं ऐसा कह सकता हूं dV1 मेरा बराबर होता है dV2 के। सो बेसिकली यहां से क्या हो जाएगा, A1 D1 बराबर हो जाएगा A2 D2 के, और यहां पर मैं इसको डैश लिख के छोड़ देता हूं। ये सब आपको करना नहीं है एग्जाम में, देखो टेक्स्ट बुक में ये सब कुछ मेंशन भी नहीं है इतना ज्यादा, बट स्टिल यहाँ पर मैं आपको बता रहा हूं ताकि आपको रट्टा नहीं मारना पड़े। चलिए, सो वर्क डन किसके बराबर होता है? वर्क डन बराबर होता है फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट के। फोर्स किसके बराबर होता है? फोर्स होता है प्रेशर इनटू एरिया के। सो यहाँ पर हो जाएगा प्रेशर इनटू एरिया के बराबर। अब हम क्या करते हैं बोलो, अगर तुम सुबह नींद से उठे हो तुम्हारा एनर्जी है 100 जूल के बराबर, तीन घंटे बाद मैंने फोन किया तभी भी तुम्हारा एनर्जी 100 जूल के बराबर है, इसका मतलब तुमने कुछ भी काम नहीं किया है। So energy should be changed. So W से मेरा वास्ता नहीं है, मेरा वास्ता है dW से। सो यानी चेंज इन एनर्जी कैलकुलेट करेंगे। सो चेंज इन एनर्जी क्या हो जाएगा यहाँ पर, come on, change in energy कितना हो जाएगा, जितना मेरे पास पहले था है ना, माइनस जितना बाद में है। सो यहाँ पर पहले कितना था, सो यहाँ पर यही टर्म्स को फर्स्ट माइनस सेकंड करेंगे। So pressure of one, area of one, because work done इसके बराबर मुझे मिला है, pressure of first, area of first times distance of first, जो पहले था, जो सुबह उठते तुम्हारी एनर्जी थी, फिर माइनस करेंगे यहाँ पे सेकंड वाले फैक्टर को। अभी अभी हमने इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी से क्या देखा कि ए वन डी वन वैसे भी दोनों सेम है, तो क्या हो जाएंगे, ये दोनों फैक्टर्स यहाँ से हमारे हो जाएंगे कॉमन, और ए डी किसके बराबर हो जाएगा, ए डी हमारा बराबर हो जाएगा यहाँ पे एरिया इंटू डिस्टेंस किसके बराबर होता है, बराबर होता है वॉल्यूम के। सो यहाँ पर आ जाएगा मेरा ये इक्वेशन, ये हो जाता है हमारा यहाँ से इक्वेशन नंबर वन। चाहो तो बीस सेकंड स्क्रीन पे देख सकते हो, क्योंकि डर रहता है इसमें, डर रहता है स्टूडेंट्स को। सो मैंने पहले वॉल्यूम का फॉर्मूला लिखा, दोनों के लिए वॉल्यूम निकाली, इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी से दोनों के जो एग्जिस्टिंग टर्म्स थे उनको मैंने इक्वेट किया। वर्क डन क्या होता है, वर्क डन होता है फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट। फोर्स के जगह मैंने लिखा प्रेशर और एरिया, because वो हमने देखा है ऑलरेडी, और ये है आपका डिस्प्लेसमेंट। काम नहीं कैलकुलेट करना है, काम कितना किया है वो कैलकुलेट करना है, तो उसके लिए चेंज इन वर्क डन निकालना पड़ेगा, जो कि होगा जितना पहले था, जितनी तुम्हारी सुबह उठ के एनर्जी थी इनिशियली और जितनी तुम्हारी फाइनली है। सुबह उठे 100 जूल एनर्जी थी, शाम होते होते 10 जूल एनर्जी बची है, मतलब तुमने 90 जूल काम किया है। तो ये है हमारा एनर्जी का difference. A one D one, A two D two दोनों सेम ही है, या तो दोनों को ए वन ए टू बोलो, या तो दोनों को ए वन डी वन बोलो, या तो दोनों को ए टू डी टू बोलो। क्या हो जाएगा, सिंपली यहां से कॉमन निकालेंगे, ये हो जाता है इक्वेशन नंबर वन। बोलो वर्क डन किसके बराबर होगा, सो वर्क डन बराबर होगा जितना काइनेटिक एनर्जी में बदलाव आएगा प्लस जितना पोटेंशियल एनर्जी में बदलाव आएगा। ध्यान से देखो, हर जगह डी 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 कैलकुलेट हो रहा है। चलिए, काइनेटिक एनर्जी क्या होगी, half M V square. So basically second case का पहले निकालते हैं या फर्स्ट का भी पहले निकाल सकते हो, doesn't matter. So half M V two का स्क्वायर, मास रोटेशनल डायनामिक्स से देख रहे हैं, इज्जत नहीं है, सो मास क्या हो जाएगा, हो जाएगा यहाँ से डेंसिटी इनटू में वॉल्यूम के बराबर। सो ये हो जाती है काइनेटिक एनर्जी मेरे सेकंड केस की। इसी को देख के फर्स्ट केस का भी काइनेटिक एनर्जी यहाँ पर लिख सकता हूँ, हाफ हाफ ही रहेगा, डेंसिटी डेंसिटी ही रहेगी because liquid नहीं बदली है। ए टू डी टू लिखो या ए वन डी वन लिखो, दोनों सेम है। दूसरे लोग ए डी भी लिखते हैं वो भी चलेगा, सिर्फ यहाँ पर वेलोसिटी फर्क होगी। दोनों को माइनस कर दो, क्या हो जाएगा, सारे टर्म्स हमारे कॉमन होंगे, चाहे रो है चाहे हाफ है चाहे यहाँ पर ये वाला टर्म है। और ये वाला टर्म किसके बराबर है, बराबर है यहाँ से हम देख सकते हैं डीवी वॉल्यूम के बराबर है। किसके बराबर है, वॉल्यूम के बराबर है। सो काइनेटिक एनर्जी यहाँ पर मैंने लिख लिया। वर्क डन निकल चुका, काइनेटिक एनर्जी निकल चुकी, क्या करना है, सिर्फ और सिर्फ पोटेंशियल एनर्जी निकालना है। वो तो एक ही स्टेप में आएगा, M G H two minus H one, because यहाँ पर क्या बदल रहा है, यहाँ पर हाइट बदल रहा है, राइट, हाइट यहाँ पर बदल रही है। सो एम जी कितना हो जाएगा, एच वन नीचे वाली हाइट एच वन, ऊपर वाली हाइट यहाँ से एच टू, मास के जगह डाल दूंगा डेंसिटी इंटू वॉल्यूम। सब निकाल लिया है, इस इक्वेशन में डालो, सीधा आंसर यहाँ पर आ जाएगा। सो देखो मैंने वही किया है, सारे टर्म्स को इक्वेशन में डाला है, डीवी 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 कैंसिल। ये जो इक्वेशन है इसी को कहते हैं हम बर्नौलीज इक्वेशन। क्या कहते हैं इसी इक्वेशन को, हम कहते हैं बर्नौलीज इक्वेशन। That's it, समाप्त हुआ। सो ये वाला टर्म क्या इंडिकेट करता है, ये वाला टर्म इंडिकेट करता है काइनेटिक एनर्जी। ये वाला टर्म क्या इंडिकेट करता है, ये वाला टर्म इंडिकेट करता है हमारा पोटेंशियल एनर्जी। और ये वाला टर्म आया कहां से है, सो प्रेशर का डिफरेंस आया है वर्क डन से, तो हम कहते हैं ये उसका रिसेम्बलेंस है। बट इसमें अपन थोड़ा थियोरी में एडिशंस करते हैं जो यहाँ पर Board Exam के लिए थोड़ा सा भी नीड नहीं है। ओके चलिए, सो ये हो जाता है हमारा the famous Bernoulli equation. Okay चलिए, बट बर्नौली इक्वेशन क्या कहता है, बर्नौली इक्वेशन कहता है एनर्जी is conserved. Energy क्या है, एनर्जी कंजर्व्ड है। आप यहां पर एनर्जी निकालो सेम मिलेगी, आप यहां एनर्जी निकालो सेम मिलेगी। तो ऐसे सिचुएशन में अगर मुझे कंपेयर करना है, अगर मुझे क्या करना है, अगर मुझे कंपेयर करना है तो हम बर्नौली का दूसरा रूप इस्तेमाल करते हैं। हम कुछ ऐसा कहते हैं जैसे कंटिन्यूटी का कैसा रूप था, कंटिन्यूटी में हमारा रूप था यहाँ पर A V A one V one is equal to A two V two, है ना। एक्चुअल बर्नौली एक्चुअली क्या है, इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी ये है। ओके, पर अगर मुझे कंपैरिजन करना है तो मुझे दो चीजों को इक्वेट करना पड़ेगा। सो अगर बर्नौली प्रिंसिपल में भी आपको कंपैरिजन करना है तो हम कुछ नहीं करते हैं, सिर्फ वन वाले टर्म्स अलग, टू वाले टर्म्स अलग। तो देखो वही इक्वेशन आपको यहाँ पर वापस मिलती है, बट उसको हम इक्वेट वाले फॉर्म में लिखते हैं। और 99% ऑफ the times हम ये यूज करते हैं because हमको applications करने होते हैं बर्नौली के। बर्नौली तो प्रिंसिपल देके चला गया ना, उस पर हम ज्यादा भाव नहीं देते हैं, हम applications के लिए नीचे वाला फॉर्म ज्यादा यूज करते हैं। कुछ नहीं किया है, वन वाले टर्म्स और टू वाले टर्म्स को सिर्फ हमने यहाँ पर अलग लिखा है, नथिंग एल्स। ओके चलिए फाइनली डिस्कस करते हैं लास्ट टॉपिक, जो कि बातें करते करते तीन चार मिनट में हो जाएगा, applications ऑफ बर्नौली प्रिंसिपल, जिससे स्टूडेंट्स बहुत ज्यादा डरते हैं। Maharashtra Board वालों को डरने की चिंता नहीं है, बाकी स्टूडेंट्स डर सकते हैं, वो टॉपिक थोड़ा सा ह्यूज हो भी जाता है। सो, पहला पहला एप्लीकेशन यहाँ पर लिफ्टिंग ऑफ एन एरोप्लेन देख लेते हैं हम। सो लिफ्टिंग ऑफ एरोप्लेन में बेसिकली हम क्या देखते हैं यहाँ पर कि जहां पर एरोप्लेन के पंख हैं, बरोबर, जहां पर एरोप्लेन के विंग्स हैं, वहां पर हवा क्राउडेड हो जाती है। एयर क्या हो जाती है, एयर वहां पे क्राउडेड हो जाती है। एयर क्राउडेड होने का मतलब क्या होता है, बहुत ज्यादा वहां पर नैरो हो जाती है। नैरो हो जाने का मतलब क्या है, यहाँ पर एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन उसका छोटा हो जाता है। बोलो एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन यहाँ पर क्या हो जाता है, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन यहाँ पर कम हो जाता है। एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन कम मतलब बर्नौली क्या बोल के गया था, बर्नौली कह के गया था अगर एरिया ज्यादा प्रेशर ज्यादा, अगर एरिया कम प्रेशर कम, so area of cross section कम का मतलब है प्रेशर यहाँ पे कम हो जाएगा। सो नीचे प्रेशर हाई होता है, नीचे प्रेशर क्या होता है, नीचे प्रेशर हाई होता है, ऊपर प्रेशर लो होता है। बोलो चीजें कहां से कहां जाती हैं, हाई से लो प्रेशर, इस वजह से आपका एरोप्लेन उड़ पाता है। इस वजह से क्या होता है, एरोप्लेन आपका उड़ पाता है। उसी प्रकार से तूफान आता है तो घरों की छतें उड़ जाती हैं, because अगर किसी घर की छत का शेप कुछ इस प्रकार से है, अगेन वहां पर एरो एयर क्या हो जाती है, एयर बहुत ज्यादा नैरो हो जाती है। नैरो हो गई यानी एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन कम हो जाता है। एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन कम मतलब प्रेशर यहाँ पर लो हो जाता है, जबकि घर में प्रेशर हाई हो जाता है, सो इस वजह से हाई प्रेशर से लो प्रेशर छत सीधा ऐसे करके यहाँ से उड़ जाती है। कुछ भी नहीं है, बेसिक बेसिक बातें हैं। वेंचुरी मीटर, वेंचुरी मीटर क्या होता है, एक ऐसा डिवाइस होता है बेसिकली, ओके, ऐसा डिवाइस होता है, एक ट्यूब होता है पर्टिकुलरली, जिसमें पहला वाला एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन बड़ा होता है, A one is always greater than यहाँ पर ए टू, ठीक है, और इनकी हाइट सेम होती है। ध्यान में रखो क्या सेम होती है यहाँ पर, हाइट थ्रू आउट the same होती है। हाइट यहाँ पर क्या होती है, हाइट सेम होती है। मुझे बताइए अगर हाइट सेम है तो बर्नौली इक्वेशन में से हाइट कंसीडर करने की जरूरत है क्या? कम ऑन, अगर हाइट सेम है तो ये वाला टर्म और ये वाला टर्म यहाँ से कैंसिल हो जाएगा, तो इस वजह से आप देख सकते हो हाइट का टर्म यहाँ पर नहीं है, बाकी पूरी बर्नौली इक्वेशन यहाँ पर आप देख सकते हो, ठीक है। तो बेसिकली वेंचुरीमीटर में अपन क्या कर रहे हैं, वही लिखा है हमने कि energy is conserved. So first जगह पे जितनी एनर्जी होगी पॉइंट पी वन पे, उतनी ही एनर्जी पॉइंट पी टू पे होनी चाहिए। देखो दोनों सेम हाइट पे हैं, पी वन पी टू। चलिए क्या करेंगे यहाँ पर, अंदर लिक्विड तो सेम जाएगी तो डेंसिटी सेम ही रहेगा। पी वन माइनस क्या हो जाएगा, पी वन माइनस हो जाएगा यहाँ से हमारा पी टू के बराबर, बरोबर। और यहाँ पर बचेगा half rho V two minus V one का स्क्वायर। मुझे बताइए प्रेशर का असली रूप क्या होता है? लेक्चर की शुरुआत कहां से हुई थी? लेक्चर की शुरुआत हुई थी प्रेशर होता है एच रो जी के बराबर, तो प्रेशर इसके बराबर भी है, प्रेशर इसके बराबर भी है, इन दोनों को कर दूंगा यहां से इक्वेट, क्या हो जाएगा, रो रो हो जाएगा कैंसिल। यहां पर मुझे वेंचुरी मीटर के वेलोसिटीज की इक्वेशन मिल जाती है। क्या मिल जाती है? वेंचुरी मीटर के वेलोसिटीज की इक्वेशन मिल जाती है। तो वेंचुरी मीटर अगर मेरा है तो मुझे पता होगा उसकी हाइट कितनी है, मार्केट में लिखा होता है यूजुअली हाइट जब भी आप कोई अपरेटस खरीदते हो, वी वन वी टू, बाकी मैं वी वन एक्सपेरिमेंटली कैलकुलेट करूं तो वी टू मैं थियोरेटिकली कैलकुलेट कर सकता हूं। So this is all about the concept of venturi meter. So देखते हैं यहाँ पर लास्ट पार्ट, लास्ट पार्ट हो जाता है हमारा एफ्लक्स का पार्ट। एफ्लक्स सीबीएसई बोर्ड में बहुत अच्छे से दिया होता है। एफ्लक्स बेसिकली आपने देखा होगा, अगर मेरे पास एक सीधा लेयर है उसमें से पानी कहीं से यहाँ से निकलता है, पानी कहीं से यहाँ से निकलता है, पानी कहीं से यहाँ से निकलता है, तो जब पानी ऐसे प्रेशर में निकलता है उसको हम कहते हैं एफ्लक्स। अगर मेरे पास एक पन्नी है, पॉलिथिन है, उसमें मैं ऐसा होल कर दूं तो जो पानी निकलता है उसको हम कहते हैं एफ्लक्स, मतलब जो सडनली पानी यहाँ पर आया है। चलिए अब इसमें क्या कंसीडर करना है, इसमें कंसीडर करना है हमको दो सेक्शंस। तो पहला वाला सेक्शन यहाँ पर है ए वन जो कि बहुत बड़ा है, बरोबर, ये इतना ज्यादा बड़ा है ए वन। ए टू क्या है, ए टू यहाँ पर बहुत ज्यादा छोटा है, so A one is greater than यहाँ पर ए टू। इतनी चीज तो मुझे यहाँ पर समझ में आ रही है। फर्दर मोर यहाँ पर हम क्या कंसीडर करते हैं, कंसीडर करते हैं मैं हम इसको एज अ ओरिजिन, इसको क्या कंसीडर करते हैं, इसको कंसीडर करते हैं एज अ ओरिजिन। अगर इसको ही एज अ ओरिजिन कंसीडर करते हैं तो यहाँ पर सेकंड वाले केस के लिए क्या होता है, सेकंड वाले केस के लिए तो हाइट एग्जिस्ट ही नहीं करती है, ओके, because second वाले का एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन यहीं से शुरू हो जा रहा है। एग्री करते हो क्या, है ना? एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन जरूरी नहीं है आप यहाँ से लो, आप यहाँ से भी ले सकते हो। तो यहाँ पर तो हाइट एग्जिस्ट ही नहीं करती, इस वजह से देखो सेकंड वाले में हाइट का टर्म नहीं है, जबकि फर्स्ट वाले में हाइट का टर्म यहाँ पर है। लगा देंगे इक्वेशन, और थोड़ा मैं फास्ट जा रहा हूँ, वन शॉट है, I am really very sorry, one shot है, ओके। चलिए सो लगा देंगे इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी। यहाँ पर क्या करेंगे, we one का वैल्यू निकालेंगे, यही वी वन का वैल्यू यहाँ पर हम पुट कर देंगे। जैसे ही वैल्यू we one का पुट करेंगे, देखो अभी मैथ्स है, अभी कुछ भी यहाँ पर फिजिक्स नहीं लगेगा, ध्यान से देखो, रो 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 हो जाएगा कैंसिल, बरोबर। टू यहाँ पर भी है, टू यहाँ पर भी है, टू यहाँ पर नहीं है, क्या कर देंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे टू से, सो क्या हो जाएगा, ये वाला टू कैंसिल, ये वाला टू कैंसिल, यहाँ पर टू का टर्म आ जाएगा। चलिए we to square यहाँ पर भी है, we to square यहाँ पर भी है, दोनों को एक जगह रखेंगे ताकि कॉमन निकाल पाए। सो देखो we to square वाले टर्म में आर एच एस में लेके गया, we to square को यहाँ से मैंने निकाला कॉमन। अब मुझे बताइए ए वन बहुत ज्यादा बड़ा है ए टू से, ए टू का समझो डायमीटर है यहाँ पर ए वन, सॉरी हाँ ए वन बहुत ज्यादा बड़ा है ए टू से, ए टू समझो यहाँ पर मेरा होगा वन सेंटीमीटर, कितना होगा वन सेंटीमीटर, तो ए वन कितना है, ए वन हो जाएगा यहाँ से मेरा सौ सेंटीमीटर। अब वन डिवाइडेड बाय सौ कितना होगा, वन डिवाइडेड बाय सौ होगा जीरो पॉइंट जीरो वन, उसका लेना है स्क्वायर, तो वो तो और छोटा नंबर हो जाएगा। तो ये पूरे के पूरे ब्रैकेट को हम यहाँ पर इग्नोर कर देते हैं, क्या कर देते हैं, इग्नोर कर देते हैं। तो मेरे पास क्या बचता है, two G H is equals to V two का स्क्वायर, और यहाँ से हो जाता है मेरा फाइनल एक्सप्रेशन। We to का मतलब है ये जो फुहारे से यहाँ से पानी निकलेगा उसकी वेलोसिटी यहाँ पर कितनी होगी।
और उसी को कहते हैं वेलोसिटी ऑफ एफ्लक्स। अगर आपके पास थैली भरी हुई है, उसमें से आपने ऐसा होल किया और पानी कितना निकल रहा है, वही वेलोसिटी होती है हमारी यहाँ पर V2 की वेलोसिटी। उसी प्रकार से यहाँ पर मैंने कोशिश किया जितना मेरे तरफ से इस समय में मैंने बहुत ज्यादा टाइम को ध्यान दिया है, कोशिश कर करके मैं हर लेक्चर को साढ़े तीन घंटे से कम रखने का प्रयास कर रहा हूं। जो भी स्टूडेंट्स मेरे बैच के हैं उनको पता है मेरा एवरेज लेक्चर टाइम 25 आवर्स है for, uh, this part. Okay, chapter 1, chapter 2, oscillations 25-25 घंटा मुझे सिर्फ थ्योरी कराने में लगता है। सो मैंने काफी ज्यादा चीजें कोशिश की है अपने साइड से बेस्ट देने के लिए। हाँ, so wish you the best for your exams. Details सारी डिस्क्रिप्शन में गिवन है, Telegram group, schedule, WhatsApp number, Instagram, आप डिस्क्रिप्शन एक बार फॉर श्योर चेक कर सकते हो। मिलते हैं ऐसी किसी अगली वीडियो में।